टाड़ा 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 टाड़ा। इसी के लिए पैसे खर्च करे थे, इसी मोमेंट के लिए, इसी क्षण के लिए मैंने पैसे खर्च करे थे। मेरे पास तपेला है, मैं आपको पूरा मसालेदार चीज समझा दूंगा। यहां देखिए, जैसे ही आप इस तपेले के अंदर देखेंगे आपको इस तपेले में अपना मुंह दिखाई देगा। लाइट आई, घुमा के वापस भेज दिया, चलो वापस घूम जाओ, रिफ्लेक्शन। पर यहां मैं तुम्हारे हल्के से ज्ञान के छींटे दूंगा, रिवाइज कर दूंगा। बड़ी बड़ी डेफिनेशन इस चैप्टर में कोई पूछता भी नहीं है तुमसे, तो भाई खतरनाक चीजें पूछने की, कोई ये थोड़ी पूछेगा पोल क्या होता है, हम पूछेंगे तेरे अंदर केव है, ये बोलेगा कौन केव, मैं तो केव नहीं हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ लोग तो सोच रहे हो चीकू भैया एकदम धनुष बाण बनाया महाभारत, ठीक, छोटी चीजों को बड़ा करके दिखाते हैं। हाय देखो कितना सारा लग गया मुझे, ठीक है। हेलो हेलो जनता, कैसे हैं आप लोग और क्या हाल चाल। This is me Anupam Upadhyay और आज हम शुरू करने वाले हैं Ray Optics. भाई Ray Optics की हर एक चीज, हर एक चीज, हर एक चीज आपके लिए पूरी की पूरी तरह से कवर की जाएगी, आपको समझाया जाएगा, सिखाया जाएगा कैसे आप देख सकते हैं कैसे ये पूरा लाइट मैकेनिज्म वर्क करता है। हर एक दुनिया की चीज जो ऑप्टिक्स से रिलेटेड है वो आपके लिए आज क्लियर हो जाएगी। एनसीईआरटी के नए रिजीम के हिसाब से जो जो भी चीजें दी गई हैं वो सब कुछ कवर्ड है, इस पूरे के पूरे लेक्चर में टोटली पैक्ड है। आप पूरी तरह से निश्चिंत होकर इस लेक्चर को देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं वन शॉट। इस वन शॉट को शुरू करने के पहले एक छोटी सी दरख्वास्त कि चैनल पर सब्सक्राइब हो जाइए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपना जो भी एक सखा संबंधी या फिर सहेली उसे <laughs> उसे ये शेयर जरूर करिएगा कि चीकू भैया हैं, बड़े पापी आदमी हैं, पूरा की पूरा फिजिक्स पढ़ाते हैं, बड़े बड़े चैप्टर को छोटे छोटे समय में ऐसे ही करते रहते हैं। सेनोरिटा सॉर्टेड है। चलिए शुरू करते हैं ये वाला लेक्चर। इस लेक्चर के अंदर हम तीन तीन भाग पढ़ेंगे। पहला वाला भाग होगा गुमराह करना, घुमाना, दूसरा वाला भाग होगा गुमराह करना और तीसरा वाला भाग होगा ग्लोरीफाई करना। ठीक है, तो गुमराह घुमाने को कौन वाला जो पार्ट है उसको कैसे पढ़ेंगे, तो घुमाने वाला जो पार्ट होता है उस पार्ट में हम बात करेंगे रिफ्लेक्शन की। लाइट आई, घुमा के वापस भेज दिया, चलो वापस घूम जाओ, रिफ्लेक्शन। लाइट आई और उसे गुमराह कर दिया, ऐसे लाइट आ रही है उसको गुमराह करके थोड़ा इधर भेज दिया, that is bending of light, this is known known as refraction. तो लाइट अच्छी भली आ रही थी उसको गुमराह करके इधर भेज दिया, okay, so this is known as refraction. और ग्लोरीफाई मतलब बड़ा कर देना, मैग्नीफाई करना, मैग्नीफाइंग Power के बारे में बात की जाएगी। और ये सब बात की जाएगी किस चीज में, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट वाला जो हमारा थर्ड पार्ट होगा, इसमें हम ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट कवर करेंगे। चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं गुमराह वाले पार्ट में। गुमराह वाले पार्ट में हम बात करेंगे रिफ्लेक्शन के अंदर। अब रिफ्लेक्शन क्या होता है चीकू भैया, किस चीज को रिफ्लेक्शन बोला जाता है? अब रिफ्लेक्शन किस चीज को बोला जाता है जरा से देखना हमारे पास कि भैया हमारे पास जब भी कोई लाइट टकरा करके वापस हमारी तरफ आ रही है, तो वो चीज क्या हो रही है, उस केस में जो हम लाइट देख रहे हैं वो रिफ्लेक्टेड लाइट होती है, ठीक है। टकरा के वापस घूम के वापस आ रही, गई थी घूम गई वापस आ गई, गई घूम के वापस आ गई, गई टकरा के घूम के वापस आ गई, समझ गए। ये वाली लाइट क्या होती है, रिफ्लेक्शन होता है। इसी के बारे में समझेंगे। तो भैया क्या होता है रिफ्लेक्शन? अब हम हमारे सिलेबस में हम रिफ्लेक्शन तो बड़े तरह के होते हैं, पर हमारे सिलेबस में जिसमें हम बात करेंगे मुख्य बात वो हम करेंगे भैया कर्व्ड सरफेस के बारे में। तो यहां पर घुस के डिटेल में कर्व्ड सरफेस को देखा जाएगा, बिल्कुल खंगाला जाएगा कर्व्ड सरफेस के बारे में, जैसा भी रिफ्लेक्शन उस चीज का होता है उसे। अब यहां पर व्हाट इज रिफ्लेक्शन, इसी के अंदर देख लेंगे थोड़ा सा। अब भैया क्या किस चीज पर डिपेंड करता है रिफ्लेक्शन, कैसे होगा, कि, कितना होगा, किधर होगा, किस चीज पर डिपेंड करता है, ये भी देखेंगे। How curved curved surface mirror are made, इन्हें कैसे बनाया जाता है यार, ये कर्व्ड सरफेस मिरर को कैसे बनाया जाता है भाई, तो ये सब भी सीखा जाएगा, देखा जाएगा, समझा जाएगा। इसके बाद भैया बेसिक टर्म टू नो, कौन कौन सी बेसिक टर्म तुम्हें पता होनी चाहिए एक मिरर के अंदर। ये सब नाइन टेंथ मतलब टेंथ वेंथ में तुम पढ़ के आए होगे, पर पर यहां मैं तुम्हारे हल्के से ज्ञान के छींटे दूंगा, रिवाइज कर दूंगा। बड़ी बड़ी डेफिनेशन इस चैप्टर में कोई पूछता भी नहीं है तुमसे, तो भाई खतरनाक चीजें पूछने की, कोई ये थोड़ी पूछेगा पोल क्या होता है, नहीं पूछेगा। तो ये बेसिक बेसिक जो चीजें हैं ये मैं समझा दूंगा आपको अच्छे से। इसके बाद जो फोकल लेंथ क्या होती है, साइन कन्वेंशन, मिरर फॉर्मूला, उसके ऊपर क्वेश्चन, यही सब चीजें हम देखेंगे। सबसे पहले रिफ्लेक्शन क्या होता है। तो जब भी जब भी आप कहीं पर देख रहे हैं कि वो एक फ्लैट सरफेस है, उसके आर पार जाने की कोई व्यवस्था नहीं है, या अगर है भी तो आपको उस पार का दिखने की बजाय टकरा करके आपका लाइट ऐसे आ रही है, मतलब उसमें उसे उसमें इस सरफेस में आपको अपना ही चेहरा दिख रहा है। क्लियर नहीं चीकू भैया, इतना क्लियर नहीं हुआ, चलो ठीक है कोई बात नहीं। फोन की स्क्रीन में अगर आपने बटन नहीं दबाई और आप ऐसे करके कंघी कर लेते हैं, खुद की ही फोन की स्क्रीन में आप ऐसे करके कंघी कर लेते हैं, इस तरह से दिख रहा है आपको ये रिफ्लेक्शन, तो वो लाइट आई, रिफ्लेक्ट हुई और आपके ऊपर चली गई, दिख रहा भाई। तो ये चीज क्या है, ये रिफ्लेक्शन ही तो है। अच्छा चीकू भैया थोड़ू थोड़ू समझ में आया, अभी भी उतना अच्छा समझ में नहीं आया। अच्छा जितनी बार आप पानी में देखते हैं आपको अपना चेहरा, नदी के अंदर देखते हैं आपको अपना चेहरा दिखाई देता है। चीकू भैया नहीं समझ में आया कुछ, तो आप थोड़ा ग्रेवी वाला, थोड़ा और मसालेदार कुछ समझाओ। ठीक है, मेरे पास तपेला है, मैं आपको पूरा मसालेदार चीज समझा दूंगा। यहां देखिए, जैसे ही आप इस तपेले के अंदर देखेंगे आपको इस तपेले में अपना मुंह दिखाई देगा। हर बर्तन में आपको रिफ्लेक्शन दिखाई देता है, अपना प्रतिबिंब दिखाई देता है। तो क्या आपको अपना रिफ्लेक्शन दिखाई दे रहा है? हाँ, बोलिए हाँ। तो आपको समझ में आया। तो जब भी आप किसी भी सरफेस पर देख रहे हैं और जो लाइट उससे टकरा करके आपके पास आ रही है, टकरा करके वापस आ रही है, तो आप उस लाइट को रिफ्लेक्टेड लाइट बोलेंगे। आप वहां पर रिफ्लेक्शन देख रहे हैं।
समझ में आया भाई? तो क्या होता है रिफ्लेक्शन, थोड़ी थोड़ी बात समझ में आ गई, थोड़ा अंदाजा समझ में आ गया। अब भैया ये जो रिफ्लेक्शन है ये किस चीज पे गवर्न करता है? तो इसके लिए बचपन में हमने कुछ लॉ पढ़ लिए थे गलती से, ठीक है, चूंकि मैं मन तो नहीं था पर वो टीचर ने पढ़ा दिए थे तो हमने पढ़ लिए। तब हमें जेई वेई नहीं निकालना था, तब हमें नीट नहीं निकालना था, बड़े बड़े लक्ष्य लक्ष्य हम नहीं रखा करते थे। तो यहां पर जब लाइट आई तो लाइट आई और एक सरफेस, बेचारी सरफेस, वो सरफेस कौन है, ठीक है, तो वो वाली जो सरफेस है उस सरफेस से टकरा करके लाइट इस तरफ वापस चली गई। सरफेस पर लाइट आई, टकराई और इस तरफ वापस चली गई। तो लोगों ने बोला कि ये जो लाइट आ रही है, जिस भी सरफेस पे लाइट आती है उस आती हुई लाइट को हम इंसिडेंट रे बोलते हैं, ठीक है, आती हुई लाइट को हम इंसिडेंट रे बोलते हैं। उसके बाद, उसके बाद ये वाला जो एंगल, ये वाला जो एंगल बनता है इसे इंसिडेंट एंगल बोलते हैं, एंगल ऑफ इंसिडेंस बोलते थे कि इतने एंगल पे इंसिडेंस हुआ। पर ये एंगल बन किसके साथ रहा है? तो हम इस सरफेस के परपेंडिकुलर एक लाइन ड्रॉ करते हैं जिसे हम नॉर्मल बोलते हैं। तो हम इस सरफेस के परपेंडिकुलर एक लाइन ड्रॉ करते हैं जिसे हम नॉर्मल बोलते हैं। अब इस नॉर्मल के साथ ये एंगल बन रहा है। आपको समझना है कि ये जो एंगल बन रहा है ये इस नॉर्मल के साथ बन रहा है, समझ में आया? तो नॉर्मल क्या है? इस सरफेस के परपेंडिकुलर, इस सरफेस के परपेंडिकुलर। अच्छा, अब लाइट टकरा करके वापस जा रही है, जैसे गेंद को फेंकते हैं तो गेंद ऐसे गई टकरा करके वापस जाती है, वैसे ही लाइट टकरा के वापस जा रही है। अब टकरा के वापस जा रही है, घुमा दिया उसको, वो कौन सी रे हो गई? वो कौन सी रे हो गई? ये हो गई रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है। तो ये वाली रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है, रिफ्लेक्टेड रे। थोड़े मोटे पेन से लिखो यार, क्योंकि मजा नहीं आ रहा है। रिफ्लेक्टेड रे, ओके। तो ये वाली इंसिडेंट रे, ये वाली reflected ray, this is angle of incidence, ठीक है। तो ये वाला क्या होगा? एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, इसे बोलेंगे एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। अब क्या हुआ, इसके अंदर किसी ने, कोई आया, कोई आया, सुनो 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 मैं आपको दो लॉ बताता हूं। कोई आया, सुनो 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 मैं तुम्हें दो लॉ बताता हूं। एक लॉ तो होगा भैया angle of incidence angle of reflection के बराबर है, एंगल ऑफ इंसिडेंस बराबर होगा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के। ये दो लॉ आप लोगों को क्लियर होनी चाहिए। Angle of incidence is going to be equal to angle of reflection. दूसरी चीज, दूसरी चीज एकदम इसी के बाद जस्ट बाद अपन दूसरी चीज देखते हो। दूसरी चीज क्या होगी? दूसरी चीज होगी भैया incident ray, this reflected ray, this and normal, इसे बोलेंगे normal. They all lie in a same plane, all lies in same plane, ठीक है। ये कैसे कैसे होते हैं? सेम प्लेन में लाई करते हैं, ठीक। This is reflection, this is the law of reflection, two law, and ये और ये बराबर होंगे और ये तीनों सेम प्लेन में होंगे। मतलब अगर ये एक प्लेन है तो लाइट ऐसे आएगी, टकराएगी, ऐसे चली जाएगी, ऐसे आएगी, टकराएगी, ऐसे चली जाएगी, सब कुछ एक प्लेन में होगा, प्रोजेक्टाइल मोशन टाइप। समझ गए एकदम बहुत अच्छे से, क्लियर क्लीन सॉर्टेड है, क्लियर है। ये तीनों देखो एक ही प्लेन में है, ये बात तुम्हें बहुत अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। Angle of reflection is क्या होता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन? सभी प्राणी स्क्रीन पॉज करके सारे ऑप्शन पढ़ें, थोड़ा थोड़ा फड़फड़ाएं और जवाब दें कि भैया यहां पर एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होता है। अब एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो होता है, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो होता है, angle between reflected ray and incident ray, angle between reflected ray and mirror surface, angle between reflected ray and normal. तो भैया नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच का एंगल होता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। सॉर्टेड है, ठीक है। अब रिफ्लेक्शन किस चीज पे डिपेंड करता है चीकू भैया, कि कैसा रिफ्लेक्शन होगा किस चीज पे डिपेंड करता है? तो रिफ्लेक्शन डिपेंड्स ऑन सरफेस। मेरी बात समझना, बहुत ध्यान से समझना, कैसा रिफ्लेक्शन होगा या कैसा रिफ्लेक्शन होगा, मतलब लाइट कैसे पलटेगी और कैसे गुमराह होगी, कैसे उसे पलटना है, कैसे उसे गुमराह होना है, ये दोनों ही चीजें किस चीज पे डिपेंड करती हैं? दोनों चीजें डिपेंड करती हैं सिर्फ एक चीज पे, और वो एक चीज का नाम आप बताएंगे, वो एक चीज का नाम है उसकी सरफेस, कि भैया कैसी सरफेस पे गिर रहा है। तो it depends on shape of surface, it depends on shape of surface. Everyone is super duper clear भाई। It depends on shape of surface. Cool. It depends on, reflection depends on the shape of surface. What is going to be the shape of, the proper shape of surface? अच्छा अच्छा ठीक है। तो रिफ्लेक्शन में कितने तरह की सरफेस हो सकती है चीकू भैया, अब आप ही बता दो। तो दो तरह की सरफेस होगी, एक होगी प्लेन सरफेस, ठीक है, ठीक है, मतलब रिफ्लेक्शन होगा कहां, सरफेस से होगा। हम जनरली सरफेस कैसी होती है, पानी की सरफेस कैसी होती है, प्लेन सरफेस। ये यहां पर ये वाली जो सरफेस होगी ये कैसी होगी, प्लेन सरफेस। भैया ये मेरे फोन की सरफेस कैसी है चीकू भैया, ये कैसी सरफेस है, प्लेन सरफेस। तो भाई हर तरफ जो सरफेस होती है वो कैसी सरफेस होती है, प्लेन सरफेस होती है, ठीक है। अगर आप एक कांच यहां पर लगा दोगे, उस कांच की सरफेस कैसी होगी, प्लेन सरफेस, ठीक ठीक ठीक। तो उसे, उसे हम प्लेन सरफेस बोलेंगे। पर हम जो यहां स्टडी करते हैं उस चीज को बोलते हैं मिरर। जितनी जगह भी हम रिफ्लेक्शन स्टडी करेंगे, क्या स्टडी करेंगे, रिफ्लेक्शन स्टडी करेंगे। क्या स्टडी करेंगे, रिफ्लेक्शन। जब भी स्टडी करेंगे हम बात करेंगे मिरर की। हम किस चीज की बात करेंगे भैया, plane mirror. Every single one of you is super clear sorted about this particular thing that we are going to talk about. We are going to talk about plane mirror. Clear? Okay. जब भी हम मिरर की स्टडी करेंगे, और जबकि आप लोगों ने पहले ही पढ़ चुके हैं प्लेन मिरर के बारे में, इस चैप्टर में प्लेन मिरर की इज्जत ही नहीं, इस, इस चैप्टर में कर्व्ड सरफेस की बात है। तो हम यहाँ पे बा-, बात करेंगे भैया प्लेन मिरर की। अगर प्लेन सरफेस से है, ठीक है, तो सरफेस पे डिपेंड कर रहा है, एक है प्लेन सरफेस, एक होगा कर्व्ड सरफेस।
ठीक, तो दो तरह के सरफेस से रिफ्लेक्शन पता किया जाता है। एक होता है प्लेन सरफेस जो मिरर में होता है, कांच अपन ऐसे कंघी वंगी करते हैं। दूसरा होता है कर्व्ड सरफेस। अब कर्व्ड सरफेस बहुत तरह की होती है, जैसे तपेले के ऊपर यहाँ पे जो सरफेस है, आ हा हा, क्या ही क्या ही कितना खतरनाक बेल टाइप दिख रहा हूं मैं। तो यहां पर जो दिख रहा है ये कर्व्ड सरफेस है। ये देखो तुम, तुम खुद देखो, यहां पर से अगर तुम इसमें हाथ रख के अपना चेहरा देखोगे, ठीक, तो ये तो खैर रिफ्लेक्शन हो गया। जैसे यहां पर मेरे पास एक कोई चमकीला सा ऑब्जेक्ट है, पूजा वाला ऑब्जेक्ट, इसमें भी मुझे मेरा मुंह दिख रहा है, बहुत ही अजीब सा, बहुत ही अजीब सा, चने टाइप कुछ मुंह दिख रहा है मुझे मेरा। तो ये मुंह जो दिख रहा है मुझे, ये क्या है? कर्व्ड सरफेस ही तो थी, वो थोड़ा सा मुड़ा हुआ था, वो कर्व्ड सरफेस रिफ्लेक्शन हुआ। समझ गए क्या? ये क्या हुआ? कर्व्ड सरफेस रिफ्लेक्शन। तुमने खुद देखा होगा डब्बे पे, बॉटल पे, बाल्टी पे, जगह जगह। तो भैया कर्व्ड सरफेस रिफ्लेक्शन, ठीक। तो एक होता है प्लेन सरफेस, एक होती है कर्व्ड सरफेसेस। कर्व्ड सरफेसेस में भी होती हैं सबसे इंपॉर्टेंट स्फेरिकल सरफेसेस। कैसी? स्फेरिकल सरफेस, ठीक। तो एक होगी कर्व्ड सरफेस, एक होगी स्फेरिकल सरफेस। सॉर्टेड है, कोई बहुत दिक्कत की बात तो नहीं है। तो शेप ऑफ सरफेस पे डिपेंड करता है। प्लेन सरफेस कैसी है तो प्लेन सरफेस से अलग तरह का रिफ्लेक्शन होगा, कर्व्ड सरफेस है तो उससे अलग तरह का रिफ्लेक्शन होगा। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, हर कर्व्ड सरफेस से अलग-अलग तरह का चेहरा आपका दिखेगा। इस कर्व्ड सरफेस में बहुत तरह की कर्व्ड सरफेस हो सकती है। हम बात कर रहे हैं एकदम गोल, एकदम स्फेरिकल सरफेस की, तो हम बात करेंगे स्फेरिकल सरफेसेस के बारे में, हम बात करेंगे spherical mirrors के बारे में, ठीक। तो how curved surface mirrors are made. तो अब कर्व्ड सरफेस मतलब स्फेरिकल सरफेस, इस मतलब इसमें कर्व तो बहुत हो सकती है, पर हम स्फेरिकल सरफेस की बात करें तो स्फेरिकल सरफेस कैसे बनती है? तो बहुत बड़ा एक स्फीयर लेते हैं, एकदम कांच का गोला लेते हैं, भयानक वाला कांच का गोला, ठीक है, ऐसा वाला कांच का गोला लेंगे पूरा भयानक। अब इस कांच के गोले के टुकड़े कर देंगे, इसको आधा बीच में से काट देंगे, आधा काट दिया तो ऐसा दिखेगा, ठीक है, ऐसा दिखेगा। अब लोग बोलेंगे कि भैया जहां गड्ढा है उसे हम केव बोलेंगे। ये जी-, जीवन भर के लिए याद रख लो, जहां गड्ढा है वो केव है। तो ये क्या है, इस साइड वाला कोन केव, ठीक है। तो जो खुद होता है ना, वो जो खुद होता है ना, वो हमेशा कभी नहीं मानता है बात, ठीक है। तो जैसे ही तुम बोलोगे ना ये, ये वाला गड्ढा कौन सा है, तो हम उससे बोलेंगे ये गड्ढा कौन सा है, वो बोलेगा कौन, हम बोलेंगे केव कैसी है, वो बोलेगा कौन केव, मैं तो केव नहीं हूँ। ये पूछेगा कौन केव, कौन केव, तो ठीक है। <laughs> तो ये खुद केव है, लेकिन हम इससे पूछेंगे तो पूछेगा कौन केव, कौन केव, नहीं नहीं ऐसा नहीं है। उस तरफ <laughs> उस इस तरफ, इस तरफ हम बोलेंगे भाई तू तो एकदम मोम के जैसा सफेद है, तो ये बोलेगा नहीं मैं तो नहीं हूँ, कॉन्वेक्स। <laughs> कितने गंदे जोक मार रहे हो चीकू भैया, मेरे कानों में, मेरे कानों में पॉइजन हो गया, मेरे कानों के कीड़े मर गए। <laughs> <laughs> इतना खतरनाक जहरीला जोक, बाप रे बाप। अब यहाँ देखो, ये आ गया कॉनकेव, उस तरफ आ गया convex. Everyone is super duper sorted. ये कॉनकेव है, उस तरफ कॉन्वेक्स है। क्लियर है भाई? तो कॉनकेव और कॉन्वेक्स दो सरफेस होती हैं। अब अगर हमने, अब अगर हमने इस तरह से एक मिरर को पकड़ा और इस, यही कॉन, यही सरफेस है, अगर मैंने इसी सरफेस में एक बार, ध्यान से देखिएगा, एक बार इधर पॉलिश कर दिया इधर, तो ये, ये इस तरफ वाला सरफेस बचा, ठीक है, इस तरफ वाला सरफेस बचा, तो ये कॉन्वेक्स मिरर हो गया, ठीक है। अब अगर मैंने इसके बाहर वाले सरफेस पे ऐसे कर दिया, चिक, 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 तो ये कॉनकेव, ये वाला का इस वाला कॉन्वेक्स हो गया, ये वाले के इस वाला कॉनकेव हो गया, इसका एक साइड वाला कॉन्वेक्स हो गया, इसके एक साइड वाला कॉनकेव हो गया। Everyone is super duper clear clean sorted about this. तो भैया ये सरफेस है, सरफेस के एक साइड अगर अपन ने पॉलिश करा तो इट इज कॉन्वेक्स, एक सरफेस के उस साइड मैंने पॉलिश करा तो ये हो गया concave, convex concave, convex concave. क्या बहुत अच्छे से क्लियर है, बहुत अच्छे से सॉर्टेड है, क्लियर है भैया? तो जिस भी तरफ पॉलिश कर दोगे वो कॉनकेव और कॉन्वेक्स बन जाएगा। अब यहाँ पे बताओ, कॉन्वेक्स मिरर के अंदर, कॉन्वेक्स मिरर जो होता है, the ray of light incident on, sorry concave mirror पर रे ऑफ लाइट इंसिडेंट कैसे होती है? अब देखो कॉनकेव कौन होता है, इसके अंदर केव बनी हुई है, हमने मिरर बना दिया, हम पूछेंगे तेरे अंदर केव है, ये बोलेगा कौन केव, मैं तो केव नहीं हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर यहाँ पर देखो भैया कौन कॉनकेव मिरर है, the ray of light is incident on it, किस सरफेस पर इंसिडेंट हो रही है, जल्दी बताओ क्या होगा, क्या ये डाइवर्ज होगी, क्या ये कन्वर्ज होगी? जब भी रे ऑफ लाइट इसके ऊपर इंसिडेंट होगी तो क्या डाइवर्ज होगी, कन्वर्ज होगी, कैन कन्वर्ज कैन डाइवर्ज? जरा सोचे, समझे और बताएं। जब रे ऑफ लाइट इस पे गिर रही है तो क्या होगा, डाइवर्ज कन्वर्ज क्या हो सकता है भाई? कुछ भी हो सकता है, है ना, ऐसा कुछ कह नहीं सकते, कुछ भी हो सकता है। अगर पैरेलल रेज गिर रही हैं तो एक अलग बात होती है, पर रे ऑफ लाइट गिर रही है तो हम उस रे ऑफ लाइट के बारे में कुछ भी बोल सकते हैं कि हो सकता है वो बाहर की तरफ जाए, हो सकता है अंदर की तरफ जाए। सॉर्टेड है, ठीक है। अब बेसिक टर्म के बारे में बात कर लेते हैं, सब अंडरस्टैंडिंग वाली चीजें जरा समझो। मेरे पास यहां पर एक इस तरह से मिरर है, ठीक है, ये सरफेस है। मिरर के यहां पर मेरे पास एक प्रिंसिपल एक्सिस है, ठीक। अब ये मिरर है, मिरर को एक बीच में एकदम आधा डिवाइड करता हुआ एक एक्सिस है, इसका नाम हमने रख दिया प्रिंसिपल एक्सिस, तुम आज से प्रिंसिपल, ठीक। तो ये मिरर का जो भी स्कूल है इसका ये बीच से एक जाने वाला एक्सिस है, प्रिंसिपल एक्सिस है। कुछ लोग तो सोच रहे हो चीकू भैया एकदम धनुष बाण बनाया महाभारत, ठीक है, तो ये बिल्कुल ऐसा नहीं है ना। तो तुमने बिल्कुल समझ लिया, ये बन गया, ये प्रिंसिपल एक्सिस बन गया, ये बो है, ये एरो है, arrow is principal axis, bow is mirror.
चीकू भैया बो ये इतना ही है क्या? नहीं बेटा, ये ऐसा नहीं है। पहली बात तो ये गलती मत करना कि इसको ऐसा समझ लो, ठीक है, ऐसा नहीं है ये, समझ गए? ये पूरा पूरा ऐसा स्फेरिकल है। कटोरा कैसे होता है, मतलब ऐसा समझो कि तुम्हारे पास एक एप्पल है, एप्पल को तुमने कोने से उड़ा दिया तो वो शेप जो नहीं बनता एप्पल का, फिर खाने में मजा आता है, एकदम मस्त वो वाला शेप है, सॉर्टेड है। और ये होलो भी हो सकता है। अब यहाँ पर देखो होलो हो सकता है क्या, होलो हो गई तो यहाँ पर ये इस तरह का शेप बना हुआ है। ये वाली जो चीज है ये कैसा है, ये इस तरफ यहाँ बना हुआ है पोल, सॉर्टेड पोल, ठीक, ये बन गया पोल। तो जहां पर एरो और ये एक दूसरे को कट कर रहे हैं एकदम, ठीक, एरो और ये बो एकदम यहाँ पे कट कर रहे हैं, जैसे ऐसे करके पकड़ते हैं, ये वाला जो पॉइंट है पोल है, सॉर्टेड। अब देखना कि ये जो पूरा स्फीयर है, पूरा की पूरा एक स्फीयर है, पूरा की पूरा एक स्फीयर है, मतलब किसी बड़े स्फीयर का, भाई जिस एप्पल को काट के तुमने चीर निकाली है, ये पूरा कट निकाला है, इस पूरे एप्पल का अगर मैं इस पूरे स्फीयर को एक स्फीयर मानूं तो इस पूरे स्फीयर का सेंटर यहाँ कहीं होगा, तो हम बोल देंगे इसे सेंटर ऑफ कर्वेचर। बड़ा समझ रहे हैं क्या, समझ रहे हैं क्या? सेंटर ऑफ कर्वेचर ये वाला, मतलब पूरे के पूरे मिरर का, जिस सॉरी पूरे के पूरे स्फीयर का जिसमें से काट के हमने ये मिरर की सरफेस निकाली है, उसका centre is centre of curvature, sorted है, ठीक। अब हमें फोकस, हमें ये पोल क्लियर है, हमें सेंटर ऑफ कर्वेचर क्लियर है, ठीक है, प्रिंसिपल एक्सिस हमें क्लियर है। अब क्या हुआ कि कोई रे इन्फिनिटी से आई, किसी रे को लगा चलो हमें चलना चाहिए, किसी रे को लगा कि चलो अब हमें चलना चाहिए, एक मिरर बैठा हुआ है उसके ऊपर जाके गिरेंगे, थोड़ा रिफ्लेक्ट विफ्लेक्ट होंगे, मजा आएगा, तो ठीक है, वहां पर से एक रे ऐसे चलते चलते आई, और ये रे जब चलते चलते यहां तक आई, पैरेलल रे, ठीक है, तो ये रे जब यहां से चलते आई कि मजा आएगा मजा आएगा, वाह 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 वाह, ठीक, यहां से रिफ्लेक्ट हुई और रिफ्लेक्ट होने के बाद एक पॉइंट से पास करी, यहां देखना, रिफ्लेक्ट होने के बाद एक पॉइंट से ऐसे इसने पास करा, ये जो पॉइंट एक पैरेलल रे रिफ्लेक्ट होने के बाद जिस पॉइंट से पास करती है उसे बोलते हैं फोकस, ठीक है। तो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल कोई रे आती है, जब वो एक मिरर से रिफ्लेक्ट होती है और रिफ्लेक्ट होने के बाद किसी पॉइंट से पास करती है, उस पॉइंट को बोल दिया फोकस। सॉर्टेड है, ओके, समझ में आया, ठीक। अच्छा चीकू भैया कोई और रे आई तो, इसी तरह की दूसरी रे आई तो, हाँ दूसरी रे आई, कोई दिक्कत नहीं है, ये यहां टकराएगी और जैसे ही ये टकराएगी ये भी फोकस से ही पास करेगी। क्या ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई तुम्हें? कोई फड़फड़ा तो नहीं रहा इस बात को लेकर के? हर एक प्राणी को समझ में आना चाहिए सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है, फोकस क्या होता है, पोल क्या होता है। ये इंसिडेंट रे थी, टकराई, रिफ्लेक्टेड हो गई। रिफ्लेक्टेड रे जिस पॉइंट से पास करेगी वो क्या है, फोकस है। रिफ्लेक्टेड रे प्रिंसिपल एक्सिस को जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है वो क्या है, फोकस है। अब चीकू भैया पोल से लेके फोकस तक की डिस्टेंस कितनी होगी? चलो एक बात बताओ, तुम ये बात बताओ, पोल से लेके पोल से लेके पोल से लेके सेंटर तक की डिस्टेंस कितनी होगी, पोल से लेके सेंटर तक की डिस्टेंस कितनी होगी, ये डिस्टेंस होगी रेडियस के बराबर, ये डिस्टेंस होगी रेडियस के बराबर। पोल से लेके सेंटर तक की जो डिस्टेंस होगी वो रेडियस होगी। अरे यार सेंटर से लेके सरफेस ही तो है, ये पूरे सरफेस का सेंटर है, तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस क्या होगी, रेडियस होगी। फड़फड़ा तो नहीं रहा कोई प्राणी। अब यहाँ पे देखो भैया, अगर मेरे से पूछ लिया, अगर मुझसे किसी ने बोल दिया कि भैया पोल से लेके, फड़फड़ाओ मत, तुम बस ये बता दो ये फोकस से लेके पोल तक की ये जो डिस्टेंस है, ये वाली जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस कितनी होगी, तो इस चीज को बोलते हैं फोकल लेंथ। पोल से लेके फोकस तक की जो डिस्टेंस है उसको बोलते हैं फोकल लेंथ। अब ये क्या, ये क्या बला का नाम है, आगे बढ़ते हैं। फोकल लेंथ, फोकल लेंथ का पूरा के पूरा भयानक डेरिवेशन होता है, पर हम फोकल लेंथ को for paraxial rays, paraxial rays, चीकू भैया ये क्या है, खतरनाक नाम लग रही है। तो भैया पैरेक्सियल रेज बहुत ही सुंदर सुकून सा नाम है, मतलब वो वो रेज जो प्रिंसिपल एक्सिस के बहुत पास आ रही है, ठीक है, जो रेज प्रिंसिपल एक्सिस के बड़ा पास आ रही है एकदम चिपक के, ठीक, वो रे को हम पैरेलल पैरेक्सियल रेज बोलते हैं। जो प्रिंसिपल एक्सिस के बड़ा दूर आ रही है उन्हें मार्जिनल रेज बोलते हैं, ठीक है, अच्छा मार्जिन है जिसमें। तो जो प्रिंसिपल एक्सिस के एकदम पैरेलल, जैसे यहाँ पर ये प्रिंसिपल एक्सिस है तो रे इसके पास आ रही है that will be paraxial ray, ray इधर आ रही है that will be marginal ray, अच्छा खासा मार्जिन है इधर से उधर तक, ठीक। तो पैरेक्सियल रेज के लिए अगर हम पैरेक्सियल रेज माने तो जो फोकल लेंथ, अच्छा और हम मानेंगे क्योंकि वो जैसे ही बोल देते हैं ना मानने सरल हो जाएगा, हम मान लेते हैं, ठीक है। तो वैसे ही प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जो होती है पैरेक्सियल रेज होती है, और पैरेक्सियल रेज के लिए focal length R by two होती है। आर बाय टू मतलब रेडियस का आधा, रेडियस का आधा, तो focal length is going to be equals to R by two. Everyone is super duper sorted. Focal length क्या होती है, पोल से लेके फोकस तक की distance, that will be equals to R by two. Everyone is super duper sorted. यहां पर एक सवाल भी पूछ लिया, हमें भरोसा ही नहीं तुम्हारे ऊपर, हमने सवाल भी पूछ लिया, हमने पूछ लिया भैया focal length of the concave mirror is 20 centimetre, then the radius of curvature is, कुछ पापी बोल देंगे चीकू भैया, चीकू भैया 10, चीकू भैया 10। अरे नहीं पापी, प्रश्न पढ़ो, वहां पर लिखा हुआ है focal length is R is equals to F by two, नहीं F is equals to R by two. समझ गए भाई? तो किसी चीज की, किसी चीज की फोकल लेंथ दे रखी है, फोकल लेंथ, ठीक है, ये दे रखा है, ठीक। तो यहां पर देखेंगे 20 is equals to R by two, R is equals to 40। क्या हर प्राणी सॉर्टेड है इस चीज पर? क्या हर प्राणी सॉर्टेड है इस चीज पर? हाँ या ना? चलें आगे बढ़े भाई। चलो अब यहां पर देखो, if the diameter of the diameter दे रखा है, मतलब वो भी तुम्हारे साथ फुल खेल रहे हैं, ठीक है, उनको पता है तुम बहकोगे, तुम बेचारे प्यारे बारिश के मेंढक हो और तुम बहक जाओगे, तुम इधर से उधर कूदोगे और गलत गलत पत्ते पे कूद के नेगेटिव मार्किंग ले लोगे। अब यहाँ पर देखो, if diameter of the sphere is given as, मतलब ये स्फीयर है, spherical mirror है, तो उसका स्फीयर जो था उसका डायमीटर दिया हुआ था। तो सपोज इसका इतना पार्ट, सिर्फ इतना पार्ट को काट के हमने spherical mirror बना दिया, ठीक। किसी की आंखों में आंसू नहीं आए होंगे इतने में, सिर्फ इतना पार्ट जो है उसको काट के हमने क्या बना दिया, spherical mirror बना दिया। अब, अब यहां पर है सेंटर, सॉर्टेड है, यहां पर है सेंटर और इधर कहीं पर होगी फोकल लेंथ। तो फोकल लेंथ कितनी डिस्टेंस पर होगी? फोकल लेंथ होगी R by two, that is diameter by four. हाँ, R by two diameter by four. भैया डायमीटर का आधा रेडियस होता है, रेडियस का आधा फोकल लेंथ होता है, तो डायमीटर का वन बाय फोर होगा ना फोकल लेंथ। अरे हाँ, फड़फड़ाना नहीं है, ठीक है। यहाँ देखो ये वाली जो डिस्टेंस, ये वाली डिस्टेंस कितनी होगी, डी बाय फोर होगी। हर एक प्राणी के दिल में ये बात छप जानी चाहिए कि ये वाली डिस्टेंस कितनी हो गई, डी बाय फोर। डायमीटर कितना दिया भैया, साठ। तो हमने सीधा साठ को लिया और साठ को बोल दिया अच्छा तेरे चार हिस्से होंगे, तू एकदम <laughs> रेगुलर साइज का पिज्जा है, इसके चार हिस्से करे पंद्रह। सॉर्टेड, आंसर आ गया सी। बहुत खुशी से मारा, आगे बढ़ गए क्योंकि अगला सवाल भी करना था। अब आ गई बात साइन कन्वेंशन की। अब दुनिया में जो सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा, मैं तुम्हें बता रहा हूं लिटरली जो सबसे ज्यादा मिसअंडरस्टूड चीज और बच्चों को गुमराह करने वाली चीज, और गुमराह क्या, बच्चे जिसमें परेशान फड़फड़ा हो जाते हैं, एकदम पानी मांगने लगते हैं, पानी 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 सर पानी पिला दीजिए, तो वो वाला जो माहौल बना देता है वो कौन है, साइन कन्वेंशन। तो साइन कन्वेंशन में ही आधे लोगों की प्राण पखेरु निकल जाते हैं, ठीक। तो साइन कन्वेंशन के मैं तुम्हें पूरे सिद्ध नियम बता देता हूं और मैं करवा के भी दिखा दूंगा ताकि तुम्हें फड़फड़ाहट ना हो। अब देखो साइन कन्वेंशन का पहला नियम, पोल को ओरिजिन मानो और डिस्टेंस पोल से मेजर करो। जैसे दुनिया में हमने पूरे मैकेनिक्स या फिर कहीं भी कुछ भी करते हुए देखा है, हमेशा हम पोल को एक ओरिजिन वाला पॉइंट मान लेते हैं। हम हमेशा पोल को एक ओरिजिन वाला पॉइंट मान लेते हैं और वहीं से डिस्टेंस लेते हैं। तो हमें यहां भी ऐसे ही, मतलब ओरिजिन से ही डिस्टेंस ली जाती है, तो हम पोल को ओरिजिन वाला पॉइंट मानेंगे और ओरिजिन से डिस्टेंस लेंगे, पोल से डिस्टेंस लेंगे। सॉर्टेड। अब यहां देखो कि अगर, अगर हमसे बोला गया कि distance always measured from pole, ठीक है, तो distance always will be measured from pole, okay, measured from pole, तो distance is always going to be measured from pole. Sorted, बहुत बढ़िया। सेकंड चीज, okay, the direction of light, जिस दिशा से, जिस दिशा में लाइट जा रही है, समझ गए, जिस दिशा में लाइट जा रही है वो दिशा पॉजिटिव होगी, ठीक, समझ लो। जिस दिशा में लाइट जा रही है वो दिशा पॉजिटिव होगी, मतलब लाइट का direction is going to be positive direction, ठीक है। ऐसा कोई फिक्स नहीं है, the direction of light is going to be going to be positive. क्या ये बात समझ में आ गई? The direction of light is going to be taken as positive direction. अच्छा ठीक है चीकू भैया, अभी समझने की कोशिश करते हैं, जो भी आप पढ़ पढ़ा रहे हैं उस चीज के बारे में समझते हैं। यहां एक मिरर है, ओके। अब ये जो मिरर है, ये मिरर के ये प्रिंसिपल एक्सिस है। बहुत अच्छे से समझ में आ गया चीकू, प्रिंसिपल एक्सिस, बहुत बढ़िया, क्लियर, क्लीन, सॉर्टेड। अब बताओ ओरिजिन कहां पर है, मुझे बताओ ओरिजिन कहां पर है, ओरिजिन कहां पर है? ये ओरिजिन है। पोल को क्या लेते हैं? ओरिजिन लेते हैं। हमेशा पोल को क्या लेते हैं? ओरिजिन लेते हैं। हमेशा पोल को क्या लेते हैं? ओरिजिन लेते हैं। अब मुझे बताओ लाइट इधर से आएगी क्या? लाइट इधर से आएगी? आ सकती है, बिल्कुल आ सकती है, बिल्कुल कोई दिक्कत ही नहीं आ सकती है। ऐसे समझो कि मैंने एक सरफेस बना लिया, इस तरफ मिरर है, है ना, इस तरफ मिरर है, इस तरफ कुछ भी नहीं है। अब मैं मिरर में इधर से शक्ल देखूंगा, मतलब मिरर के ऊपर लाइट इधर से जा रही है ना, ठीक, पर मैंने इधर से <laughs> मैं तो इधर से देखना चाहता हूं, मतलब मैं मिरर पे लाइट पीछे से भेज रहा हूं, तो क्या कुछ दिखेगा? नहीं दिखेगा। भाई मिरर के पीछे से अगर लाइट भेजोगे तो कुछ भी नहीं दिखेगा, मतलब इस तरफ से अगर लाइट जा रही है तो क्या कुछ दिखेगा? नहीं। तो लाइट कहां से जाएगी चीकू भैया? लाइट जाएगी इस तरफ से। बड़ा समझ गए? अब पढ़ो, मैं कुछ नहीं बोल रहा। Light is going to be the direction, light direction, lights direction is going to be positive. Lights direction ऐसा लिखेंगे, lights direction is going to be positive. तो लाइट की जो दिशा है वो गोइंग टू, ये सब आगे लिखा हुआ है, चिंता मत करो। लाइट की जो दिशा है वो पॉजिटिव होगी, ठीक है। तो इधर से लाइट आ रही है और इसकी जो दिशा है वो पॉजिटिव होगी। मतलब चीकू भैया उधर पॉजिटिव है क्या? नहीं नहीं, जिधर लाइट है उधर नहीं, नहीं, ये इसका मुंह किस तरफ है? ये बेटा ये लाइट ऐसे आ रही है, उस तरफ जा रही है, पानी पानी पानी, मुझे पानी। तो भैया लाइट जब इस तरफ जा रही है, लाइट इस तरफ जा रही है, तो जब इस तरफ जा रही है लाइट, तो ये वाली दिशा क्या है? पॉजिटिव है, ओके, ये वाली पूरी दिशा पॉजिटिव है। अब लाइट इधर जा रही है, तुम्हें, तुम्हें लाइट उतनी सी जगह तुम पूरा बना दो, ये पूरी की पूरी डायरेक्शन, इस डायरेक्शन में जो भी चीज होगी वो पॉजिटिव होगी, ओके। अब ठीक, यही दो चीज थी। अब मुझे बताओ कि अगर ये ओरिजिन है जीरो कॉमा जीरो है, तो तुम अगर एक्सिस बनाना चाहते हो, नंबर लाइन बनाना चाहते हो, तो किधर बनाओगे? Plus one plus two plus three लिखोगे तो किधर लिखोगे? लाइट उधर से आ रही है तो तुम लिखोगे इधर और इधर। तो तुम इधर क्या मेजर करोगे, उधर क्या मेजर करोगे? तो लाइट उधर से आ रही है तो ये वाली दिशा होगी one two three four five six seven eight, yes और नो भाई?
अब इस तरफ क्या दिशा होगी, ये होगी वन टू थ्री फोर, पर ये माइनस में होगी। क्यों? क्योंकि हम पोल से चीजें मेजर करेंगे, पोल को ओरिजिन मानेंगे, और जिस तरफ लाइट जा रही है ये दिशा पॉजिटिव है, तो ये प्लस वन होगा, इस दिशा में प्लस वन आएगा, पॉजिटिव एक्स एक्सिस इस दिशा में आएगा, वन टू थ्री फोर। समझ में आया? उस दिशा में क्या होगा, लाइट उधर से ही तो आ रही थी, नहीं उधर से आ रही है तो क्या हो गया, लाइट का मुंह किस तरफ है, इधर है, लाइट की दिशा किस तरफ है, इधर है। तो हम जब इधर जा रहे हैं, ओरिजिन से शुरू होंगे, इधर जा रहे हैं, तो देखो लाइट क्या, लाइट इधर आ रही है, हम उधर जा रहे हैं, लाइट इधर आ रही है, हम बोल रहे हैं हाँ बाय लाइट, हम अंधेरे की तरफ जा रहे हैं, समझ रहे हो? तो भैया जब हम लाइट इधर आ रही है, हम उधर जा रहे हैं, तो वो वाली डायरेक्शन कौन सी होगी, नेगेटिव, ये वाली डायरेक्शन क्या होगी, पॉजिटिव। कोई भी प्राणी इस चीज पर नहीं पढ़ पढ़ाएगा। अब फिर से देखते हैं एक बार और, मेरे पास यहां पर एक एक्सिस है, मेरे पास यहां पर एक एक्सिस है, सॉर्टेड है, ये वाला एक एक्सिस हमारे पास आ गया। अब इस एक्सिस में, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, इस एक्सिस में मेरे पास ये वाला मिरर दे रखा है। इस मिरर में क्या उधर से लाइट आ सकती है? नहीं आ सकती। इस मिरर में लाइट इधर से जाएगी? हाँ इधर से जाएगी। क्या इस मिरर में लाइट इस तरफ से जाएगी? बिल्कुल लाइट इस तरफ से जाएगी। हर एक प्राणी क्लियर क्लीन सॉर्टेड है, लाइट इस तरफ से जाएगी। ओके, तो लाइट इस तरफ से जाएगी, उसकी कोई दिक्कत नहीं, लाइट उधर जा रही है ना, तो ओरिजिन क्या होगा, ये कौन सा साइड पॉजिटिव, ये पॉजिटिव या ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव या ये पॉजिटिव, लाइट उधर जा रही है, ध्यान से समझो, सो, सोचो, फड़फड़ाओ नहीं, लाइट उस तरफ जा रही है, कौन सा साइड होगा जो पॉजिटिव होगा, जल्दी से बताइए भैया, लाइट उस तरफ जा रही है, कौन सा साइड पॉजिटिव होगा? तो ये वाले को हम लिखेंगे one two three four five one, ठीक, इधर से जा रही है ना, ठीक, और ये ओरिजिन है, तो वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस होगा। जिस तरफ लाइट का मुंह उस तरफ पॉजिटिव एक्स एक्सिस। इसमें लाइट का मुंह इधर था तो ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस था, उसमें लाइट का मुंह उधर था तो ये ओरिजिन से शुरू होकर वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस होगा। यहाँ one two three four five होगी, यहाँ पे minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, ये सब होगा। क्या हर प्राणी समझ गया? जल्दी बताइए भाई, क्या हर प्राणी समझ चुका है ये बात? काफी क्लियर क्लीन सॉर्टेड है ये सारी की सारी बातें। ओके, सारी की सारी बातें ठीक है, समझ में आया, एक्सिस का कॉम्बिनेशन वगैरह सारी की सारी चीज समझ में आ गई, ठीक। तो pole is considered to be origin, the direction of incident light is considered as positive, that's it. The direction opposite to the incident of light that will be considered as negative. बहुत सारी इंग्लिश में बता दिया। ओके, अब देखते हैं, अब हमारे पास जब भी हमें किसी चीज की फोकल लेंथ मेजर करनी होगी, देखना जरा ध्यान से, ये मेरे पास कैसा मिरर है, इससे हम पूछेंगे तेरे अंदर तो केव है, ये बोलेगा कॉनकेव, ठीक है, तो ये कौन सा मिरर हो गया, कॉनकेव। <laughs> ठीक है, मत करो यार जी को बार बार बोल देते हो आप, ये चीज याद आ जाती है। अब देखो कॉनकेव है, है ना। सपोज किसी ने बोला एक कॉनकेव मिरर की जो रेडियस है कॉन्केव मिरर की जो रेडियस है वो 30 सेंटीमीटर है, है ना। तो हम बोलेंगे कि इसकी फोकल लेंथ जो होगी वो 15 सेंटीमीटर होगी। अब देखो ये फोकल लेंथ का मैग्नीट्यूड है, फोकल लेंथ का साइन कैसा होगा वो हम देखते हैं, क्योंकि फोकल लेंथ तो पोल, अगर फोकल लेंथ तो यहाँ पोल से लेके फोकस तक की डिस्टेंस है ना, ठीक। अब इसमें बताओ इसमें रे किधर से आएगी, तो तुम हमेशा जब भी रे ड्रॉ करो, इमेजिनरी करो, पेंसिल से करो, इस तरह से ऐसे ड्रॉ कर ली, ये रे का डायरेक्शन है। तुम्हें पता है कि अगर ये रे का डायरेक्शन है मतलब ये इस तरफ पॉजिटिव लिया जाएगा, मतलब यहां पोल होगा, ये ओरिजिन है, ये पोल है, इधर जाओगे तो नेगेटिव, उधर जाओगे तो पॉजिटिव। समझ में आ गया? ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस है और ये क्या है हमारा यहाँ पर भाई ओरिजिन है, पोल है। इसके इस तरफ पॉजिटिव, इसके इस तरफ नेगेटिव, किसी की आंखों में आंसू नहीं आने चाहिए, क्लियर। इसके उस तरफ पॉजिटिव, इसके इस तरफ नेगेटिव, ठीक। अब अगर किसी ने बोला कि ये यहां फोकस है, ठीक, तो हम बोलेंगे हाँ भाई बिल्कुल है फोकस। इधर से इधर तक की ये जो डिस्टेंस होगी ये फोकल लेंथ होगी। तो बताओ पॉजिटिव तो इधर है और हम उसके अपोजिट जा रहे हैं, तो फोकल लेंथ किधर होगी? फोकल लेंथ नेगेटिव होगी, ठीक है। फोकल लेंथ कैसी होगी? Negative. Everyone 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 everyone, ये लिखेंगे केव, ठीक, cave negative, sorted, everyone is sorted. अब अगर यहीं पे हमारे पास दूसरा, दूसरा सेम टू सेम ऐसा कि ऐसा दूसरा मिरर दे दिया, वो दूसरा मिरर ये वाला है, ठीक, फड़फड़ाइएगा नहीं। यहां पर से हमने देखा कि एक एक्सिस बना हुआ है, इस एक्सिस पे इधर कहीं पे फोकस होगा, ध्यान से देखिए। अब ये वाले में चीकू भैया फोकस किधर होगा, तो देखो इसमें फोकस इसके अंदर है और सेंटर इधर है, ठीक, तो पोल और सेंटर के बीच में फोकस आ रहा है, तो यहां पोल ये होगा, इधर सेंटर इधर कहीं पे होगा, इन दोनों के बीच में ही फोकस आएगा। चीकू भैया आप तो बोल रहे थे पैरेलल रे, बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, पैरेलल एक्सिस के पैरेलल रे आएगी, वो रिफ्लेक्ट होगी तो फोकस से पास होगी। हाँ बेटा यही होगा, देखो जरा ध्यान से, एक्सिस के पैरेलल रे आई, रिफ्लेक्ट हुई, उधर चली गई। अब हमारे मन को क्या लगा कि ये इधर से टकरा के इधर जा रही है, तो हमारे मन को लगा कि ये यहीं से आ रही है। <laughs> ऐसा मन के साथ धोखा हुआ, इसीलिए तो बोलते हैं मन चंचल है, चंचल है बेटा, उसके साथ देखो धोखा हो गया। अब ये यहां से रे आई, ये रे आके टकरा के इस तरफ चली गई, तो वो रे का आती हुई कहां से दिख रही है? फोकस से आती हुई दिख रही है। तो हम बोलेंगे ये पॉइंट जो है ये फोकस है, सॉर्टेड है, अंदर की तरफ है, फोकस है। अब यहां पर समझिए कि अब यहां पर समझिए कि हमने जो डायरेक्शन पॉजिटिव मानी वो कौन सी मानेंगे? रे इधर से आ रही है तो ये वाली पूरी डायरेक्शन पॉजिटिव, इसमें इधर तो इधर तो मिरर पे पॉलिश है, इस तरफ क्लीन है, ये वाला जो साइड है ये हमारा आगे वाला साइड है, ये वाला साइड ये क्लीन है, इधर तो पॉलिश है ना इस तरफ, तो इधर वाला साइड सिर्फ क्लीन है। तो हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे भाई यहां से रे आई, ध्यान से समझिएगा, यहां से रे आई, ठीक है, और ये पूरी की पूरी जो डायरेक्शन है, इस पूरी डायरेक्शन को हम मानेंगे पॉजिटिव, इस पूरी डायरेक्शन को, इस पूरी डायरेक्शन को हम क्या बोलेंगे, पॉजिटिव। सॉर्टेड। अब चीकू भैया फोकल लेंथ कैसे ली जाएगी? बिल्कुल वैसे ही ली जाएगी। हम बोलेंगे भैया पोल से शुरू होके फोकस तक जाओ, हम बोलेंगे बिल्कुल ऐसे गए। तो तुम देखो ये लाइन ऐसी है, और पोल से शुरू होके जब फोकस तक गए तो ये फोकस, ये आ गया, ये लाइन ऐसी है, पोल से शुरू होके हम कहां तक गए, फोकस तक, ठीक है। तो लाइन के पैरेलल जा रहे हैं, मतलब, मतलब फोकल लेंथ कैसी है, फोकल लेंथ कैसी है, पॉजिटिव है, ठीक। तो अब आपको सिर्फ एक चीज याद रखनी, के वन एक चीज, के वन, के वन एक चीज, के वन एक चीज, के वन एक चीज, वो है के वन वेक्स पी, के वन वेक्स पी, के वन एक चीज, के one X P, के वन वेक्स पी, सॉर्टेड सॉर्टेड सॉर्टेड। तो ये आपको याद रखना है के वन, बड़ा समझ गए, के वन वेक्स पी। तो अब ये तुम्हारा पूरे ऑप्टिक्स में चलेगा, पूरे ऑप्टिक्स में। के वन मतलब जो भी केव होगा, जो भी केव होगा उसकी फोकल लेंथ रेडियस नेगेटिव आएगी। बेटा रेडियस भी नेगेटिव आएगी ना, क्योंकि देखो अगर अपन यहीं से सेंटर तक की डिस्टेंस मेजर करेंगे तो रेडियस होगी वो नेगेटिव आएगी, क्योंकि पॉजिटिव इधर है, नेगेटिव इधर है, हमेशा होगा। अब ये तुम आंख बंद करके याद रख लो, मैंने यहाँ करके भी दिखाया, तुम कंफ्यूज हो गए कोई बात नहीं, पर यहां पर शुरू में प्रैक्टिस करोगे सॉर्ट आएगा। यहां देखो ये पॉजिटिव डायरेक्शन है, ये इस तरफ मेजर करा तो इसका फोकल लेंथ भी पॉजिटिव, इसका रेडियस भी पॉजिटिव। के वन वेक्स पी, के वन एक चीज याद रखनी, के वन एक चीज, वो है के वन वेक्स पी, मतलब केव का नेगेटिव आता है focal length radius, vex P convex का पॉजिटिव आता है फोकल लेंथ और रेडियस दोनों। क्या बात क्लियर हो गई भाई? बहुत अच्छे से क्लियर हो गई। चलो अब मैं तुमसे पूछते, पूछता जाऊंगा, तुम मुझे बताते जाना कि अगर यहां पर ये एक फोकल लेंथ है, ठीक है, फोकल लेंथ है, तो इसका मतलब एक स्फीयर है, इसका रेडियस 30 सेंटीमीटर है, फोकल लेंथ बताओ, साइन के साथ बतानी है, साइन के साथ। कैसा मिरर है? कॉनकेव, कॉनकेव में के वन नेगेटिव, तो आप लिखोगे माइनस फिफ्टीन। चीकू भैया नहीं आया, जल्दी बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ। कुछ लोग तो बोल दिए जय चीकू भैया की जय, ठीक। अब यहां देखें, यहां देखें, यहां देखें, यहां देखें, इतना अच्छा भी नहीं पड़ा है भाई। यहां देखो इधर, अब यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, ये वाला हमारे पास फोकल लेंथ इसका दे रखा है 20 सेंटीमीटर। कौन सा शेप है ये? कौन सा शेप है ये?
किस शेप से रिफ्लेक्शन हो रहा है, इसकी कॉन्वेक्स सरफेस से रिफ्लेक्शन हो रहा है। हम बोलेंगे भैया इसका फोकल लेंथ आएगा 10, पर साइन कैसा होगा? तो भैया ये कैसी सरफेस पे रिफ्लेक्शन हो रहा है, वेक्स पी, के वन वेक्स पी, तो वेक्स पी इज पॉजिटिव, ये कॉन्वेक्स सरफेस है, इसकी फोकल लेंथ पॉजिटिव आई है। तुम्हें फड़फड़ाना ही नहीं है, याद रखने का तरीका K one vex P, K one vex P, sorted everyone, everyone is super duper clear cool about this. अब यहां देखो अगली चीज, अगली चीज, अगला मेरा प्राणी यहीं पे देखेगा, यहां पर इस तरह से मिरर रखा हुआ है, ठीक। हमने एक ऑब्जेक्ट को यहां रख दिया, ठीक, तो ये ऑब्जेक्ट को यहां रख दिया, ये डिस्टेंस है 15 सेंटीमीटर। अब तुम्हें बताना है ये डिस्टेंस को हम जो भी x बोलेंगे तो ये x कितना आएगा, पॉजिटिव आएगा, नेगेटिव आएगा, कैसा आएगा, तुम खुद सोचो। सबसे पहले तुम क्या करोगे, इसके ऊपर लाइट इधर से आएगी तो ये पूरी की पूरी डायरेक्शन को तुम पॉजिटिव मान लोगे। अब ये अगर डायरेक्शन पॉजिटिव और तुमने इधर लाए तो ये आ गया माइनस फिफ्टीन, सॉर्टेड है। इमेजिनरी हो सकती है लाइन, तुम जैसे मानना चाहो वैसे मान लो। तुम हर बार ऐसे सिर्फ पेंसिल के उल्टे वाले साइड से ड्रॉ करो और देख लो कौन कौन सी डिस्टेंस पॉजिटिव नेगेटिव है। हर बार ऐसे ड्रॉ करो और देखो कौन सी नेगेटिव है, हर बार ड्रॉ करो देखो कौन सी नेगेटिव है, ठीक है। अगर तुम करना चाहते हो और ड्रॉ करना चाहते हो तो बेस्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां देखो सॉर्टेड है। अब यहीं पे मेरे पास एक कॉन्केव मिरर है, ठीक, ध्यान से देखना, मैं प्रैक्टिस करा रहा हूं तुम्हारी पॉजिटिव नेगेटिव पढ़ने की। यहां पर मेरे पास एक कॉन्केव मिरर है और ये कॉन्केव मिरर बहुत ही बदमाश है। क्यों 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 क्यों? क्योंकि ये मिरर जो है, ये जो कॉन्केव हमारे पास बेचारा प्यारा मिरर है, कॉन्केव मिरर, यहां पर एक ऑब्जेक्ट ऐसी कोई चीज रखी हुई, कोई भी पॉइंट उधर है, ठीक। अब ये डिस्टेंस किसी ने पूछ ली कि भैया ये डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है तो 15 सेंटीमीटर, पर पॉजिटिव होगी नेगेटिव होगी कैसी होगी? तो अगर तुमसे पूछा जाए ये एक्स कितना होगा तो बताओ एक्स कितना होगा, ठीक। तो तुम क्या करोगे, तुम बोलोगे चीकू भैया बड़ा सिंपल है, हम यहां पर हमारी एक लाइन ड्रॉ करेंगे, लाइन ड्रॉ करने के बाद हम थोड़ा सा फड़फड़ाएंगे और हम देखेंगे भैया, हम देखेंगे भैया यहां पर तो जिधर लाइन जा रही है, क्योंकि लाइट इसमें इस तरफ से आएगी ना, उधर से तो आ नहीं सकती, इस तरफ से जाएगी, तो लाइट जब इस तरफ से जा रही है तो हमने देखा चीकू भैया कि पोल से उस पॉइंट तक की डिस्टेंस और ये दोनों पैरेलल है, पैरेलल है, पैरेलल है, तो हम बोलेंगे भाई पॉजिटिव, सॉर्टेड, सॉर्टेड है, सॉर्टेड है, सॉर्टेड है। पॉजिटिव नेगेटिव लेने की दिक्कत वगैरह सब कुछ बहुत अच्छे से क्लियर हो गई है। साइन कन्वेंशन वाला पॉइंट तुम्हारा क्लियर हो गया है। फोकल लेंथ के वन वेक्स भी तुम्हें याद हो गया। ऐसे रे ड्रॉ कर ली, उसके अपोजिट जो भी चीज होगी नेगेटिव, उसके डायरेक्शन में जो भी चीज होगी वो होगी पॉजिटिव। आई होप हर एक प्राणी को समझ में आ रहा है। अब यहां देखो भैया, according to sign convention the focal length of the mirror comes out to be negative <laughs> in K one vex P, K one vex P sorted है। कहां कहां यूज होता है भैया, कौन कौन वैक्स मिरर कहां कहां यूज होता है भैया? ये objects are closer than they appear, ठीक है, या बिगर देन दे अपीयर, ऐसा करके। ये वाला देखो मॉल वॉल में यूज होता है कि इधर वाला आदमी उधर वाले पे देख ले, हाईवे पे अंदर, पार्किंग के अंदर, काफी जगह पर ये चीज यूज होती है। ये बड़ी इमेज को छोटा करके दिखाते हैं, ठीक। ये हेडलाइट के अंदर यूज होते हैं, चेहरे को देखने वाले ग्लास के अंदर, जो साइड में ये सामने वाला ग्लास होता है उसके अंदर छोटी चीजों को बड़ा करके दिखाते हैं, केव, ठीक, छोटी चीजों को बड़ा करके दिखाते हैं। हाय देखो कितना सारा लग गया मुझे, ठीक है। <laughs> कुछ भी करते हो चीकू आप, ठीक है। तो ये छोटी छोटी बातों को बड़ा करके दिखाते हैं। तो ये ये इस, इस चीज के बाद अब हम एक छोटी सी चीज देख लेते हैं जिसका नाम है मिरर फॉर्मूला। अब मिरर फॉर्मूला बहुत ही काम की चीज है, मैं यहीं दिखा देता हूं आपको। बेहद सिंपल, सरल और काफी इजी सा फॉर्मूला है। इस फॉर्मूले का नाम है मिरर फॉर्मूला, ठीक है। अब मिरर फॉर्मूले का काम क्या है? मिरर फॉर्मूले का काम चीकू भैया आपके जीवन में, हमारे जीवन में परेशानियां बढ़ाना है। मेरा जीवन तो सॉर्टेड है, आपके जीवन में परेशानियां बढ़ाना, क्योंकि ये आपका सिलेबस बढ़ा देता है। सिलेबस बढ़ाने के बाद क्वेश्चन भी इससे आते हैं। अब देखो मिरर फॉर्मूला बोलता है कि one upon V plus one upon U is equals to one upon F. बहुत सिंपल सा formula, one upon V plus one upon U one upon F. V क्या है चीकू भैया? वी है इमेज की लोकेशन, ठीक है। वी क्या है? लोकेशन ऑफ इमेज या distance of image, distance of image from pole, okay, distance of image from pole. U is equals to distance of object from pole. Everyone is super duper clear. V is equals to distance of image of from pole, U is equals to distance of object from pole. क्या ये बात आपको काफी अच्छे से क्लियर हो गई? Distance of image from pole, distance of object from pole, और एफ तो फोकल लेंथ है ही, क्लियर। अब चीकू भैया इसमें क्या होगा? इसमें तुम्हें बेटा कोई भी दो चीज दे देंगे, तीसरी चीज पूछेंगे। अच्छा, ज्यादातर इसमें तुम्हें यू देंगे कि ऑब्जेक्ट यहां रखा है, फोकल लेंथ देंगे और तुमसे वी का फॉर्मूला पूछेंगे। चीकू भैया कैसे पूछेंगे मैं आपको बता देता हूं, ध्यान से देखिएगा। V is equals to one upon V is equals to one upon F minus one upon U, one upon V is equals to one upon F minus one upon U. Okay, one upon V is equals to U minus F upon U minus U F, U minus F upon U F, V is equals to उफ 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 उफ। फॉर्मूला बहुत सिंपल है बेटा, तुम्हें याद रह जाएगा। मैं, मैं बिल्कुल बिल्कुल एकदम तरीके से श्योर हूं कि तुम्हें फॉर्मूला याद रह जाएगा। Formula is going to be उफ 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 उफ, अरे बाबा उफ। ठीक है, सॉर्टेड, दोनों फॉर्मूले क्लियर हो गए आपको बहुत अच्छे से। जरा देख, तेजी से देख लीजिए, ध्यान से देख लीजिए। उफ उफ सॉर्टेड, और पहला formula one upon U one upon V ये वाला, ठीक। तो ये फॉर्मूला आपको क्लियर होना चाहिए इतना सा बस। अपन अब इसके ऊपर कुछ सवाल देख लेते हैं। अब हमारे पास एक सवाल है भैया, find the position of image. हमारे पास पूछ लिया भैया पोजीशन और नेचर ऑफ इमेज। तो यहाँ देखते हैं पोजीशन और हमें इमेज की पता करनी है। When a object is placed at a distance 30 centimeter in front of a concave mirror। अच्छा, तो हम पहले तो कॉनकेव मिरर बना लेते हैं। ठीक, हमने कॉनकेव मिरर बना लिया। हमने इससे पूछा तेरे पास केव है, ये बोल रहा है कॉनकेव। ठीक है, अरे यार इसमें मैं पागल हो जाऊंगा ना, मैं इस चीज पे कुछ ज्यादा ही हंस रहा हूँ। ठीक, अब यहाँ पर देखो एफ और यहाँ पर है सी, यहाँ पर कौन है एफ, यहाँ पर कौन है सी। अब ये इसका फोकल लेंथ, अच्छा ये ऑब्जेक्ट कहाँ पर प्लेस हुआ है देखना जरा, ऑब्जेक्ट कहाँ पर प्लेस हुआ है, पहले कोऑर्डिनेट समझ लेते हैं। रेडियस कितनी है इसकी, चीकू भैया इसकी रेडियस है 40, तो इसकी फोकल लेंथ कितनी आएगी, फोकल लेंथ आएगी 20। ठीक है, तो radius is 40, focal length is 20, sorted है। अच्छा, अब अगर यहां से यहां तक की फोकल लेंथ कितनी है, 20 है। सब लोग प-, समझेंगे, यहां से यहां तक की फोकल लेंथ कितनी है, 20 है। अगर किसी ने पूछा इधर से इधर तक की रेडियस कितनी है, तो हम बोलेंगे 60 है, सॉरी 40 है। क्लियर है? ऑब्जेक्ट कहां रखा है, ऑब्जेक्ट 30, मतलब 20 से लेके 40 के बीच में यहां कहीं रखा है, ऑब्जेक्ट रखा गया है 30 पे। ठीक, तो यहां कहीं पे ऑब्जेक्ट रखा है, ये है डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट बेटा, क्लियर है? ये है डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट जिसको यू बोलते हैं, इमेज को वी बोलते हैं, U V, U V, sorted, 20 40, ये U, U is equals to 30। अब चीकू भैया कौन, किसको पॉजिटिव लें किसको नेगेटिव लें, डिस्टेंस देखो पोल से ले रहे हैं, ओरिजिन है ना पोल, डिस्टेंस हमने सारी पोल से ली है। हम बोलेंगे भैया लाइट कहां से आ सकती है, ये बोलेंगे लाइट उधर से तो नहीं आएगी ना भाई, उधर से कैसे आएगी, उधर तो मिरर है, ओ सॉरी मिरर क्या, उधर तो वो है पॉलिश है, ठीक है, कांच के पीछे से देख लोगे क्या मुंह, बताया तो था अभी। तो अब यहां पे देखो कि जैसे ही हमने यहां पर पूछा लाइट किधर से आएगी, इन्होंने चिल्ला के बोला भाई लाइट का डायरेक्शन ये है, ठीक, इस डायरेक्शन में पूरा लाइट पॉजिटिव रहेगी, ये वाली डायरेक्शन पॉजिटिव रहेगी, तो ये वाली डायरेक्शन पॉजिटिव, तो इसके अपोजिट में जो भी जा रहा है वो नेगेटिव। ओहो हो हो हो, तो यू हमारा कितना आ गया, यू हमारा आ गया माइनस थर्टी। क्लियर है, क्योंकि जो भी डायरेक्शन के अपोजिट जा रहा है वो माइनस थर्टी। फोकल लेंथ हमारी आ गई भैया, तो के वन है, केव है तो एन होगा ही, K one, focal length is going to be equals to minus twenty. Every single one of you, are you guys getting it?
के वन एक्स पी। अब यहां पर मुझे एक बात बताओ, बहुत ही सिंपल सरल सरल सी बात कि भैया हमारे पास जो के वन एक्स पी है, हमारे पास जो के वन एक्स पी है, इसमें हमसे वी पूछा है। वी का फॉर्मूला चीकू भैया आपने तो उफ उफ बताया था, उफ अपॉन यू माइनस एफ उफ उफ उफ। अब उफ उफ में, उफ उफ में देखना जरा ध्यान से, हम क्या करेंगे, उफ उफ में यू की वैल्यू डालेंगे that is minus thirty, F, F की वैल्यू डालेंगे दैट इज माइनस ट्वेंटी, ठीक, यू की वैल्यू डालेंगे that is minus thirty again, और एफ की वैल्यू डालेंगे that is minus of minus twenty. Cool, क्या ये बात क्लियर है? माइनस माइनस हो गया plus, twenty into thirty that will be six hundred, okay, twenty into thirty that will be equals to six hundred, okay. अब यहां देखो minus thirty minus minus plus twenty, तो minus thirty plus twenty, minus thirty minus minus plus twenty. भाई इसी में ये देखो मैंने कितना अच्छे से ब्रैकेट लगा लगा के हर चीज को ब्रैकेट लगा के लिखा है। जैसे वो मम्मी हर चीज को कैसे पैक करके रखती है, कोई भी कपड़ा बैग में रख रहे हैं तो बढ़िया से पैक करके रखो ताकि सल ना हो। बेटा ये वही है, सल मतलब नेगेटिव मार्किंग, ठीक। तो यहाँ पे कुछ भी हुआ तो यहाँ पर देखो plus thirty plus twenty minus thirty minus twenty, यहाँ पर देखो सिक्स हंड्रेड अपॉन, देखो जरा ध्यान से, ये आ गया सिक्स हंड्रेड अपॉन माइनस टेन, इससे ये कैंसिल आउट हो गया माइनस सिक्सटी। कौन सा आंसर आ गया भैया? बी वाला आंसर आ गया क्या? कोई प्राणी फड़फड़ा तो नहीं रहा इस चीज पे? हमारा आंसर बेहद सिंपल तरह से बी वाला आ चुका है, ठीक। तो जैसे ही मैंने आपको सॉल्व करना सिखाया, आप हर एक सवाल को इसी तरह से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक। माइनस, अच्छा माइनस सिक्सटी का क्या मतलब हुआ चीकू भैया, इमेज कहाँ बनी? तो ये ऑब्जेक्ट है, यहां पर कहीं पे सिक्सटी पे थर्टी पे ऑब्जेक्ट रखा था, माइनस मतलब ये रे के अपोजिट, बेटा समझ रहे हो ना, माइनस मतलब यहां पर ये पॉजिटिव था, सब चीज इधर थर्टी पे है तो इमेज बनेगी इधर कहीं पे, यहां, समझ गए, माइनस इस तरफ इधर ही बनी है क्योंकि माइनस ले रहे हैं। हर एक प्राणी को यह बात आई हो पूरी तरह से क्लियर हो गई होगी। अब अपन इसका सेकंड पार्ट शुरू करते हैं, जिस सेकंड पार्ट का नाम है गुमराह। गुमराह करने की बात हो गई। इसमें भैया हम जो टॉपिक पढ़ेंगे वो टॉपिक यही पढ़ने वाले हैं कि Refraction. Refraction क्या होता है भैया? देखो यहाँ पे रिफ्लेक्शन लिखा है, है ना, ये बहुत गलत बात है। चीकू भैया क्या लिख दिया आपने, ये Refraction है ना, गलती है, ठीक। यहाँ पे गलती, लाल कलर से गोला, वेरी बैड, ठीक। तो ये है क्या, Refraction. Refraction गुमराह करना मतलब Refraction करना, ठीक है। यहाँ भी रिफ्लेक्शन लिखा, बड़ी गली बात है, डबल गलती, वेरी वेरी बैड। ये भी Refraction है बेटा, ठीक, तो ये भी Refraction है। हम पढ़ रहे हैं Refraction, गुमराह करना। Refraction का मतलब क्या होता है? Refraction का मतलब होता है, Refraction का मतलब होता है गुमराह करना, मतलब बेंडिंग ऑफ लाइट। अगर कहीं भी लाइट इस तरह से जा रही है और लाइट ऐसे अपना रास्ता बदल ले, अपने आप तो बदलेगी नहीं, ऐसे मस्त लाइट जा रही तो ऐसी ही जाती रहेगी, न्यूटन फर्स्ट लॉ, अरे न्यूटन फर्स्ट लॉ नहीं लगता, पर हाँ जैसे जा रही है वैसी ही जाती रहेगी। पर अगर कहीं पर उसने अपना रास्ता ऐसे करके बदल दिया, बेंडिंग ऑफ लाइट, इस इट का इसका मतलब है, it means कि भैया कुछ ना कुछ परिवर्तन हुआ है, कुछ ना कुछ Refraction हुआ है। अब जब Refraction हुआ है इसका क्या मतलब हुआ चीकू भैया? लाइट ने अपना बदला, अपना स्पीड को बदला है, लाइट ने अपनी वेवलेंथ को बदला है, तभी तभी क्या होता है, Refraction होता है। बड़ा समझे, लाइट मस्त दौड़ते दौड़ते सीधे जा रही है, ठीक है, इतने में एकदम से मीडियम चेंज हो गया। जैसे सपोज आप बहुत अच्छी सड़क है उस पर तेज दौड़ रहे हो, इतनी देर में थोड़ी आग लगी हुई सड़क आ गई, बीच में रास्ते में आग लगी है, पर तुम्हें दौड़ने का शौक है, तुम आग लगी हुई सड़क पे दौड़ रहे हो, पर धीरे धीरे ऐसे ऐसे पैर बचा बचा के दौड़ रहे हो। क्लियर, समझ में आया? तो भैया आपका डिस्टर्बेंस हो गया ना, क्योंकि वहां आग लगी हुई थी, कहीं रास्ते में कांच पड़े हुए आ गए, तुमने बोला नहीं मैं तो दौड़ूंगा, तो भैया <laughs> हाँ चीकू भैया मस्त हमें दौड़ा रहे हो। तो ये अलग अलग जितने जितने गंदे रास्ते आएंगे, मीडियम तुम्हारा चेंज होगा, जिस रास्ते में तुम चल रहे हो वो चेंज होगा, तो तुम्हारा स्पीड भी चेंज होगा। सेम ऐसा ही लाइट के साथ होता है, लाइट हवा में अलग चलती है, वैक्यूम में अलग चलती है, गैस में अलग चलती है, मतलब अलग अलग गैसेस में अलग अलग हो सकता है चलती है, उसके बाद अलग अलग लिक्विड में अलग अलग चलती है, अलग अलग सॉलिड्स के अंदर, जैसे ट्रांसपेरेंट सॉलिड है, ग्लास है, रूबी है, डायमंड है, सबके अंदर लाइट की स्पीड कुछ ना कुछ अलग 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 होती है। समझ में आया? That is Refraction. एक से दूसरे में गए, स्पीड चेंज हो गई। इसके बाद हम बोलेंगे Refraction from curve surface. Curved surface होती है, उसके अंदर से Refraction कैसा होगा। फिर कर्व्ड सरफेस ही बताएंगे हमें कि अरे हम तो लेंस बना देते हैं, आइए लेंस बनाने वाले कर्व्ड सरफेस, इनके यहाँ ऊपर लिखा है सिंस, जब से पैदा हुए तब से। अब यहाँ पे देखो Refraction फ्रॉम Prism, ये चार तरह के अलग अलग चीजें एक एक करके शुरू करते हैं। सबसे पहले Refraction फ्रॉम प्लेन सरफेस पढ़ेंगे। प्लेन सरफेस में ही हम समझ लेंगे Refraction क्या होता है। काफी कुछ मैंने बता दिया कि जब भी लाइट बेंड होती है हम उसे रिफ्लेक्शन बोलते हैं, ठीक है, Refraction बोलते हैं। बेंडिंग ऑफ लाइट को Refraction बोलते हैं, गुमराह होने को Refraction बोलते हैं। अब इसके बाद बोलेंगे भैया लॉ ऑफ Refraction कैसे कैसे होते हैं। हमने लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन तो पढ़े ही थे, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन हमने पढ़े थे, लॉ ऑफ Refraction अब हम पढ़ेंगे। इसके बाद भैया what Refraction depends on, again surface, क्योंकि हमने देख ली चार तरह की सरफेस होती है, उन जैसी जैसी सरफेस होगी उस पर डिपेंड होगा। आखिरी में ये कुछ एक चीजें और हैं वो देखेंगे, ठीक। सबसे पहले बात शुरू करते हैं what is Refraction. Bending of light is known as Refraction, ठीक है, बेंडिंग ऑफ लाइट।
बहुत सिंपल सी बात कि जब भी लाइट बेंड हो रही है हम बोलेंगे Refraction हो रहा है। चीकू भैया यहाँ तो रिफ्लेक्शन हो रहा है। हाँ तो हो सकता है, जैसे कोई सरफेस है, कोई सरफेस है, जैसे मेरे पास ही है, यहाँ पर एक मिरर टाइप है, कुछ मैग्नीफाइंग ग्लास है, तो जब मैं इसके ऊपर देख रहा हूँ तो कुछ ना कुछ लाइट रिफ्लेक्ट होकर मुझे दिख रही है, पर नीचे की कुछ लाइट रिफ्लेक्ट होकर भी मुझ तक आ रही है। तो कितनी बार ही होता है कि बहुत ग्लॉसी, चीकू भैया थोड़ा सा ग्लॉसी मुझे पसंद है, आईफोन का बैक थोड़ा सा ग्लॉसी है, मेरा फोन जो मैंने लिया वो थोड़ा सा ग्लॉसी, ग्लॉसी <laughs> जो ये ग्लॉसी है क्या है, रिफ्लेक्शन ही तो है। पर ग्लॉसी, ट्रांसपेरेंट ग्लॉसी कोई चीज होती है ग्लॉसी, तो उसके अंदर से मुझे रिफ्लेक्ट होके भी दिखता है, अंदर की चीज दिख रही है मतलब Refraction हो रहा है, और वो खुद के ऊपर ग्लॉसी दिख रहा है मतलब रिफ्लेक्शन हो रहा है, ठीक है। तो ग्लॉसी इज रिफ्लेक्शन। यार बहुत चमकीले कपड़े पहने थे मतलब ज्यादा रिफ्लेक्ट कर रहे थे, समझ रहे, ग्लॉसी कपड़े पहन के आया था वो, चमक वाली शर्ट पहन के आ जाते हैं लोग। हाँ आज लिख रहा हूं ना मैं एकदम शाहरुख खान, ठीक है। <laughs> क्या कर रहे हैं आशिक भैया। यहाँ देखो सारी बातें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई। तो भैया रिफ्लेक्शन और Refraction में आपको मतलब समझ में आ गया, रिफ्लेक्शन होता है ये, Refraction होता है ये, ठीक है। इसके अंदर कौन कौन से लॉ होते हैं, इसके अंदर भी बहुत सिंपल से लॉ होते हैं। यहाँ लॉ स्नेल ने दिया है, वहां पे भैया किसी का ऐसा नाम लिया नहीं जाता कि तुमने दिया है लॉ। यहाँ भैया बकायदा इज्जत के साथ बताया जाता है, नहीं नहीं भाई स्नेल भैया ने दिया है, कोई कुछ बोलेगा नहीं, स्नेल भैया का लॉ है। तो भैया यहाँ पर ना लॉ जो है वो बहुत सिंपल है कि होगा यहाँ पर भी वही, होगा यहाँ पर भी एकदम वही कि हमारे पास अलग-अलग क्या रहेंगे, नॉर्मल रहेगा। एक हम बोल देंगे कि भैया नहीं नहीं हमारे पास हमारे इधर का पहचान वाला एक इंसिडेंट रे है, वहीं पहचान वाला एक रिफ्लेक्टेड रे है, ठीक। तो यहाँ देखो एक रे आया, रे आई, यहाँ पर से इस तरह से एक रे आई, ये रे यहाँ पर पहुंची, इज इट क्लियर? अब ये जो है एंगल, ये हुआ incident ray, that is I, clear. तो यहां पर से ये ray I, this is known as incident ray. Every single one of you super duper clear clean sorted. इधर से एक ray I, that is known as incident ray, okay. Incident ray जैसे ही मीडियम में गई, इंसिडेंट रे जैसे ही मीडियम में गई, यहां पर, यहां पर Refraction हो गया, मतलब बेंडिंग हो गई। इसे जाना ऐसे था पर यह बेचारी गुमराह हो गई और इस तरफ चली गई, ठीक। तो this is known as reflected, no no refracted rays. तो ये वाली कैसी थी, ये तो सेम है बेचारी, इंसिडेंट रे सॉर्टेड। ये वाली रे कैसी बेचारी, इसे बोलेंगे रिफ्लेक्टेड रे, रिफ्रैक्टेड, यार चीकू भैया रिफ्रैक्टेड रे, क्योंकि Refraction हुआ है तो रिफ्रैक्टेड Ray, incident ray, refracted ray. ये वाला जो एंगल है इसे बोलेंगे आर। ये है, this is incident ray, this is refracted ray. इन दोनों के बीच का आर वार समझ में आ गया, ये आई है, ये आर है। अब, अब कहानी समझते हैं। अब थोड़ा सा ये इंसिडेंट एंगल है, ये इंसिडेंट एंगल है, सॉरी ये इंसिडेंट एंगल है, ये पूरा इंसिडेंट एंगल हो सकता था पर थोड़ा सा हो गया तो ये रिफ्रैक्टेड एंगल है, ठीक। तो incident ray, refracted ray normal एक प्लेन में रहेगा, पहला लॉ बिल्कुल सेम वाला जैसा वहां तक वहां था, सेम लॉ। अब आई और आर के बीच का रिश्ता का दूसरा लॉ बनाएंगे, तो वहीं स्नेल अंकल आ गए हैं, हैं इस बार तो सेम है नहीं, तो मेरी जरूरत पड़ी, तो मैंने तुम्हें बताया कि लिखना पड़ेगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के टर्म में। इस मीडियम का एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा, उसे बोलेंगे एन वन, कुछ लोग न्यू वन, म्यू वन भी बोलते हैं, वो फ्रिक्शन वाला म्यू वन। यहां पर म्यू टू, ठीक है, एन वन एन टू, कुछ लोग U one U two, mu one mu two ऐसा भी लिखते हैं। मैं यहाँ पर एन वन एन टू लिख के बता रहा हूँ, हो सकता है आगे यू वन यू टू आ जाए, ठीक। तो एन वन एन टू, यहां पर देखो बहुत सिंपल सा लॉ कि ये आई जहां का है वहीं का एन है, तो आप लिखो N one sine I one is equals to N two sine R, ठीक है। तो इसे I one की जगह आई लिख दो, N one sine I, N one sine I, N two sine R. Everyone, are you guys getting it? N one sine I, N two sine R, is it clear, clean, sorted? Okay भाई, यहां देखते हैं तो हमारे पास आ गया N one sine I, N two sine R. This is known as the law of Snell's law या फिर या the law of refraction. Sorted, एकदम बहुत अच्छे से क्लीन क्लियर सॉर्टेड है भाई। Sine I upon sine R is equals to N two upon N one, ठीक। अब चीकू भैया ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, साइन आई मुझे समझ में आ गया, साइन आर मुझे समझ में आ गया, एन वन एन टू का सीन बताओ चीकू भैया, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है? दोनों लॉ सब समझ में आ गए कि तीनों प्लेन में है, सब कुछ क्लियर है। आप बस मुझे ये बताओ कि ये जो है मेरे आंखों के सामने, मेरी नजरों के सामने N one N two, N two upon N one, ये चीज क्या है? तो मैं बताता हूँ लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन, ये तुम्हें पता है, sine I upon sine R is equals to constant, sorted है। Sine I is equals to sine R, N one sine I is equals to N two sine R, for a combination of medium this is going to be remain constant. ये सारी की सारी चीजें मैंने आपको बता दी। अब ये, ये जो है हमारे पास, ये जो चीज है, यहीं पे मैं लिखता हूं यहीं पे कि भैया ये जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है ये क्या बताता है। तो क्या होता है कि लाइट जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम पे जाती है, ये हमने ईएम वेव में देखा था, ठीक है। तो लाइट जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है, लाइट की स्पीड चेंज हो जाती है। लाइट जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है, ये सुना होगा तुमने शायद गलती से कहीं पे कि जब भी c is equals to हम लिखते हैं तो उसे लिखते हैं under root mu naught epsilon naught, ऐसे ही लिखते हैं स्पीड ऑफ लाइट को, है ना। कोई कोई भी पापी फड़फड़ा तो नहीं रहा। अब लाइट चली गई एक मीडियम में तो हम लिखेंगे सी डैश, सी डैश के साथ हम लिखेंगे one upon under root म्यू इंटू एप्सिलॉन। इसका मतलब क्या हो गया कि हमारी जो लाइट है किसी मीडियम में चली गई है, तो जहाँ मीडियम में चले जाते हैं तो ये, अरे यार पूरी बुक पड़ी है एक कि म्यू नॉट जो है उसके साथ म्यू आर आ जाएगा, ठीक है, परमीएबिलिटी, रिलेटिव परमीएबिलिटी, इसके साथ क्या आ जाएगा, रिलेटिव परमिटिविटी। तो ये दोनों अब क्या हो जाएँगे, this is the permittivity of free space, permeability of free space, this is the permeability in medium, permittivity in medium. Clear? Okay, इन्हीं चीजों को क्या ऐसे भी लिखा जा सकता है, one upon under root mu naught, mu R into mu naught और E R into E naught. क्या हर प्राणी ये बात पर क्लियर है? क्या हर प्राणी इस बात पर क्लियर है कि C dash is coming out as one upon under root mu R E R upon under root mu naught E naught. Mu R E R under root mu naught E naught. क्या ये बात आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई? क्या ये बात बहुत अच्छे से क्लियर हो गई? This thing is known as, this thing is known as speed of light in vacuum, and ये वाली चीज को हम बोलेंगे एन। ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। Speed of light, speed of light in medium is equals to speed of light in air upon this. तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को क्या बोल देते हैं? Refractive index is equals to that is under root E R mu R, mu R E R, it is equals to speed of light in vacuum upon speed of light in medium. बड़ा समझ गए? यहां से पूरी की पूरी चीज आई है। Refractive index is defined as the speed of light in vacuum upon speed of light in medium. ठीक है, तो सीधी बात, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें बताता है कि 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 जिस भी मीडियम में तुम हो वो उस मीडियम में उस वो वाला मीडियम स्पीड ऑफ लाइट से कितना कम है। जैसे किसी, बता रहा हूं, बता रहा हूं, बता रहा हूं, अगर किसी मीडियम में का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दो है, इसका मतलब स्पीड ऑफ लाइट से आधी स्पीड में वहाँ पे लाइट चलेगी। जैसे लाइट आ रही है, लाइट ने देखा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दो लिखा हुआ है, लाइट बोलेगी अरे यार बार बार आ जाता है मीडियम, अब मुझे आधी स्पीड से चलना पड़ेगा। तो उस मीडियम में, जिस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दो है, वहाँ पे लाइट धीरे चलेगी, आधी स्पीड से चलेगी। लाइट ऐसे जा रही है, एक जगह लाइट ने देखा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दस, ओ भाई ओ भाई ओ भाई, मतलब लाइट मस्त ऐसे चल के जा रही, समझो ये लाइट मस्त चल के जा रही है, यहाँ पर स्पीड लिमिट वाला जो नोटिफिकेशन होता है ना वो लिखा है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दस, तो लाइट बेचारी जा रही है इस रास्ते पे चलते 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 चलते, लाइट देखेगी ओ भाई, तो लाइट सोचेगी ओ भाई यहाँ तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दस लिखा हुआ है, मतलब अब मुझे वन टेंथ स्पीड से चलना पड़ेगा, अरे यार बड़ा परेशान करते हैं, तो लाइट अपने आप स्लो हो जाएगी। ठीक, ये समझ गए, समझ में आया, समझ में आया, समझ में आया, तो दस से डिवाइड हो जाएगी, जितनी भी है उस वो लाइट दस से डिवाइड हो जाएगी। अब यहाँ पर तुमसे पूछ लिया कि भैया एंगल इतना made by light ray when it gets reflected from water, refracted from water, ठीक, ओके, ठीक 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 ठीक, एज शोन इन फिगर। अब फिगर नहीं है क्या यहाँ पे? ओहो हो, बड़ा ही आंसू की बात हो गई, फिगर नहीं है यहाँ पे। चलो देखो यहाँ पे, तो हमारे पास अगला सवाल यह है कि भैया सवाल बोल रहा है कि angle of incidence a light ray deviates by 30 degree. तो ये बोल दिया कि भैया ये जो एंगल ऑफ डेविएशन है ये 30 डिग्री है, ठीक, बहुत बढ़िया। अब which is one third of the angle of incidence, मतलब ये एंगल ऑफ इंसिडेंस का वन थर्ड है, मतलब 30 डिग्री वन थर्ड है, तो इसका ट्रिपल क्या होगा? 90 डिग्री। ओ भाई, angle of incidence is 90 degree. अच्छा दिख तो रहा नहीं भाई, ठीक है, angle of incidence is 90 degree और ये 30 है। अच्छा ठीक, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, कोई भी दिक्कत नहीं। अगर ये 30 है तो ये 60 होगा। चीकू भैया ये 60 क्यों होगा? क्योंकि देखो तुम इधर उधर दिमाग मत लगाओ, तुम बस ये सोचो, <coughs> सॉरी, हाँ, कि तुम ये सोचो कि अगर एक लाइट ऐसे आ रही है, ठीक, ये ऐसे जाएगी और ये ऐसे जाएगी इस तरफ, सॉर्टेड है, तो यहां पर से ये वाली लाइट इज आई, ये this is I, this will also be I, this is I, this will also be I, this is I, this will also be I, sorted, पूरा आई होगा। अगर ये आई है तो ये आई होगा, पर इसमें ये वाला जो एंगल है, ये वाला एंगल ये आर होगा और ये वाला जो एंगल है ये 30 डिग्री होगा। This is I, this is R, this is 30 degree, this is I, this is R, this is 30 degree. Okay, तो I is equals to R plus 30 degree. क्या ये बात आपको काफी अच्छे से क्लियर हो गई है? Okay, I is equals to R plus 30 degree. Everyone is super clear, clean, sorted. अगर मेरे पास I is equals to R plus 30 degree है तो क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं, I will be equals to, I will be equals to, I will be, uh, sorry, R will be equals to I minus 30. Okay, I मेरे पास कितना आया था, 90 आया था, 90 माइनस 30 कितना आ जाएगा, 60। कोई फड़फड़ाएगा नहीं। यहां पर से मेरा आर कितना आ गया, 60। अब चीकू भैया साइन का फॉर्मूला क्या पढ़ा था अपन ने, स्नेल्स लॉ क्या पढ़ा था हमने, पढ़ा था N one sine I is equals to N two sine R. Clear है? N one sine I is equals to N two sine R. Cheeku भैया अब ये एन, एन जो हमारा एन वन है, ये एन वन कितना है, ध्यान से बताए, फड़फड़ाना नहीं भाई, फड़फड़ाना नहीं है बस। यहां पर देख लो भैया, N one sine I is equals to N two sine R, तो ये एन वन कितना है, ध्यान से देखना भैया, एन वन कितना है, एन वन पहला, पहला जो मीडियम है ये वाला, ये वैक्यूम है, इसका एन वन वन है। चूंकि भाई एन वन वन कैसे आ गया, अरे भाई वैक्यूम है, वैक्यूम के अंदर ई आर और म्यू आर दोनों ही वन होते हैं, याद है क्या?
तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वैक्यूम का कितना आ जाएगा भाई, वन आ जाएगा। सॉर्टेड है तो यहाँ का वन आ गया। साइन आई को लिख दिया साइन नाइनटी, आँसू ही आँसू हो गए चीकू भैया। एन टू पता करना है, साइन आर सिक्सटी होता है। ओके, अब ये तो पूरा ही वन हो गया, तो one is equals to N two into sine sixty, sine sixty कितना होगा, root three by two. Okay, तो N two is equals to two upon root three, N two is equals to two upon root three. कौन सा आंसर सही है चीकू भैया, कौन सा आंसर सही है? फर्स्ट। कूल है, क्लियर है, क्लीन है, सॉर्टेड है। चले आगे बढ़ते हैं। यही चीज मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, सारी की सारी वही बातें लिखी हुई हैं। अब बोलो, calculate the speed of light in the water if refractive index is this. इसका ये होता है फोर बाय थ्री, वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फोर बाय थ्री होता है। अच्छा, फोर बाय थ्री होता है मतलब रे ऑफ लाइट ऐसे जा रही होगी, रे ऑफ लाइट ऐसे जा रही होगी, वहां बोर्ड लगा होगा four by three, ray of light जाएगी, चलो नहाने चलते हैं स्विमिंग पूल में। रे ऑफ लाइट सोचेगी अरे यहाँ तो फोर बाय थ्री है, तो यहाँ मैं इतनी तेज तो चल नहीं पाऊंगे, मुझे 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 मेरे स्पीड का थ्री बाय फोर्थ होना पड़ेगा, क्योंकि फोर बाय थ्री से डिवाइड करेंगे ना, तो जो भी लाइट की स्पीड है उसको फोर बाय थ्री से डिवाइड कर देंगे, क्योंकि जितना ये लिखा होता है एन उससे डिवाइड करते हैं। तो three into ten to the power eight को डिवाइड करेंगे फोर बाय थ्री से, तो आ जाएगा nine by four into ten to the power eight. This will be B. Sorted भाई, आ गया समझ में, क्लियर है, क्लीन है, ओके। अच्छा, अब यही जो बात है मैं समझा देता हूं क्या कहना चाह रहे हैं। तो जब भी जब भी जब भी जब भी ऐसे समझो कि हमारे पास एक रे है ये, ओके, हमारे पास इस तरह से एक रे है। अगर एक लाइट ऐसे आई और यहां पर जहां पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सपोज टू है और यहां पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सपोज फोर है, तो हम रेयरर मीडियम से डेंसर में जा रहे हैं। जहां रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा बोल देंगे वो डेंसर है, डेंसर है भाई, वहां पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा, तुझे पता है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, तो ये वाला डेंसर है, ये वाला रेयरर है। तो यहां से लाइट आ रही है, रेयरर से डेंसर में जा रही है, रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में जा रही है इस तरफ, ओके। अब रेयरर मीडियम से जब डेंसर मीडियम में गई तो it will go towards normal, it will go, it will go towards normal, ये नॉर्मल की तरफ जाएगी। क्यों? क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ेगा तो एंगल घटेगा। बेटा याद है क्या, एन वन साइन आई या फिर n into sine, n into sine theta is equals to constant, यही था स्नेल्स लॉ। अगर एन बढ़ेगा तो साइन थीटा कम होगा, साइन थीटा मतलब थीटा, साइन थीटा एक ही तरह से वेरी होता है, तो थीटा या साइन थीटा दोनों कम होंगे। तो यहां पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ा तो थीटा कम हो गया, ठीक, तो it will go towards normal. पर अगर यहीं पे सेम जगह पर मेरे पास एक और, एक और इस तरह से है, एक और इस तरह से ये वाली चीज होगी, ये देखना, ये, ये ऐसे है। अब अगर मैं यहीं पे, यहीं पे इस तरह से ऐसे रे चला रहा हूं, ठीक, ऐसे रे चलाई है, ये गई है और रे ऐसे चलाई है, ठीक, ऐसे गई रे। एक बात मुझे बताओ कि ये वाला जो एंगल है, ये वाला जो एंगल है, ये वाला एंगल आई होगा, ये पूरा बड़ा एंगल आर होगा। यहां पर ये एंगल आई था और ये बड़ा एंगल, ये छोटा एंगल आर था। तो जब हम इधर से इधर जा रहे थे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ रहा था तो एंगल छोटा हो रहा था। अब हम इधर से इधर जा रहे हैं, मतलब डेंसर से रेयरर में जा रहे हैं, तो इंसिडेंट रे डेंसर से जा रही है, मतलब तुम लाइट में पानी के अंदर से बाहर देख रहे हो, समझ रहे हो क्या? समझ रहे हो, समझ रहे हो? नहीं नहीं, पानी के बाहर से तुम अंदर देख रहे हो, ठीक है। अंदर लाइट रखी है पानी के अंदर और तुम बाहर से देख रहे हो, तो लाइट अंदर से बाहर की तरफ आ रही है। तो लाइट अंदर से बाहर की तरफ आ रही है, तो बाहर की तरफ आने में एन गिरा तो थीटा बढ़ गया, और यहां पर एन इधर से इधर तक जाने में एन घटा, यहां से इधर तक जाने में एन बढ़ा, इधर से इधर तक जाने में एन बढ़ा, तो थीटा घट गया। सॉर्टेड है, ये चीज तुम्हें याद होनी चाहिए, हमेशा काम आएगी। यहां पे पूछ लिया भैया, a ray of light enters from a rarer medium and denser medium, it will bend. फिर से देख लेते हैं, बना लेते हैं। It is entering from rarer medium to denser medium, मतलब रेयरर से डेंसर में जा रही है, इधर डेंसर है तो एक तरफ से इधर से इधर जा रही है, रेयरर से डेंसर में जा रही है, मतलब, मतलब एन बढ़ रहा है तो थीटा कम होगा, थीटा कम होगा मतलब आर कम होगा, आर कम होगा तो नॉर्मल की तरफ जाएगी, away normal toward normal toward normal. Sorted भाई, okay, everyone is super clean clear. अब एक और बात बता देता हूं कि जो हमारा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, जो भी हमारा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, it is inversely proportional to lambda, it is inversely proportional to lambda, मतलब जितना ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा लैम्डा उतना कम होगा, ठीक। तो स्पीड ऑफ लाइट चेंज क्यों हो रही है? जब भी हम बात करते हैं speed of light is equal to F into lambda लिखते हैं। तो जब भी हम किसी मीडियम में जा रहे हैं, जब भी हम किसी मीडियम में जा रहे हैं तो ये स्पीड ऑफ लाइट चेंज क्यों हो जा रही है? क्योंकि फ्रीक्वेंसी तो चेंज नहीं होती, किसी भी चीज की फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होगी। पहले भी मैंने बताया था फ्रीक्वेंसी इट्स लाइक डीएनए. एक लाइट है उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो उसका डीएनए होती है, वो सोर्स पर डिपेंड करती है, वो चेंज नहीं हो सकती। तो भैया जब भी सी डैश, जब भी कोई लाइट की फ्रीक्वेंसी कुछ एफ है तो वो तो चेंज नहीं होगी, तो लैम्डा चेंज होता है because lambda depends on refractive index. जितना ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उतना कम लैम्डा, उतनी कम स्पीड ऑफ लाइट। अब हमने क्या ये बात पढ़ रखी है कि sine I one N one is equal to sine N two sine R two.
ठीक है, या फिर sine I is equals to sine R, कोई दिक्कत परेशानी समस्या नहीं है। अगर मैं यहां पर बोलूं sine I upon sine R is equals to N two upon N one is equals to N two upon N one, sine I upon sine R, N two upon N one, is it super clean clear sorted? अब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का उल्टा कौन चलता है? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का उल्टा कौन चलता है? कौन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के उल्टे प्रोपोर्शनल है? लैम्डा। तो हम बोलेंगे lambda one upon lambda two, C one upon C two, क्योंकि लैम्डा के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है लाइट। तो लैम्डा कम होगा तो लाइट कम होगी, स्पीड, स्पीड ऑफ लाइट कम होगी, ठीक। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ेगा तो लैम्डा कम होगा। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के उल्टे में चल रहा है लैम्डा और उल-, उल्टे में ही चल रही है स्पीड ऑफ लाइट। ये पूरा की पूरा फॉर्मूला है स्नेल्स लॉ का, पूरा की पूरा फॉर्मूला ये है। अगर ये पता है तो सब पता है, बस यही चीज आपको पता होनी चाहिए। Time taken to cross a four M M window glass of refractive index इतना विल बी, कितना टाइम लगेगा फोर एम एम के रिफ-, अ, एक ग्लास को पार करने में। अच्छा ठीक है, चलो देखते हैं। सवाल ये होगा time is equals to distance upon speed. Distance is four M M, that is four into ten to the power minus three, ठीक, ओके। अब यहां पर speed of light, speed of light कितनी होगी? Three into ten to the power eight पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है इसका, तो यहां लिख देंगे वन पॉइंट फाइव, इससे जाएगा टू, टू से ये जाएगा फोर, सॉरी टू से ये जाएगा टू से फोर चला जाएगा टू टाइम्स, तो हमारा आंसर आएगा two into ten to the power minus three, और ये ऊपर आएगा तो that will be minus eleven second. बेटा कोई पापी अगर इसमें ये करके आ गया ना, इमेजिन करो, तुम खुद इमेजिन करो कितनी ब्लंडर मिस्टेक करके आएगा वो पापी। ओके सॉर्टेड है भाई, मैं उम्मीद कर रहा हूं हर चीज यहां तक सॉर्टेड है। क्या चीज पे डिपेंड करता है Refraction, जल्दी से बता दो। जो भी हमारा Refraction होता है वो किस किस चीज पे डिपेंड करता है? It depends on again surface, shape of surface. ये किस किस चीज पे डिपेंड करता है? शेप ऑफ सरफेस पे। कौन कौन से शेप पे भाई, जरा समझना, सोचना, बताना। शेप ऑफ सरफेस कौन कौन सा शेप? एक तो प्लेन सरफेस होती है और एक होती है कर्व्ड सरफेस, ठीक है। तो प्लेन सरफेस में दो तरह की प्लेन सरफेस होती है। एक तो सिंपल प्लेन है जो अपन ने पढ़ ली कि प्लेन से ऐसे करके ऐसे नॉर्मल Refraction हो रहा है अपना, वो प्लेन। दूसरा, दूसरा होता है Prism, दूसरा होता है Prism. Prism में भी प्लेन सरफेसेस होती हैं, वो प्लेन सरफेस। कर्व्ड सरफेस में कौन कौन सी होती है? एक तो सिंपल कर्व्ड ही होती है, ऐसे करके कर्व्ड सरफेस होती है भैया। कोई भी मटका है कांच का, उस कांच के मटके के अंदर देख रहे हैं तो that will be a curved surface, बड़ी कर्व्ड सरफेस है, ठीक। अब यहाँ पर देखो मटका पानी से भरा हुआ है, किसी भी चीज से भरा हुआ है, कांच का गोला है, पेपर वेट आपने देखा कांच वाला, उसके अंदर ऐसे देख रहे हैं, ठीक। तो ये कर्व्ड सरफेस में कर्व्ड सरफेस प्रॉपर एक कर्व्ड सरफेस है, अपन पढ़ेंगे। और एक है लेंस, ठीक, तो दो तरह की कर्व सरफेस होती है, ये दो अपना अलग-अलग रिफ्लेक्शन बनाती, Refraction बनाती है, और दो प्लेन सरफेस होती है वो अपना अलग-अलग Refraction बनाती है। सॉर्टेड है। ठीक, हमने हर तरह की बात कर ली। लेटरल शिफ्ट क्या होता है, इसका फॉर्मूला ऑल्दो रिमूव हो चुका है हमारे सिलेबस से, पर मैं आपको बता दूं लेटरल शिफ्ट होता क्या है। तो यहां पर से जब एक ऐसे लाइट आती है तो क्या वो लाइट रिफ्रैक्ट हो जाएगी टुवर्ड नॉर्मल, क्योंकि हम एक ऐसी स्लैब में चले गए, मतलब एक कांच का टुकड़ा है, चौखुट कांच का साबुन समझ लो, कांच का साबुन है, ये ऐसे रखा हुआ है, तो यहां से राइट आई, कांच का साबुन मतलब इधर एन वन था, इधर एन टू है, तो obviously N two is greater than N one, तो यहां से यहां तक जाने में एन बढ़ा तो थीटा कम हो गया, तो ये आई था, ये थोड़ा कम हो गया, आर हो गया। अब हम वापस एन टू से एन वन जा रहे हैं, तो हम वापस एन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को कम कर रहे हैं तो थीटा को बढ़ाएंगे, तो वापस क्या होगा, थीटा बढ़ जाएगा। जरा ध्यान से समझना, वापस क्या होगा, थीटा बढ़ जाएगा। वापस क्या होगा, इस जगह पर थीटा बढ़ जाएगा और इसे हम वापस आई लिख देंगे। पर इस पूरी प्रोसेस में हुआ क्या, हुआ ये कि लाइट ऐसे जा रही थी, लाइट ऐसे जा रही थी, पर लाइट अब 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 बेचारी लाइट ऐसे जा रही है। ठीक, तो लाइट पहले ऐसे जा रही थी, अब बेचारी लाइट ऐसे जा रही है, तो इसमें एक शिफ्ट हो गया, ऐसे रास्ता बदल लिया उसने। वो नहीं होता गाड़ी का ऐसे करके ऐसे ले लो, यार एक काम कर ऐसे करके ऐसे ले ले, ऐसे करके ऐसे ले ले, that is what lateral shift. तो यहाँ पे क्या आ गई, लेटरल शिफ्ट। समझ गए बहुत अच्छे से। ऐसे जा रही थी पर एक स्लैब की वजह से इसके पास लेटरल शिफ्ट आ गई। I hope सबको समझ में आया होगा। अब अपन यार एक बहुत इंपॉर्टेंट सा कॉन्सेप्ट है, इसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं और समझ ही लेते हैं, इस चीज को दिल में उतार लेते हैं कि क्या होता है Total internal reflection, क्योंकि यार काफी पॉपुलर और काफी खतरनाक कॉन्सेप्ट है समझने के लिए Total internal reflection. देखो क्या होता है। अब देखो समझो कि समस्या Total internal reflection वाली शुरू कैसे होती है। तो शुरू ऐसे होती है कि अगर एक सरफेस है, है ना, इसके नीचे पानी भरा होगा, तो हमारे पास इस सरफेस के नीचे यहां पर इस तरह से कुछ पानी वानी ऐसे भरा होगा। ओके, सॉर्टेड है। तो यहां पे जब पानी भरा होगा तो इस सरफेस के पास, अरे भाई ये क्या आ गया, हाँ, अरे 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 अरे, हाँ, तो इस सरफेस के पास जब पानी भरा होगा तो यहां पर से रे आएगी। हमने बोला ऐसे रे आ रही है, ठीक। तो जो रे इस तरफ से आ रही है, ये वाली रे हमेशा जितना इसका एंगल है उससे ज्यादा दूर जाएगी। ये रे जो भी आ रही है, जितना इसका एंगल है उससे ज्यादा इस तरफ दूर जाएगी। तुम खुद समझो कि ऐसे जाएगी, ठीक।
तो अगर ये आई है और ये आर है, तो मैंने अगर इससे बोला कि मैं तुझे थोड़ा सा खसकाता हूं, तो ये बोलेगा मैं तो ज्यादा खसकूंगा। हमने बोला ठीक है थोड़ा इसको और खसका दो, ये बोला मैं ज्यादा खसकूंगा। समझ रहे हो क्या बेटा क्या हो रहा है यहाँ पे? तो जितनी बार भी, जितनी बार भी मैं इस रे को मूव करने की कोशिश कर रहा हूं, समझना इस बात को, जितनी बार भी मैं इस रे को मूव करने की कोशिश कर रहा हूं, ये वाली रे उचक के अपने आप मूव हो रही है, ज्यादा ज्यादा मूव हो रही है। तो तुम खुद देखोगे कि थोड़ी देर बाद, थोड़ी देर बाद यहां पर क्या हो जाएगा, थोड़ी देर बाद यहां पर क्या हो जाएगा, जैसे ये रे है, तो जैसे ही ये वाली रे, जैसे ही ये वाली जो रे है, ये रे यहां पर हमने इसका एंगल और बढ़ा दिया, तो थोड़ी देर बाद क्या होगा कि ये इधर चिपक जाएगी। मैं सोचूंगा इससे बोला कि बढ़ा तो ये और ज्यादा बढ़ेगी, मैंने बोला इसको और बढ़ा तो ये और ज्यादा बढ़ेगी, मैंने इसको बोला और बढ़ा ये और ज्यादा बढ़ेगी। एक समय के बाद ऐसा टाइम आएगा जब आई इतना हो जाएगा कि रे यहीं चिपक गई। अब आई उससे पूछेगा हाँ अब बढ़ ले, अब और बढ़ के बता दे, हाँ बढ़ेगी, तेज बढ़ेगी। वहां नीचे जो आई है ये थोड़ा सा बढ़ रहा था तो ये दो कदम चल रही थी, ये एक कदम चल रही थी, दो कदम, ये आगे चलना चाह रही थी, तो आई इतना बढ़ गया, अब ये यहाँ चिपक गई। अब ना, अब ये बोल रही है आई से, आई नीचे से बोल रहा है कि हाँ, हाँ अब बढ़ के बता, अब बढ़ के बता, तेज चलेगी ना, राजाओं में आई बोलते हैं आई, समझ रहे हो? तो ये इसको चमका रहा है, वो 90 डिग्री पे आ गया, ठीक है। अब आई ने बोला, अब आई ने बोला देख मैं वापस बढ़ रहा हूं, तू बढ़ के बताएगी क्या? तो आई जैसे ही थोड़ा सा बढ़ा, आई जैसे ही थोड़ा सा बढ़ा, उस रे को गुस्सा आ गया। ध्यान से समझना भाई, आई जैसे ही थोड़ा सा बढ़ा, ये आई जिस रे को चमका रहा था ऊपर, हाँ बता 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 ऐसा करके, उस रे को अब गुस्सा आ गया बेटा, समझे? आई जैसे ही थोड़ा सा बढ़ा, अब उस रे को गुस्सा आ गया। आई उसको बोल रहा था, ये आई वाला जो है, आई उसको बोल रहा था हाँ हाँ 90 डिग्री हो गई ना, अब तो नहीं कहीं नहीं जा सकती, देख मैं बढ़ रहा हूँ, अभी भी बढ़ रहा हूँ, देख अब आई इधर आ जाएगा, थोड़ा सा अपने आप को और बढ़ाएगा, थोड़ा सा अपने आप को और बढ़ाएगा, जैसे ही आई अपना को अपने आप को हल्का सा और बढ़ाएगा, उस रे को डराने के लिए रे उतर के नीचे आ जाएगी। अच्छा क्या बोल रहा है बता तो जरा, ये रे उतर के नीचे आ गई, ये जो रे ऊपर घूम रही थी ये उतर के नीचे आ गई आई के पास कि हाँ हाँ बता क्या बोल रहा था, ज्यादा बोल रहा है, है, है? तो रे उतर के इस आई के पास आ गई है। ये रे यहां पर आई था, यहां पर भी आई हो गया। ये चीज ऐसे हो गई कि टोटल अंदर के अंदर ही जा रही है, Refraction नहीं हो रहा। तो ये रे पहले अंदर में थोड़ा सा इसको बढ़ाते थे ज्यादा बढ़ती थी, इसको थोड़ा बढ़ाते थे ज्यादा बढ़ती थी, एक एंगल ऐसा आया जिसमें ये पूरा इससे चिपक गई। This I is known as critical angle. ये वाला एंगल है, इसे बोलते हैं क्रिटिकल एंगल। कौन सा एंगल भाई? क्रिटिकल एंगल, कि यहां पर आई चुप नहीं बैठा, क्रिटिकल एंगल मतलब ये ऐसी क्रिटिकल सिचुएशन हो गई कि अब अगर आई चुप नहीं बैठा तो रे उतर के नीचे आ जाएगी, अच्छा बताती हूँ। तो जैसे ही आई ने कुछ और बोला, रे उतर के नीचे आ गई, अच्छा बताती हूँ। आ अब आई से आई की ही भाषा में बात कर रही, आई और आई बराबर होगा। यहां पर हो रहा है Total internal reflection. क्या बात समझ गए भाई, जल्दी बता दो, क्या बहुत अच्छे से समझ में आ गया Total internal reflection कि भैया जैसे जैसे, और ये हमेशा तभी होगा जब रेयरर डेंसर से रेयरर में जा रहे हैं, क्योंकि तभी तो ऐसा होगा कि ये आर आगे आगे चलेगा। जब भी इधर से इधर जा रहे हैं तो आर हमेशा आगे चलेगा, उधर से इधर आ रहे हैं तो आर तो छोटा हो जाएगा, तब तो खेल बनेगा नहीं, तो इधर से उधर जा रहे हैं तभी होगा। तो Total internal reflection में दो चीज काम की है, एक तो क्रिटिकल एंगल और एक टीआईआर। ठीक, अब देखते हैं क्रिटिकल एंगल क्या होता है। तो ध्यान से देखो भैया क्रिटिकल एंगल क्या होगा। तो अगर सपोज ये वाला रिफ्रैक्टिव इंडेक्स n है और बाहर वाला 1 है, तो हम लिखेंगे n sin C is equals to n sin C is equals to 1 into sin 90। N sin C is equals to 1 into sin 90, that is sin C is equals to 1 upon n. Sin C is equals to 1 upon n. Sin C is equals to 1 upon n. I hope आपको समझ में आ रहा होगा। ओके, क्लीन क्लियर सॉर्टेड भाई, ठीक है। क्रिटिकल एंगल कौन सा पॉइंट होता है? क्रिटिकल एंगल वो पॉइंट होता है, क्रिटिकल एंगल वो पॉइंट होता है जिस पॉइंट पर एंगल ऑफ Refraction 90 डिग्री हो जाता है। मतलब आप थोड़ा सा भी एंगल ऑफ इंसिडेंस को बढ़ाया तो टीआईआर हो जाएगा, मतलब सारी की सारी रे अंदर के अंदर रिफ्लेक्ट हो जाएंगी। क्या बात समझ में आ गई? इस चीज को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं, ध्यान से देखिएगा। हाँ तो देखो भाई, हमारे पास जैसे इस तरह का कोई ओशियन के अंदर का व्यू होता है जिसमें डाइवर क्या कर गए, ओशियन के अंदर कूद के अंदर चले गए। अब अंदर से जब तुम भी देखोगे ना नीचे ऊपर, मतलब जैसे जब भी ये नीचे वाला कैमरे से नीचे को ऊपर का सीन दिखाते हैं, वो सीन कैसा दिखता है भाई? वो सीन ऐसा दिखता है कि ये सिर्फ एक गोले में लाइट आ रही है, इसके बाहर मतलब इसके इस तरफ अंधेरा होता जाता है, ठीक है। मतलब लाइट अंदर सिर्फ एक गोले में से आती है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा क्यों होता है? देखो मैं समझा रहा हूँ, ये गोले वाला जो सीन है ना, ये समझा रहा हूं तुम्हें। यहां पर देखना, समझना इस बात को कि यहां पर सपोज इस तरह से मेरे पास इस तरह से गोला बन रहा है, ओके, इस तरह से मेरे पास एक गोला बन रहा है, इतनी जगह से लाइट बाहर जा सकती है और अंदर आ सकती है, जिधर से बाहर जाएगी उधर से अंदर भी आ सकती है। पर इस गोले के इस तरफ जो भी लाइट यहां से जाएगी वो हमेशा इधर ही मुड़ जाएगी। मतलब अंदर मैंने बल्ब जला दिया और जैसे समुद्र, जैसे ये, ये इसके अंदर मैंने बल्ब जला दिया, समुद्र बहुत बड़ा, मैं ऊपर जाके देख रहा हूं, तो मुझे अंदर वो बल्ब भले चारों तरफ उजाला दे रहा हो, मुझे सिर्फ एक गोला दिखेगा। क्यों एक गोला दिखेगा? क्योंकि भैया अंदर ये जो बल्ब है, ये बल्ब की कुछ ही लाइट इस गोले से बाहर आ रही है, बाकी कुछ एंगल पे जब ये एंगल क्रिटिकल एंगल से ज्यादा हो गया है, ये एंगल जब क्रिटिकल एंगल से ज्यादा हो गया तब लाइट अंदर ही रिफ्लेक्ट हो जा रही है। This is known as total internal reflection. अंदर के अंदर ही लाइट का रिफ्लेक्ट हो जाना, समझ गए, क्लियर है? Total internal reflection ये आपने यहां भी देखा होगा और बहुत सारी जगह पर Total internal reflection देखा जाता है। जैसे हमेशा पहली इसकी कंडीशन क्या है, इसकी कंडीशन ये है, कंडीशन Total internal reflection की कंडीशन कि पहली बात तो डेंसर टू रेयरर जाना चाहिए तभी होगा। दूसरी बात कि भैया इसका angle of incidence must be greater than critical angle. दो कंडीशन है बस, दो कंडीशन, ये दो कंडीशन जिसने सेटिस्फाई कर दी उसका टीआईआर हो गया। अब देखो फाइंड द मैक्सिमम एंगल, तुम्हें बताना भैया maximum angle that can that can be made in glass medium if the if the light ray is refracted from the glass to vacuum. तो भैया एक ग्लास है, यहां पर एक इस तरह से ग्लास है, अब ग्लास के अंदर से लाइट रिफ्रैक्ट होकर के जा रही है, ठीक, ग्लास है, यहां से लाइट गई और रिफ्रैक्ट होकर के बाहर गई है, ठीक। तो मैक्सिमम एंगल कब बन सकता है, मैक्सिमम एंगल ऑफ इंसिडेंस पूछा भैया यहाँ पर, तो maximum angle that can be made in glass if a ray is refracted from इतना टू इतना, तो कितना एंगल मैक्सिमम बना सकते हैं इंसिडेंस, वो आई होगा, वो उसे बोलेंगे क्रिटिकल एंगल, ठीक है। तो इसे लिखेंगे sine C is equals to one upon N, sorted है, यही तो फॉर्मूला क्रिटिकल एंगल का, sine C is equals to one upon N, that is बाहर वाले मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अपॉन अंदर वाले मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, सॉर्टेड है। बाहर वाले मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो गया वन, अंदर वाले का हो गया थ्री बाय टू क्योंकि डेढ़ है, इसे लिख देंगे टू अपॉन थ्री, तो sine inverse two by three, sorted है, sine inverse two by three. भैया फड़फड़ा तो नहीं रहा, कोई भी प्राणी फड़फड़ा तो नहीं रहा। Angle of refraction in a medium, यह है incident from vacuum making an angle twice the angle of critical angle. अब यहां पर देखिए, find the angle of refraction in a medium refractive index mu if light is incident in vacuum, light is incident in vacuum making the angle twice the critical angle. ठीक, पहली तो बात क्रिटिकल एंगल पता करो, सबसे पहली बात क्रिटिकल एंगल पता करो, तो sine C is equals to one by mu है ना, वन बाय म्यू, म्यू की वैल्यू कितनी दे रखी है, एन की वैल्यू कितनी दे रखी है बेटा, ये यू और एन एक ही है ना, फड़फड़ाना नहीं, मैंने पहले ही बताया था यू और एन एक ही है, कोई यू लिखता है कोई एन लिखता है, ठीक। तो यहाँ पर एन लिखा है, यहाँ पर यू है, एक ही बात है, यहाँ पर लिख देंगे वन बाय टू, तो सी की वैल्यू आ गई थर्टी डिग्री, तो इसका ट्वाइस टू सी कितना आ जाएगा सिक्सटी डिग्री। बड़ा समझ में आया, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस किसी चीज का सिक्सटी डिग्री आ गया।
क्या बहुत ही अच्छे से तुम्हें क्लियर हो गया ये वाली बात? ठीक, तो अब तुमसे पूछ लिया find the angle of refraction. Refraction पता करना है, एंगल ऑफ Refraction पता करना है हमें। एंगल ऑफ इंसिडेंस तो पता ही, अब हम लिखेंगे sine I is equals to N sine R. Sine I is equals to N sine R, sine I is going to be equals to sine 60। Okay, sine 60, N is N दे रखा है जो कि 2 है, और साइन आर, साइन आर कितना होगा यही तो पता करना है। Sine 60 is root three by two is equals to two into sine R. तो साइन आर किसके बराबर होगा, ये होगा root three by four. Everyone is super duper clear. Sine R is equals to root three by four, sine R is equals to root three by four. पहला वाला आंसर सही है, ठीक, क्लियर है। ये कहां कहां दिखता है, जैसे अपन सड़कों में गर्मी में जाते हैं, मूवी के सीन में स्पेशली दिखाते हैं, भैया फास्ट एंड फ्यूरियस के अंदर गाड़ी जा रही है, सड़-, समुद्र पे ये वाली चीज दिखती है। थोड़ी सी ब्राइटनेस कम कर लेता हूँ, नहीं, इसकी ब्राइटनेस कम करने से कुछ नहीं होगा। यहाँ पर समुद्र, अ, सड़क पे ऐसे दिख रहा है, पानी दिख रहा है, मिराज, लोगों को रेगिस्तान में दिखता भाई मिराज, है ना, लोगों को रेगिस्तान में पानी गिर-, गिरता हुआ दिखता है, मृग तृष्णा जिसे बोलते हैं। डायमंड के अंदर टी आई आर दिखता है आपको, डायमंड के अंदर रिफ्लेक्शंस होते हैं। Prism के अंदर भैया Prism चमकती है, जो भी चीज ग्लिटर करती है that is due to T I R. Optical fibre जो आपके घर में मोस्ट प्रोबेबली नेट अगर चल रहा होगा तो फाइबर से चल रहा होगा, अगर चल रहा होगा तो, अ, फाइबर से, अ, चल रहा होगा तो वो उसमें ऑप्टिकल फाइबर यूज होते हैं। ऑप्टिकल फाइबर बहुत जगह यूज होते हैं, मेडिकल में, कम्युनिकेशन में, इन डिफेंस पर्पसेस। तो ये सारी चीजें आप पढ़ सकते हो डिटेल में अगर आपको शौक है तो। इंडस्ट्रीज में बहुत जगह यूज होता है, ब्रॉडकास्टिंग तो ऑब्वियसली यूज होता ही है, ठीक है। डेकोरेशन वगैरह के लिए भी ऑप्टिकल फाइबर का जम के यूज किया जाता है, ठीक। तो ये हमारा पहला वाला पार्ट था जो हमने कंप्लीट कर लिया। इसमें अब हम बात करेंगे दूसरे पार्ट की, जिसमें हम बात करेंगे रिफ्लेक्शन कहां से, कर्व्ड सरफेस से। तो कर्व्ड सरफेस सबसे पहले समझेंगे what is curved surface. Curved surface क्या होती है, तो ऐसा समझो कोई भी एक ऐसी सरफेस, जैसे ये एक बॉटल है, इसके अंदर पानी भरा हुआ है, तो ये कर्व्ड सरफेस है ना। अब इसके अंदर से लाइट बेंड हो रही है, जब भी लाइट जा रही है इसके अंदर, ऐसा नहीं हो रहा कि रिफ्लेक्ट होके वापस आ रही है, लाइट जब इसके अंदर जा रही है तो वो बेंड होके इधर उधर इधर उधर कहीं निकल रही है, that is known as refraction. Light इसके अंदर गई, इधर बेंड हो गई, Refraction. तो ये किस चीज से Refraction हुआ, इसका कर्व्ड सरफेस हुआ है, कोई लेंस थोड़ी है, ये कोई मिरर थोड़ी है, तो कर्व्ड सरफेस है। ऐसे ही समझ लो एक बलून है, ठीक है, पूरा एकदम मस्त बलून, उसके अंदर पानी भरा हुआ है, तो that will be exactly the curved surface. क्योंकि जब भी हम कर्व्ड सरफेस यहाँ पे मान रहे हैं, हम कौन सी सरफेस मान रहे हैं भैया, स्फेरिकल सरफेस मान रहे हैं, ठीक, क्लियर है। तो जब भी हम कर्व्ड सरफेस मान रहे हैं, इस तरह की कोई सरफेस मान रहे हैं, इसका डेरिवेशन वगैरह हम कुछ भी नहीं देखेंगे, हमें सिर्फ पता होना चाहिए कर्व्ड सरफेस कैसी होती है, किस तरह से काम करती है। तो यहाँ पे इमेजिन कर लो भैया, ये हमारे पास कर्व्ड सरफेस है, ठीक, इमेजिन कर लो हमारे पास यहाँ पर कौन है, कर्व्ड सरफेस है, ये है सरफेस, और यहां पर होगी कर्व्ड सरफेस, ठीक, यहां पर होगी curved surface. Everyone is super clear, ये कर्व्ड सरफेस है। अब इस कर्व्ड सरफेस में क्या होगा, इस कर्व्ड सरफेस के सामने यहां पर एक ऑब्जेक्ट रखा जाएगा, ठीक है, तो इसे बोल देंगे यू। चीकू भैया इसमें डायरेक्शन कैसे होगी, बिल्कुल सेम डायरेक्शन, अगर लाइट इधर से आ रही है तो आप ड्रॉ कर लोगे इसको ऐसे ही, बिल्कुल सेम जैसा मैंने बताया था पहले, ऐसे। अगर लाइट इधर से आ रही है तो इसको पॉजिटिव, लाइट उधर से आ रही है, इसमें तो दोनों तरफ से आ सकती है ना, इधर भी बैठ सकता है। अरे लाइट इधर रख दी तो उधर से आएगी ना, ऑब्जेक्ट इधर रख दिया तो इधर से आएगी लाइट, तो भैया उधर रख दिया तो इसको पॉजिटिव ले लोगे, इधर रख दिया तो इसको पॉजिटिव ले लोगे, सॉर्टेड। तो ये हमारा रखा हुआ है यू, यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ये डिस्टेंस है यू, ठीक। इसकी रेडियस, इसकी रेडियस देखना जरा ध्यान से, यहां से मेजर करेंगे तो इधर तक मेजर करेंगे, इसकी रेडियस यहां तक, ठीक, सेंटर होगा इसका, तो ये इसकी रेडियस होगी, क्लियर। तो रेडियस पॉजिटिव है, ऑब्जेक्ट यू नेगेटिव है, यू नेगेटिव है, आर पॉजिटिव है। हमें अभी नेगेटिव पॉजिटिव से मतलब नहीं, हम सीधा सीधा इसका फॉर्मूला लिखते हैं। हम फॉर्मूला लिखते हैं कि ऑब्जेक्ट अभी, ऑब्जेक्ट अभी किस ऑब्जेक्ट जैसे ऐसे है तो ऑब्जेक्ट के लिए रेज ड्रॉ करूंगा तो यहां से रे गई और रे रिफ्रेक्ट होके इधर कहीं जा रही है, समझ गए, यहां से रे गई, रे रिफ्रेक्ट होके फिर इधर जा रही है। तो इंसिडेंट रेज किस मीडियम में, ठीक, तो हम लिखेंगे, ध्यान से देखना, हम लिखेंगे ये वाला रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन है, ये वाला रिफ्रैक्टिव इंडेक्स टू है, हम लिखेंगे इंसिडेंट रेज किस मीडियम में है, तो ये देखो यहां से इंसिडेंट हुई है, ये है एन वन में, तो हम लिखेंगे एन वन अपॉन यू। इसके बाद जब रिफ्रैक्ट हो गई तो किस मीडियम में, एन टू में, तो हम लिखेंगे एन टू अपॉन वी, ठीक। तो इंसिडेंट रे, इंसिडेंट रे जिस मीडियम में है, भैया ध्यान से समझ लीजिए, इंसिडेंट रे यहां पर जो है, इंसिडेंट रेज जिस मीडियम में है उसे हम लिख देंगे यू, और रिफ्रैक्टेड रेज जिस मीडियम में है उसे हम लिख देंगे वी, वी के ऊपर वाला मीडियम, सॉर्टेड, वी के ऊपर वाला मीडियम, मतलब यू के, यू नहीं, यू के ऊपर वाला मीडियम और वी के ऊपर वाला मीडियम, या बीच में आएगा माइनस, ऊपर लिखेंगे N two minus N one, very simple, N two minus N one upon में लिख देंगे R, that's it, N two minus N one upon R. बेटा समझ में आ गया क्या? बहुत अच्छे से क्लियर है क्या? सारी की सारी बात क्लियर है? ये रेयरर मीडियम होता है, वो डेंसर मीडियम होता है, rarer to denser, denser to rarer, ये सारी की सारी बातें तुम्हें क्लियर होनी चाहिए। चीकू भैया इस सवाल को सॉल्व करके बता दो, हम मान जाएंगे, हम बस मान जाएंगे। अब यहां देखो, यह सेम टू सेम सवाल है, यहां पर हमारे पास कितना दे रखा है, u is equal to thirty दे रखा है, हमारे पास u is equal to thirty यहां पर दे रखा है, और इस जगह पर अगर मैं देखूं तो यहां से सेंटर तक इसका r दे रखा है ऐसे, तो r उधर है और u इधर है, बेटा समझ गए? आर उधर है, यू इधर है। अब यहां पर से अगर मैं पॉजिटिव नेगेटिव वाली लाइन बनाऊं तो पॉजिटिव नेगेटिव वाली लाइन ये होगी, ठीक। तो अब क्या होगा, अब मैंने बोला कि यहां से रे ऐसे जाएगी, इधर से इधर जाएगी, ठीक। इंसिडेंट रेज किस मीडियम में है, इसमें। रिफ्रैक्टेड रेज किस मीडियम में, इसमें। अब अपन लिखेंगे अच्छे से, सबसे पहले फॉर्मूला लिख लेंगे, ध्यान से देखो भैया। सबसे पहले क्या करेंगे, फॉर्मूला लिख लेंगे। Formula is going to be, formula is going to be N two upon V minus N one upon U is equals to N two minus N one upon R, ठीक है। N two upon V minus N one upon U is equals to N two minus N one upon R. अब ध्यान से देखो बेटा, एन, एन टू कितना है, N two, N two V के ऊपर लिखा है, मतलब रिफ्रैक्ट, वी मतलब रिफ्रैक्टेड रे, तो वी, वी, वी ये किस मीडियम में, रिफ्रैक्टेड रेस किस मीडियम में, 1.5, तो एन टू की वैल्यू लिख देंगे 1.5, वी तो पता करना है, माइनस एन वन की वैल्यू लिखेंगे, ध्यान से देखना, एन वन की वैल्यू लिखेंगे 1, क्योंकि वैक्यूम में कुछ नहीं दिया मतलब 1 है, एन वन की वैल्यू 1, यू, यू की वैल्यू 30, पर ये इधर मेजर हो रही है तो माइनस थर्टी। बेटा समझ गए, ये इधर है पॉजिटिव डायरेक्शन, भैया पॉजिटिव डायरेक्शन इधर है ना, पॉजिटिव डायरेक्शन इधर है ना, पर यू इधर आ रहा है, तो भैया जब यू इधर आ रहा है तो हम लिखेंगे भैया इसको माइनस थर्टी। हर एक प्राणी क्लियर क्लीन सॉर्टेड है। अब मुझे बता दो इसी चीज को अगर मैंने 1.5 माइनस 1 अपॉन आर लिख दिया, आर कैसा लिखूंगा, positive, that will be plus ten. इधर से इधर तक आर लिखा तो आर कैसा लिख दिया, positive, that will be plus ten. अब हम लिखेंगे यहाँ पर सिंपल सिंपल सी बात, three by two minus plus one by thirty is equals to one by twenty. क्या ये बात बहुत अच्छे से क्लियर है? और ये one by three by two के साथ वी भी है बेटा, 1.5 को थ्री बाई टू लिख दिया है, फड़फड़ाना मत, माइनस माइनस को प्लस कर दिया है। इस, इस, इसको 1.5 में से 1 माइनस करा तो क्या बचा बेटा, 1.5 में से 1 माइनस करा तो क्या बचा, 1.5 में से 1 माइनस करा तो क्या बचा, आधा। आधे को यहाँ लिखा तो वन बाई ट्वेंटी हो गया, सॉर्टेड है यहाँ तक। अब हम क्या लिखेंगे, हम यहाँ पर से three by two V is equals to one upon twenty minus one upon thirty, यह आ जाएगा thirty minus twenty upon twenty into thirty. Clear है? ये चीज आ जाएगी three upon two V is equals to ten upon six hundred. खच खच, ओके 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 ओके। अब यहाँ देखो, के बाद अपन क्या करेंगे, इसको, इसको ऐसे लिखेंगे three upon two V is equals to one upon sixty. Yes, तो इसे लिख देंगे two V is equals to three into sixty. अब टू ने सिक्सटी को मार दिया थर्टी बार, तो ये आ जाएगा नाइन्टी, आंसर आ गया ए।
क्लियर है भैया? ओके, चलो, हर एक चीज यहाँ तक तुम्हें बहुत अच्छे से क्लियर होगी। अब आखिरी अगली चीज हम पढ़ते हैं इसी के बाद, लेंस। लेंस क्या होता है चीकू भैया? तो देखो यार, लेंस जो होता है ना, Refraction फ्रॉम लेंस की बात हम कर रहे हैं, तो लेंस कैसे होता है? जब भी हम दो कर्व्ड सरफेस को मिला देते हैं, टाड़ा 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 टाड़ा, इसी के लिए पैसे खर्च कर रहे थे, इसी मोमेंट के लिए, इसी क्षण के लिए मैंने पैसे खर्च करे थे। अब यहाँ पर देखो हमने दो कर्व्ड सरफेस को मिला दिया, जैसे एक कर्व्ड सरफेस ये वाली है, ठीक है, और अगर यहीं पर ऐसी एक और कर्व्ड सरफेस है, इन दो कर्व्ड सरफेस को अगर मैंने मिला दिया ऐसे, इन दो कर्व्ड सरफेस को मैं इसको दूसरे कलर की बना देता हूं ऐसे, अरे भाई हाँ, इसे मैं दूसरे कलर की बना देता हूं। सपोज इसे मैंने बोल दिया कि चलो भाई तथास्तु तुम ब्लू बन जाओ। अब इन दोनों को मैं ऐसे मिला दूंगा ऐसे करके, ठीक। तो जब मैंने दोनों के टुकड़े को लेकर के यहां जोड़ के ये वाला जो हिस्सा बनाया, that is known as lens. Okay, तो दो कर्व्ड सरफेस मिलकर के एक चीज क्या बनाती है, लेंस बनाती है। दुनिया में जगह जगह लेंस के उपयोग होते हैं, लेंस के यूज होते हैं। चीकू भैया लेंस का मुख्य काम क्या है? वैसे तो लेंस का मुख्य काम ऑप्टिक्स में होता है, जैसे हमारी आंखों के सामने ये जो लगे हुए हैं ये लेंस लगे हुए हैं। हर जगह हमारे आसपास जो भी चीज लगी हुई है जो ऐसे ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट के ऊपर लगी हुई, जैसे कैमरा हो गए, फोन के कैमरा हो गए, या फिर आप जगह जगह जाओगे आपके यहाँ पर जो <clears throat> आंखों के ऊपर लोग इस तरह से आ, क्या बोलते हैं उसको, कॉन्टेक्ट लेंस बोलते हैं, हाँ, तो वो कॉन्टेक्ट वाले भी जो हो गए वो वाले भी क्या होते हैं, लेंस होते हैं। तो तुम्हें काफी ज्यादा जगह लेंस ही लेंस मिलेंगे। इनफैक्ट गाड़ियों की लाइट पर भी आजकल लेंस आगे आने लग गए, टॉर्चेस के अंदर लेंस आने लग गए, जगह जगह लेंस आते हैं, ठीक है। तो बहुत जगह आपको लेंस मिलेगा। दो कर्व सरफेस को मिला देते हैं तो हमारे पास क्या बनता है, लेंस। टोटल छह तरह के लेंस होते हैं, टोटल छह। ये ये वाले दो हमारे मेन है, बाकी और भी होते हैं पर ये दो हमारे मेन है। ये दो मेन मतलब एक, दिस इज विच लेंस, जल्दी बताओ, दिस इज बाई बाईफोकल, ठीक है, बाईफोकल या फिर ऐसे अभी के लिए तुम मानो बाई कॉन्वेक्स लेंस, इसके दोनों के तरफ कॉन्वेक्स है, इधर भी इधर ऐसे भी ऐसे, दोनों तरफ क्या है, कॉन्वेक्स, ठीक है। तो this is biconvex lens, दोनों तरफ कॉन्वेक्स है, ठीक है। अगर मैं यहीं पे तुमसे ये बात बोलूं कि मेरे पास यहां एक ऐसा लेंस है जो इस शक्ल का है, मतलब इधर से भी केव, उधर से भी केव, इधर से भी मैं पूछूंगा कौन है तू, तो तेरे अंदर केव है, तो ये बोलेगा कौन केव, इधर से भी इधर से भी उधर जाऊंगा तो वो पूछे, मैं उससे पूछूंगा तो क्या तेरे अंदर केव है, तो वो बोलेगा कौन केव। तो क्या आपको दोनों बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई, केव केव वाली? तो ये बाई कॉनकेव बाई कॉन्वेक्स। अब यहां देखो, एक तरफ प्लेन एक तरफ कॉन्वेक्स, तो प्लेन कॉन्वेक्स, एक कॉनकेव एक कॉन्वेक्स, कॉनकेवो कॉन्वेक्स, सॉर्टेड है। अब यहां देखो, इधर बाई कॉनकेव, क्योंकि दोनों तरफ कॉनकेव है, इधर प्लेन इधर कॉनकेव तो प्लेनो कॉनकेव, इधर कॉन्वेक्स इधर कॉनकेव तो कॉन्वेक्स कॉनकेव, ये कॉन्वेक्सो कॉनकेव, सॉर्टेड। ये सारे कॉन्वेक्स कन्वर्जिंग लेंस है, ये सारे डाइवर्जिंग लेंस है। क्या होता है चीकू भैया कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग, अभी बताता हूँ, ठीक है, अभी रुक जाओ, अभी बताता हूँ। अब देखो ये, तो जब भी हमारे पास ये वाला लेंस होगा, ये वाला कौन सा लेंस है, कॉन्वेक्स, क्योंकि इसके दोनों तरफ कैसी सरफेस है, कॉन्वेक्स सरफेस है। अब जब भी इसके पैरेलल लाइट आएंगी, जब भी इसके पैरेलल लाइट आएगी, ठीक, जब भी इसके पैरेलल लाइट आएगी, ये सारी की सारी लाइट को इस तरह से बेंड करके यहां भेज देगा, सारी की सारी लाइट को बेंड करके यहां भेज देगा, मतलब सारी लाइट को इकट्ठा कर दे रहा है। जैसे मम्मी टाइप है थोड़ा सा कि सारी चीजें मिली, अच्छा काम करो, इकट्ठा करके समेट के रख देती हूँ। तो बेटा ये जो लेंस है, ये इसने क्या करा, सारी की सारी लाइंस, लाइंस को ऐसे लपेट के इस पॉइंट पर रख दिया, and this point is focus. क्योंकि हमने बात करी थी एक्सिस के पैरेलल जब भी लाइन आती है, एक्सिस के पैरेलल जब भी लाइन आती है, वो रिफ्लेक्ट होने के बाद किससे बात पास कर रही थी, वहां पे भी फोकस है, यहाँ पे रिफ्रैक्ट होने के बाद किससे पास करेंगी, फोकस से। क्या हर एक प्राणी क्लीन क्लियर सॉर्टेड हो गया? यहां पर लाइन रिफ्लेक्ट होने के बाद फोकस से पास कर रही है, और क्योंकि ये लाइन सब एक जगह इकट्ठी हो गई, इनकी चोटी बन गई, तो ये वाली लाइन कैसी होंगी, चोटी बन गई जी, कुछ भी बोल रहे हो। तो भैया ये जो लाइन होंगी ये वाला कैसी होंगी, ये क्या हो रहा है यहाँ पे, यहाँ हो रहा है कन्वर्ज, कन्वर्जन, ठीक है, तो ये हो रहा है कन्वर्ज, ठीक। तो क्या समझे, ये जो चीज हो रही है ये हो रही है converge. Everyone is super clean clear sorted. ये जो लाइंस हो गई ये क्या हो गई, कन्वर्ज हो गई। यप, यहां पे इस तरह से जो लाइन बनी हुई है, ये लाइन जब भी ऐसे हमने इस बाईफोकल वाले पे भेजा, लाइन गई और ऐसे होके इधर ऐसे गई, इधर गई, ऐसे गई, इधर गई, और यहां पर आकर के इन्होंने क्या बनाया, लाइन ऐसे गई, इधर गई, लाइन ऐसे गई, इधर गई, ये जो बना है दिस इज फोकस. बड़ा समझ गए? उसमें भी एक बार ऐसा होता था जब कॉन्वेक्स सरफेस होती थी, लाइन आती थी ऐसे चली जाती थी, तो यहाँ फोकस बनता था, पीछे फोकस बनता था, लाइन एक्चुअल में पास नहीं होती थी, पास होती हुई दिखती थी, तो इट वाज फोकस, ठीक है। कौन किस वाला लेंस था ये, कॉन्वेक्स, ये वाला कॉन्वेक्स मिरर था। अब यहां पर हमारे पास कॉनकेव, कॉनकेव जो लेंस है कॉन्वेक्स मिरर की तरह बिहेव कर रहा, कॉनकेव लेंस कॉन्वेक्स मिरर की तरह बिहेव करता कॉनकेव लेंस, ठीक है। अब कॉनकेव लेंस में क्या आ रहा है, बाई कॉनकेव लेंस में इधर से रे आई ऐसे चली गई, अब ये पास होते हुए कैसे दिख रही है यहाँ पे, तो this is a, this is a diverging, converging, diverging. तुम कौन हो, तुम सामान फैला देते हो, मम्मी आके <laughs> एक जगह इकट्ठा करके रख दूंगी। तो कॉन्वेक्स इज कन्वर्जिंग, ठीक है, और, और, और concave is diverging, concave lens is diverging. अब अपन समझ लेते हैं जरा इसके अंदर होता क्या है, है ना, क्योंकि इसके अंदर दो लेंस, दो सरफेसेस लगी होती है ना, ऐसे जुड़ती हैं, तो इसका एक रेडियस होता होगा, एक इसका रेडियस होता होगा, दोनों पास में आकर रेडियस रेडियस खेलते होंगे। अब यहाँ पे तुम समझो इस बात को कि हमारे पास, हमारे पास यहां पर एक सरफेस है, हर प्राणी देखेगा, हमारे पास यहां पर एक सरफेस है, इस सरफेस के अंदर, ठीक, इस सरफेस के अंदर दो सरफेसेस हैं, एक ये वाली, एक ये वाली, ठीक है। तो इस वाली, इस वाली का दोनों को मिला करके हम एक फोकल लेंथ बनाते हैं, ठीक है, आर वन और आर टू दोनों, ये वाला इसका कुछ आर वन रहता होगा, इस वाले का कुछ are to रहता होगा, इन दोनों का कुछ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रहता होगा। जो भी हम इन सारी चीजों को कंसिडर करके एक फोकल लेंथ बनाते हैं इन सबकी, ओके। अब वो जो फोकल लेंथ है इसके हिसाब से इधर एक सेंटर होता है, इधर एक सेंटर होता है, दोनों तरफ एक एक सेंटर होते हैं, इधर एक फोकस होता है, इधर एक फोकस होता है, क्योंकि दोनों तरफ एक जैसा एकदम सिमेट्रिक है, तो भाई इधर से जैसा उधर से भी वैसा। क्लियर, एकदम बहुत अच्छे से क्लियर है भाई। तो इस, इस, इसके जिस ऐसा जिस तरफ है, मतलब इस तरफ जैसा दिख रहा है एकदम इसके उस तरफ भी वैसा ही दिखेगा, एकदम सॉर्टेड क्लीन क्लियर वैसा दिखेगा। ओके, क्लियर है। तो यहां से यहां तक की डिस्टेंस को रेडियस बोलेंगे, ये वाली फोकल लेंथ होगी। यहां से यहां तक की डिस्टेंस को रेडियस बोलेंगे, ये वाली फोकल लेंथ होगी। सेम टू सेम चीज, ये बीच में क्या होगा, पोल होगा। एकदम बीच में कोई चीज होगी उसे हम क्या बोलेंगे, प्यारा प्यारा पोल। ये वाली चीज क्या होगी, पोल होगी। भैया पोल तो नहीं खुल गई तुम्हारी, ठीक। तो ये principal axis, lens, principal axis, pole, first focus, second focus, first centre, second centre. Depend करता है फर्स्ट कौन बन रहा है, सेकंड कौन बन रहा है, जिधर से लाइट आ रही है उसके हिसाब से। ओके, क्लियर, एकदम अच्छे से सॉर्टेड हो गया भाई यहाँ पे। अब देखो मैं तुम्हें बताता हूं इसका जो लेंस मेकर फॉर्मूला है वो कैसे काम करता है। तो यहां पर जो लेंस मेकर फॉर्मूला है, जैसे वहां पर हमने मिरर फॉर्मूला पढ़ा था, यहाँ पे लेंस मेकर फॉर्मूला, इसका भी डेरिवेशन है, पर हम वो डेरिवेशन में अभी नहीं जा रहे क्योंकि हमें डेरिवेशन नहीं करना, हमें सिंपल सिंपल समझ के आगे बढ़ना है। जो लेंस मेकर फॉर्मूला है उसके लिए हम देखेंगे कि भैया जब भी एक लेंस है, ये लेंस के अंदर क्या होता है, वन अपॉन, हम यहां पर लिखेंगे one upon V minus one upon U is equals to one upon F. तो हमने क्या करा, हमने लेंस मेकर फॉर्मूला के अंदर, मतलब जो जैसा मिरर फॉर्मूला था एग्जैक्ट वैसे ही दिख रहा है, बस माइनस की जगह क्या आ गया, प्लस आ गया। यहाँ बीच में पहले क्या हुआ करता था, प्लस हुआ करता था, यहाँ पर माइनस आ चुका है और कोई खास अंतर नहीं है। One upon V minus one upon U is equals to one upon F, that's it, बस इतना ही। तो यहाँ पर, यहाँ पर इस पूरे लेंस मेकर फॉर्मूला में फोकल लेंथ कैसे निकलेगी, तो हमने जब डेरिवेशन किया था इसका, तो focal length is going to be equals to कितनी आने वाली है, जरा ध्यान से देखना। फोकल लेंथ को हम यहाँ पर लिखते हैं इस वन अपॉन एफ में, फोकल लेंथ को लिखते हैं एन माइनस वन, या फिर ऐसे लिख दूं मैं N two upon N one minus one. अब एन टू क्या होगा चीकू भैया? बाहर वाला जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है that will be N two, अंदर वाला रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, सॉरी अंदर वाला इज गोइंग टू बी ये, this is N one, this is N two, ठीक है। तो अंदर वाला इज एन टू, बाहर वाला इज एन वन। तो N two upon N one minus one is equals to one upon R one. अब आर वन कौन सा होगा? जिसपे पहले रे गिर रही है, one upon R one minus one upon R two. बड़ा समझ गए चीकू भाई? ये क्या है इतना गंदा फॉर्मूला, छी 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 छी। अरे भाई <laughs> ज्यादा गंदा नहीं है, मैं समझा दूंगा, सब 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 समझ में आ जाएगा, फड़फड़ाना नहीं है, ठीक है। चलो यहाँ देखो, यही हमारे पास फॉर्मूला है। अब इस फॉर्मूले को कैसे देखते हैं? ये म्यू क्या है? म्यू वही है जो N two upon N one अपन लिख रहे थे, वही सेम चीज चल रही है, ठीक। अब जरा ध्यान से देखना, मेरे पास यहाँ पर दो सरफेस है। ये वाले सरफेस का सपोज रेडियस इसका दस है और इसका भी रेडियस दस है, दोनों का रेडियस दस दस है। इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो वन पॉइंट फाइव है, बाहर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन है। कुछ नहीं दिया होता तो भी वन मानते, ठीक है, मैंने वन लिख दिया कोई बात नहीं, पर अगर कुछ नहीं दिया होता तो भी तुम क्या मानते, वन है। अब अब हम क्या लिखेंगे, one upon F is equals to, आप लिखोगे वन पॉइंट फाइव अपॉन वन, मतलब अंदर वाला डिवाइड बाय बाहर वाला, तो बाहर वाला इज ऑब्वियसली वन आ गया, माइनस वन। अब यहां पर लिखेंगे वन अपॉन ये पहली वाली रेडियस। ध्यान से देखना, हम इधर से जा रहे हैं, उधर से ले लो, इधर से ले लो, जिधर से लेना इधर से ले लो। इधर से जब हम जा रहे हैं तो ये सरफेस कैसी हमें मिल रही है, तुम सोचो समझो और बताओ। हम जब इधर से गए तो हमें, हमने पूछा सरफेस तू कैसी है, इसने बोला भाई मैं तो वैक्स हूं। कौन वैक्स हूं, मैं क्या हूं, कॉन्वेक्स। क्या तुम्हें याद है के वन वैक्स पी, मतलब ये सरफेस कैसी है, जब हम जा रहे हैं तो ये हमें कॉन्वेक्स सरफेस मिल रही है, मतलब इसका रेडियस, इसका फोकल लेंथ क्या होगा, पॉजिटिव होगा। समझ में आया भाई? तो इसका रेडियस तुम क्या डालोगे, वन अपॉन टेन। इसका रेडियस तुमने क्या डाल दिया, वन अपॉन टेन। इसका रेडियस तुमने क्या डाल दिया, वन अपॉन टेन। सॉर्टेड। अब तुम इसके बाद गए इस सरफेस पे, इस सरफेस से पूछा तुमने कैसी हो, तो भैया उधर से आते तो वैक्स मिलती, पर तुम तो इधर अंदर से होके गए ना, तो यहां पर तुमने जाकर के बोला कैसी हो, तो ये तो बोली भैया मैं तो कॉनकेव हूं। <laughs> ये कैसी है, कॉनकेव। समझ में आया क्या, ये वाली सरफेस कैसी है इस तरफ से, केव, कॉनकेव, ठीक है, के वन, तो कॉनकेव है तो ये नेगेटिव आएगी, तो इसका हम माइनस आर को लिखेंगे माइनस वन बाय टेन। बेटा समझ गए, यही फॉर्मूला था, याद आया तुम्हें formula, one upon F is equals to mu two minus one, that is one upon ten minus one upon R one, one upon R one minus one upon R two. Everyone are you guys understanding this भैया? तो ये माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया। अब यहां पर one point five minus one, one point five minus one is one by two.
1.5 माइनस वन इज या three by two minus one is या 1.5 minus one is point five, point five is one by two. One by two को हम लिखेंगे one upon ten plus one upon ten, that is two upon ten, ठीक, okay. One upon F is equals to two into two upon ten, that is focal length इसकी आ गई टेन, ठीक। अब फोकल लेंथ चीकू भैया, फोकल लेंथ चीकू भैया इसकी कैसी आई है? चीकू भैया फोकल लेंथ इसकी कैसी आई है? पॉजिटिव आई है। पॉजिटिव मतलब it will behave as vex, convex lens, obviously क्योंकि कॉन्वेक्स लेंस ही है चीकू भैया वो, ठीक है। ज्यादा ज्यादा भावनाओं में नहीं बना। क्या आपको यहीं के यहीं एक सवाल सॉल्व करते आ गया भाई? तुरंत के तुरंत आपको एक सवाल समझ में आ गया। अब यहाँ पर फॉर्मूला देखो, one upon V minus one upon U is equal to one upon F, है ना। आगे बढ़ते हैं, दोनों ही फॉर्मूले आई थिंक आपको समझ में आ गए होंगे, लेंस मेकर फॉर्मूला वगैरह काफी अच्छे से क्लियर सॉर्टेड हो गया होगा, ठीक। साइन कन्वेंशन क्या होने वाला है? साइन कन्वेंशन एकदम सेम होने वाला है, जैसा वहां पर साइन कन्वेंशन था वैसा की वैसा साइन कन्वेंशन यहाँ पे होने वाला है। फड़फड़ाने की कोई भी बात नहीं है। मैं तुम्हारे सामने एक सवाल सॉल्व कर देता हूं। यहाँ एक लेंस रखा हुआ है, ठीक, ये एक लेंस रखा हुआ है, तुम्हारे सामने सवाल सॉल्व कर देते हैं। ये एक लेंस रखा हुआ है, ठीक है, लेंस की फोकल लेंथ है, ध्यान से देखना, लेंस की फोकल लेंथ है दस, कोई परेशानी नहीं, अभी जस्ट निकाला वही वाला लेंस है, इसकी फोकल लेंथ दस है। अब यहां पर इस जगह पर, इस जगह पर यहां पर किसी ने ऑब्जेक्ट रख दिया, ये डिस्टेंस है सपोज कुछ ट्वेंटी सेंटीमीटर, ये जो डिस्टेंस है लेंस से यहां तक ट्वेंटी सेंटीमीटर है, ये ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो तुम क्या करोगे, तुम इस तरह से ऐसे ऐसे रे बना लोगे, मतलब जो भी इस डायरेक्शन में होगा वो पॉजिटिव, जो भी इसके अपोजिट डायरेक्शन में होगा नेगेटिव, जो भी इस डायरेक्शन में होगा वो पॉजिटिव, जो भी इसके अपोजिट डायरेक्शन में होगा वो नेगेटिव। सॉर्टेड। तो अब तुमने यहां इसके अपोजिट में देखा तो ये ट्वेंटी क्या है, नेगेटिव है, सॉर्टेड है। फोकल लेंथ कॉन्वेक्स की पॉजिटिव होती है, ये हमें क्लियर है। तो focal length is equals to plus ten, focal length is equals to plus ten. अब ये कितना है भैया, u, u is equals to, जल्दी बता दे भैया, u is equals to minus twenty. इस सवाल में तुमसे क्या पूछेंगे, तुमसे ज्यादा से ज्यादा पूछ लेंगे भैया इमेज बताओ, तुमसे ज्यादा से ज्यादा पूछ लेंगे इमेज बताओ, ठीक। डायरेक्शन तुम्हें लेते आ गई, मैंने बहुत अच्छे से तुम्हें ये वाला बता दिया कि रे इधर जा रही है, इस तरह से इधर आ रहा है, तो ये वाला जो होगा ऑब्जेक्ट का पोजीशन होगा that will be known as u, that is minus twenty, और फोकल लेंथ तो इसकी पॉजिटिव होती है क्योंकि कॉन्वेक्स है। अब हमारे पास फॉर्मूला था one upon V minus one upon U is equals to one upon F. Chiku भैया वो उफ उफ वाले फॉर्मूले का क्या हुआ, वो तो पिछले वाले में था, यहां पे कैसे होगा, यहां पे फिर से बना के देखते हैं। तो यहां देखो यहां से इस तरफ आ गया, यहां से इस तरफ आ गया, तो हमने लिखा भैया one by V is equals to one upon F plus one by U. हर एक प्राणी एकदम कूल है, सॉर्टेड है, क्लीन है। जब इस चीज को सॉल्व करके दिखा तो v आ गया उफ अपॉन उफ। अब चीकू भैया इस उफ और उस उफ में क्या अंतर है? उफ उफ, तो यहाँ पे ये उफ और वो उफ में अंतर है कि वहां इधर माइनस आता था, यहाँ नीचे माइनस आता था, यहाँ ये नीचे प्लस आ रहा है, बस और कोई अंतर नहीं है। वहां नीचे माइनस आता था, यहां नीचे प्लस आ रहा है। क्या हर एक प्राणी को समझ में आ गया भाई? किसी के आंसू तो नहीं छूट गए, कोई प्राणी फड़फड़ा तो नहीं गया? इतनी सी बात उफ उफ समझ में आ गया। अब यहाँ पे देखो उफ उफ में हम वैल्यू डालेंगे, हम उफ और उफ में वैल्यू डालेंगे, हम लिखेंगे v is equals to, v is equals to उफ उफ, that is u is equals to minus twenty, u is equals to minus twenty, f is ten upon minus twenty ten upon, जल्दी जल्दी पकड़ो भैया, minus twenty plus ten, sorted, minus two hundred upon minus ten, minus twenty plus ten that is minus two hundred, minus twenty plus ten that is this, sorted. खच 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 खच, ये आ गया twenty. V is equals to twenty. Are you guys understanding this भाई? V हमारा आ गया प्लस ट्वेंटी, V हमारा आ गया प्लस ट्वेंटी, प्लस मतलब, प्लस मतलब इसकी डायरेक्शन पॉजिटिव है, प्लस मतलब इधर कहीं पे, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट है और V इधर बना है क्योंकि ये प्लस ट्वेंटी आया है। हर एक प्राणी बहुत अच्छे से क्लियर है क्या, क्लीन है क्या, सॉर्टेड है क्या इस पूरी की चीज को लेकर के? तो बेटा लेंस मेकर फॉर्मूले की सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको उसे अप्लाई करते आना चाहिए। डायरेक्शन वगैरह, साइन कन्वेंशन वगैरह एकदम जैसा था पहले वैसा की वैसा ही है, एकदम जैसा था वैसा की वैसा ही है, सॉर्टेड। तो भैया यहाँ पे बताओ ऑब्जेक्ट कैसा है, नेगेटिव, इमेज कैसी है, पॉजिटिव। यहाँ पर ऑब्जेक्ट कैसा है, नेगेटिव, इमेज भी नेगेटिव है, ठीक। ऑब्जेक्ट नेगेटिव था, इमेज पॉजिटिव थी, पर यहाँ पर ऑब्जेक्ट और इमेज दोनों ही नेगेटिव है। इस वाले में देखो ऑब्जेक्ट और इमेज दोनों ही पॉजिटिव है। तो तुम समझो ये वाली चीज को कि हम पोल पे मान रहे हैं, राइट लाइट इधर से आ रही है, तो लाइट इधर से आ रही है मतलब ये वाली डायरेक्शन पॉजिटिव, तो इसके अपोजिट नेगेटिव, इसकी डायरेक्शन में पॉजिटिव, ठीक। तो यहां पर u is negative और v is positive. इस जगह पर u, ध्यान से देखना, इधर वाला पॉजिटिव है तो u is negative and v is positive. फिर हमने देखा इधर ये वाली जो डायरेक्शन है, ये वाली जो डायरेक्शन है, ये डायरेक्शन पॉजिटिव है क्योंकि रे इधर से आ रही है, तो ये डायरेक्शन पॉजिटिव, तो इधर वाला नेगेटिव होगा, उधर वाला पॉजिटिव होगा, तो दोनों ही इधर है, तो u भी नेगेटिव और v भी नेगेटिव। अब ये लाइट इधर से आ रही है तो इस तरफ लाइट इधर से आ रही है तो इस तरफ पॉजिटिव होगा, जब इस तरफ पॉजिटिव होगा तो जो भी इधर मेजर करोगे वो पॉजिटिव होगा, तो दोनों ही चीजें उधर है, तो इधर u भी ग्रेटर देन जीरो है और v भी ग्रेटर देन जीरो है। क्या बात समझ में आ गई भैया? साइन कन्वेंशन वाला पॉइंट तुम्हारे लिए बहुत अच्छे से क्लियर हो गया है, क्लियर है। प्रिंसिपल फोकस वाला पॉइंट मैंने आपको बता ही दिया, क्लियर। या तो तुम अगर एक लेंस पर बहुत सारी रेस को ऐसे पैरेलल रख दोगे तो वो इधर आके मिल जाएगी, रेस को पैरेलल रख दोगे तो इधर आके मिल जाएगी, और अगर इसे यहां रख दोगे तो ये जाके पैरेलल हो जाएगी। ये दोनों ही केसेस ऐसे हैं, ठीक। अब यहां पर देखो ऐसे, <coughs> हाँ यहां पर इस तरह से ऐसे हमारा रखा हुआ है, तो रे ऐसे आएंगी पैरेलल, तो क्या होगा, इधर चली जाएंगी, appear to meet on focus, sorted. दोनों का प्रिंसिपल फोकस, ये वाली सारी बातें हम कर चुके हैं। अब ये आपके सामने एक सवाल है, तो इंसिडेंट रेज आकर के यहां मिल रही है, मतलब ये क्या हो गया, ऑब्जेक्ट। समझो ये क्या हो गया, ऑब्जेक्ट, पर कुछ ना कुछ होगा, और ये चीजें अब इधर जाके कहीं मिलेंगी तो यहां कहीं बनेगी इमेज। तो ये सीधे आकर के यहां मिलती हुई दिख रही है, मतलब वहां क्या है, ऑब्जेक्ट है, तो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस तुम्हें यू दे रखी है, ठीक। और ये इधर से आ रही है, मतलब ये डायरेक्शन पॉजिटिव होगा, ठीक। फड़फड़ाओ मत तुम, बिल्कुल भी मत फड़फड़ाओ, तुम बस ये देखो कि ये दोनों ही चीज यहाँ आकर के मिल रही हैं, that is that is that is that is, ये दोनों ही चीज यहाँ आकर के मिल रही है, that is ये क्या है, ये जगह जो है, ये जगह क्या है भाई, ये वाली जगह जो है ये क्या है, ऑब्जेक्ट, ठीक। अब ये सीधी तो आएंगी नहीं क्योंकि ये बीच में लेंस रखा है। चीकू भैया ये क्या है, अरे भाई ये अपना लेंस है ये वाला, इसको ऐसे एरो से डिनोट करते हैं, फड़फड़ाओ मत, ठीक है, इस एरो से डिनोट कर देते हैं, ऐसे डिनोट कर रहे हैं तो ये वो वाला लेंस है, कोई दिक्कत परेशानी समस्या नहीं है। अब यहां से ये आया, इधर मिल रहा है। अब क्या होगा कि हमने इसका u कितना लिया, तो ये पॉजिटिव है तो इसका u कितना आ जाएगा, जल्दी बताओ भैया, इसका u आ जाएगा पॉजिटिव थर्टी, ठीक। तो इधर पॉजिटिव है, पोल से लेंगे, ऑब्जेक्ट यहाँ है तो पॉजिटिव थर्टी। इसका फोकल लेंथ कितना होगा, focal length is equal to also plus ten. क्यों चीकू भैया? क्योंकि बेटा ये कॉन्वेक्स लेंस है, vex P, focal length positive. अब आगे देखते हैं, हमसे पूछ लिया v बताओ, ठीक है, v बताओ, तो v का फॉर्मूला तो बहुत ही सिंपल है, उफ उफ, और इस केस में तो और ही सिंपल हो गया क्योंकि दोनों ही उफ उफ है, तो भैया दोनों ही पॉजिटिव हैं, तो thirty into ten upon thirty plus ten, तो ये आ जाएगा थ्री हंड्रेड अपॉन फोर्टी, खच खच seven point five, sorted. Okay clear है भाई। यहां पर हमारे पास दो लेंस दे रखे, अब इनसे पूछ लिया कि भैया the focal length of the lens as shown in figure, कितना इस लेंस का फोकल लेंथ होगा। अब तुमसे पूछा भैया तो तुम बोलोगे कि यार चीकू भैया ये फॉर्मूला तो बड़ा आसान है, हमें तो पता है, हम यहां पर one upon F is equals to mu minus one One upon R one minus one upon R two करेंगे, सॉर्टेड है। तो भैया one upon F is equals to mu minus one, that is one point five minus one, one point five minus one, that is one upon R one. अब आर वन कौन सा लें, तो अगर इधर से लेंगे तो इसे आर वन ले लेंगे, ठीक है। तो वन अपॉन आर वन, पहले वाले को आर वन लिया, ये कौन सा है? जब रे इधर से जा रही है, रे इधर से चलते चलते यहाँ पे पहुंची, इससे पूछा भाई तुम कौन हो, भाई तुम कौन सा सरफेस हो? ये बोलेगा मैं तो कौन वैक्स हूं। हमने बोला अच्छा वैक्स पी, हाँ वैक्स पी मतलब ये वैक्स पॉजिटिव, वैक्स पी मतलब ये पॉजिटिव, तो ये थर्टी हम कैसा लेंगे, पॉजिटिव लेंगे, ठीक है। फिर ये चलता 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 अंदर पहुंचा, हमने बोला भाई इस सरफेस से तुम कौन हो, हमने बोला भाई इस सरफेस से तुम कौन हो, ये सरफेस बोली, ये सरफेस बोली भाई मैं भी वैक्स हूं। हमने बोला ठीक है माइनस, तुम कितने हो, तो इसने बोला सिक्सटी, तो हमने बोला minus one upon plus sixty, क्योंकि ये वैक्स था तो इसको भी प्लस लिखना पड़ा, तो ये आ गया प्लस सिक्सटी। यहां तक कोई आंसू तो नहीं गिर रहे किसी के। अब देखो तो one upon F is equals to one point five minus one that is point five, point five को मैं लिख दूंगा one by two, one by thirty minus one by sixty, तो one by thirty minus one by sixty, इस पूरी की पूरी चीज को लिखेंगे F, one by F is equals to one by two, sixty minus thirty upon sixty into thirty. Clear है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। F is equals to two into sixty into thirty upon thirty, खच खच, एफ इज इक्वल्स टू आ गया वन ट्वेंटी। क्लियर है? ओ भाई चीकू भैया आ गया, चीकू भैया आ गया, चीकू भैया आ गया, चीकू। एक और सवाल देखते हैं भैया इसके बाद, है ना, ये वाला देख लें, पावर ऑफ लेंस देख लें, फिर समझते हैं। पावर ऑफ लेंस के बारे में तुम्हें मस्त चीज समझाता हूं जो कि तुम्हें ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में बहुत काम आएगी, क्योंकि ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट बड़ी काम की चीज है। तो पावर ऑफ लेंस भैया सीधी सीधी बात ऐसे समझ लो, लेंस वहां पर बॉडी बिल्डर नहीं घूमते आ, आ, करके घूमते रहते हैं, तो लेंस वहां पर बॉडी बिल्डर की, की तरह घूम रहा है। अब जरा ध्यान से देखना, ऐसे लेंस ऐसे बॉडी बिल्डर बना हुआ घूम रहा है, बोल रहा है मेरे में बहुत पावर है भाई, मेरे में बहुत पावर है। अब यहां पर लेंस खड़ा है बॉडी बिल्डर की तरह। अब इसका काम क्या है बॉडी बिल्डर का, कि जब भी रेज आ रही है उन्हें रेज को पकड़ के ऐसे मोड़ देना, <laughs> समझ रहे हो, रेज को पकड़ना और उनको ऐसे मोड़ देना, ठीक। तुमने देखा हो ना, वैसे पकड़ते हैं और ऐसे करके सरिये को मोड़ देते हैं। वैसे ही यहां पर रेज आ रही है, ये रेज आई, ठीक, तो इस रे को मोड़ देना। ध्यान से देखिए भैया, इस रे को ये इधर जा रही थी, इसको मोड़ के इधर भेज दिया, समझे, ये रे इधर जा रही थी, इसको मोड़ के इधर भेज दिया, इस जगह पर, इस जगह पर से क्रॉस कराया, ठीक। अब कोई कमजोर लेंस होता, ठीक है, तो ये लेंस नंबर वन है, यहीं पर कोई और कमजोर लेंस होता, ये होगा लेंस नंबर टू, ओके, यहां पर हमारे पास लेंस नंबर टू है। अब देखना, ये जो लेंस नंबर टू है, लेंस नंबर टू है, ये क्या करेगा, थोड़ा कमजोर है, हल्का सा दुर्बल है, इसने है ना बचपन में घी नहीं किया, बहुत मोमोज खाता है ये, ठीक है। तो ये जो लेंस है थोड़ा सा दुर्बल है। अब ये दुर्बल सा लेंस, ठीक है, हम मोमोज के बारे में कुछ नहीं सुनेंगे, ठीक है, यहां पर ये इस तरह से जा रहा है, ये यहां पर क्रॉस होके गया, ठीक, तो ये ऐसे आया, इधर क्रॉस होके गया, वो आया वहां क्रॉस होके गया। तो कौन सा कम बेंट हुआ, इसको ज्यादा बेंट कर दिया ना, ये इतना बेंट नहीं हो पाया, तो देखो वहां तक जा रहा है, तो ये ज्यादा बेंट हुआ मतलब ये ज्यादा पावरफुल है, ये कम बेंट हुआ मतलब ये कम पावरफुल है। अब देखो ये बेंट होके जा कहां पर रहा है, तो ये डिस्टेंस क्या होगी, फोकस, ये डिस्टेंस क्या होगी, फोकस, ठीक। अच्छा, तो जो ज्यादा पावरफुल है उसका छोटा फोकस है, जो कम पावरफुल है उसका ज्यादा फोकस है। तो फोकस मतलब बड़ा फोकल लेंथ, बड़ा फोकल लेंथ मतलब कम Power, हाय हाय हाय, बड़ा फोकल लेंथ मतलब कम Power, छोटा फोकल लेंथ मतलब ज्यादा Power. तो यहीं से आ गया power is equals to one upon focal length, that's it. क्या आपको समझ में आया लेंस की Power के बारे में? भैया लेंस की Power के बारे में आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया कि what is the power of lens, what is the power of lens, power of lens, power of lens, ठीक, what will be the power of lens, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, सोचिएगा, क्लियर हो गया। तो power of lens is defined as one upon F, that's it, ठीक। मिरर का Power या Power अभी हम नहीं बात कर रहे हैं, हम सिर्फ Power ऑफ लेंस की बात कर रहे हैं। तो कॉन कॉन्वेक्स जो लेंस है एक है, उसका फोकल लेंथ एफ दे रखा है, उसको काट दिया आधे में, है ना, उसको ऐसा बीच में से ऐसे काट दिया। अब क्या होगा चीकू भैया, उसका फोकल लेंथ चेंज होगा नहीं होगा, होगा नहीं होगा, होगा नहीं होगा, नहीं होगा भाई, उसका फोकल लेंथ चेंज नहीं होगा क्योंकि तुमने बीच में से काटा है, ठीक है, तुमने बीच में से काटा है। जैसे तुम्हारा चश्मा है, अब तुम इतना कवर कर लोगे ऐसे ऐसे तुमने आधा कवर कर लिया, तो क्या फोकल लेंथ ऊपर वाले का चेंज हो जाएगा? इसको आधा कवर करके ऊपर से देखोगे फोकल लेंथ चेंज हो जाएगा? नहीं हो जाएगा यार, समझ गए? इतना सिंपल सा एग्जाम्पल है, आधे लोगों ने उसका एग्जाम्पल का आंसर पहन रखा है, ऐसे करके देखते भी हैं, पहन रखा है तुमने आंसर, <laughs> ठीक, क्लियर, सॉर्टेड। अब आखिरी पॉइंट लेंस का जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वैसे यार इसमें बहुत पहले ना बहुत सारी चीजें थी, सब पढ़ाया करते थे, अब ना ये सब काट दिया एनसीईआरटी ने तो बहुत ही कम हो गया सिलेबस। अब लेंस के अंदर हम बात करेंगे combination of lenses. किस चीज की बात करेंगे? Combination of lenses. मतलब अगर मेरे पास Power है, अगर मेरे पास Power है तो P1 plus P2 plus P3 plus ऐसे। तो हर लेंस का कुछ ना कुछ Power होगा, हर लेंस की कुछ ना कुछ शक्ति होगी। बेटा समझ रहे हो ना, जैसे मैंने अभी दिखाया लेंस की शक्ति होती है, वो वायर ऐसे मोड़ देता है, रेस को ऐसे मोड़ देता है। मैंने एक के आगे, एक के आगे, एक के आगे, एक के आगे बहुत सारे लेंस लगा दिए, तब क्या होगा? तो जब एक के आगे दूसरा लेंस, एक के आगे दूसरा लेंस, एक के आगे तीसरा लेंस, वो सारे के सारे सीरीज में लगे हुए हैं, तो वो क्या कर रहे हैं, वो वो सबकी Power ऐड होती जा रही है। जैसे एक लेंस खड़ा है, इसने लाइट को थोड़ा सा मोड़ा और आगे वाले को दे दिया, आगे वाले ने फिर थोड़ा सा मोड़ा, उसके आगे वाले को दे दिया, उसके आगे वाले ने फिर थोड़ा सा मोड़ा। तो भैया सारे लेंस एक ने थोड़ा सा मोड़ के उसको दे दिया, फिर थोड़ा सा मोड़ के उसको दे दिया, सब अपने अपने हिसाब से लाइट को मोड़ते जा रहे हैं। तो इन सबका Power क्या होता जा रहा है, ऐड होता जा रहा है। ओके, क्लियर है। अब power is defined as one upon F, ठीक। तो यहाँ पे देखना वन अपॉन एफ इफेक्टिव या फिर Power, ये होगा one upon F one plus one upon F two plus one upon F three plus one upon F four और जो भी हो जाएगा, ठीक है। तो सबकी फोकल लेंथ को उल्टा कर करके कर करके कर करके ऐड कर देंगे। यस, तो one upon F one is equal to one upon one upon F is equal to one upon F one plus one upon F two. Everyone is super clear, clean, sorted. Yes और no? One upon F one plus one upon F two plus one upon F three is equal to one upon F. Yes, सबका Power, सारे के सारे लेंस का Power ऐड होगा, ठीक, ओके, क्लियर है। इनका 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 Power समझते हैं। हमारे पास दो लेंस है, हमारे पास दो लेंस है, यहाँ पर एक का फोकल लेंथ ये, एक का फोकल लेंथ ये, और भाई साइन के साथ डालना है। जो भी Power के अंदर फोकल लेंथ डलेगा साइन के साथ डलेगा, मीटर में डलेगा। ओके, साइन के साथ डलेगा, मीटर में डलेगा। अब जैसे यहां पर पूछ लिया हमसे, यहां पर पूछ लिया इक्विवेलेंट फोकल लेंथ बताओ, हमने बोला कि चलो ठीक है, हमने बोला कि चलो ठीक है, one upon F equivalent is equal to one upon ten plus ten, ऐसे ही लिखेंगे ना, one upon F equivalent is equal to one upon F one plus one upon F two. अब वन अपॉन एफ वन को लिखेंगे वन अपॉन एफ वन, पहले वाले की फोकल लेंथ लिख दी प्लस टेन, बेटा के वन वैक्स पी, तो this is this is something K one types, this is something wax P type, ठीक है। तो this is positive, this is negative. तो इसका फोकल लेंथ कितना आएगा, one by ten plus one upon minus twenty plus one upon minus twenty, तो ये आ जाएगा one upon ten minus one upon twenty, it is going to be equal to twenty minus ten upon two hundred, that is one upon F is going to be equals to, finally हमारा आंसर कितना आ जाएगा, one upon twenty, that is focal length is going to be coming out as twenty. Cool भाई, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, ठीक है। तो ट्वेंटी आ जाएगा। सॉर्टेड पॉजिटिव, हर एक प्राणी को क्लीन क्लियर सॉर्टेड हो गई होगी ये बात, है ना। चलें आगे बढ़े। ये एक और सवाल है, दो लेंसेज हैं, एक का Power प्लस ट्वेल्व है, एक का Power माइनस ट्वेल्व है। तुमसे पूछ लिया दोनों को जब कांटेक्ट में रखेंगे what will be the focal length of combination. दोनों को कांटेक्ट में रख दिया तो what will be the focal length of combination. हमारे पास पूछा भैया दो लेंस है, दोनों का Power हमने दोनों को कांटेक्ट में रख दिया, एक का Power प्लस है, एक का Power माइनस है, तो what will be the focal length of combination. तो power is equal to P one plus P two, sorted है। तो power is equal to plus twelve minus two is equals to ten, plus twelve minus two is equals to ten, ये आ जाएगा one upon F, F is equals to one upon ten, that is that is that is that is, जल्दी बता दे भैया, F is equals to one upon ten, that is zero point one metre, that is ten centimetre. बेटा ये फोकल लेंथ हम जो Power के अंदर डालते हैं ये मीटर में डालते हैं, ठीक है। तो फोकल लेंथ यहाँ पे जो निकली 0.1 मीटर निकली, दैट इज 10 सेंटीमीटर हमारा आंसर होगा। क्या यहाँ तक सारी बातें आपको समझ में आ गई हैं? बहुत सिंपल, बहुत आसानी से पूरा के पूरा चैप्टर आपके लिए खोल करके रख दिया गया है। जितनी भी खास बातें हैं वो सब कवर कर दी गई हैं। अब आखिरी वाला जो पार्ट बचा, हमने बात कर ली Refraction फ्रॉम Prism, ठीक। तो ये Refraction है, किसमें से बात कर रहे हैं हम? Prism की। चौथा पार्ट Refraction फ्रॉम Prism. इसके पहले हम Refraction फ्रॉम प्लेन सरफेस देख चुके हैं, Refraction फ्रॉम कर्व सरफेस देख चुके देख चुके हैं। अभी जस्ट हमने Refraction फ्रॉम लेंस कंप्लीट करा और अब Refraction फ्रॉम Prism देख रहे हैं। क्योंकि भैया जो भी Refraction होता है वो किस चीज पे डिपेंड करता है? सरफेस पे। पहले प्लेन सरफेस थी, फिर ये प्लेन सरफेस Prism फिर से है, एक कर्व्ड सरफेस थी और एक कर्व्ड सरफेस ने मिलके क्या बना दिया था? लेंस, ठीक। अब पहली बात तो Prism क्या होती है, तो क्या चीकू भैया जल्दी से बता दो, ये जो बनी हुई है इस टाइप की, ये Prism है। हाँ चीकू भैया, इसको तो देखने रेगिस्तान में लोग जाते हैं, ये बहुत एंशिएंट सिविलाइजेशन ने इजिप्ट में बनाई थी, ये वही तो है, Prism ही तो है। अरे नहीं पापियों, ये Prism नहीं है। Prism कैसी होती है, Prism को देखो मैं दिखाता हूं। तो यहां पर देखना जरा ध्यान से कि जब भी मेरे पास इस तरह का कोई ट्रायंगल है, ऐसे जब भी मेरे पास इस तरह का कोई ट्रायंगल है और उसके ये दो ट्रायंगल आमने सामने हैं और तीन ऐसे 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 सरफेस लगे, तो ट्रायंगुलर है, पेंटागोनल भी होती है, ऑक्टागोनल भी होती है। तो भैया इस तरह की अलग-अलग तरह के शेप की Prism आती है। हम इसी Prism की बात करेंगे, this is known as Prism, ठीक है, जिसके में दो ट्रायंगुलर सरफेस पैरेलल हो और बाकी सरफेस जो है वो एडजेसेंट हो। This is known as Prism. Prism क्या करती है भाई? Prism लाइट को रिफ्रैक्ट, बेंड करती है। Prism का मेन काम होता है bending of light, that is refraction.
ओके, अब अगर हम Prism को काफी शिद्दत से देखें तो हमें Prism के कुछ कैलकुलेशन समझ में आएंगे, क्योंकि Prism के अंदर कुछ फॉर्मूले ऐसे आ जाते हैं भाई जो हमारे बेहद काम के होते हैं, और Ray Optics के अंदर कोई फॉर्मूला बेहद काम का है, मतलब उस पर से क्वेश्चन आना ही आना है, है ना। काफी क्वेश्चन आ जाते हैं इस फॉर्मूले पे, तो हम समझते हैं कि भैया ये फॉर्मूला क्या काम का आता है। तो ध्यान से देखते भैया, Refraction इन Prism में हमारे पास एक Prism दे दी, Refraction इस Prism पे हमारे पास क्या दे दिया, एक Prism दे दी। ये Prism इस तरह से हमारे पास है, इसके ऊपर हमने क्या करा, लाइट डाली, इसके ऊपर हमने क्या करा, लाइट डाली, फिर हमने क्या करा, यहां पर से ऐसे एक लाइट डाली, फिर हमने क्या करा, यहां पर से इस तरह से ये लाइट को निकाला। Everyone is super clean clear sorted भाई। यहां पर से इधर हमने लगाया आई, ये हमने लगाया ए, फिर ये हमने लगाया ई। चीकू भैया आई ए ई ये सब क्या है, मैं तुम्हें बताता हूं। तो देखो इधर से जब हमने Prism की एक सरफेस पे एंगल लाइट गिराई तो वो क्या था, एंगल ऑफ, ध्यान से देखना, वो जो था वो क्या था, वो एंगल ऑफ इंसिडेंस था। हर एक प्राणी को ये बात समझ में आ गई। फिर जब ये वाला एंगल आया तो that will be apex angle, इस चीज को बोलते हैं एंगल ऑफ Prism। ए जो है ऊपर लिखा हुआ ये क्या है, angle of Prism, angle of Prism. फड़फड़ाना नहीं इस चीज पे, what is this, this is angle of Prism. तो भैया यहां से लाइट आई, आई एंगल पे इंसिडेंट हुई, this is angle of Prism. ये यहां पर कुछ कुछ होगा, अब देखना जरा ध्यान से। चीकू भैया इंसिडेंट हुई तो Refraction का कुछ कुछ तो होगा ना, हाँ बिल्कुल सही पकड़े। यहां पर एक होगा आर, ठीक है, ये आई है, यहां पर होगा आर, आर अगर है तो this is R one, R one is भैया R one is, R one is, this is R one, R one is what, जल्दी बता दो भैया, R one is what, angle of refraction, R one is what, angle of refraction, R two is what, again angle of refraction, और वो E is what, E गलत जगह बना दिया मैंने, E is what, angle of emergence. तो ले रे यहां पर गई, अंदर की तरफ रिफ्लेक्ट हुई, that is angle R one, फिर आर वन से ऐसे गई, फिर यहां पर से रिफ्लेक्ट होकर ऐसे बाहर निकल गई, that is what, angle of emergence, यहां से रे बाहर निकल गई। क्या हर प्राणी यहां तक बहुत अच्छे से क्लियर है कि इधर से रे आई है, ओके, यहां से सीधी गई है, this is angle of refraction, और फिर यहां से ऐसे चली गई है, this is angle of, this is angle of emergence, angle of refraction, और एक और चीज वहां से एंगल ऑफ इमरजेंस आ गया, ठीक है, Refraction, Refraction, इमरजेंस। अब देखना है ना, यहाँ के कुछ कुछ छोटे छोटे डेरिवेशन है, मैं बहुत ही छोटे हैं इसलिए करा दे रहा हूं, अदरवाइज मैं नहीं कराता। तो देखो ये जो एंगल है ये वाला, ये एंगल कितना होगा? मतलब अगर तुम पूरे को देखो तो पूरा तो 90 है, पूरा तो 90 है, ये जो पूरा है समझ में आ रहा है ये तो 90 है, तो ये ये कितना है? सिर्फ इसकी बात करूं तो ये होगा, सिर्फ इसकी बात करूं तो ये होगा 90 माइनस आर वन, ठीक, और सिर्फ इसकी बात करूं तो ये होगा 90 माइनस आर टू। ये है 90 माइनस आर वन, ये है 90 माइनस आर टू, ये है 90 माइनस आर वन, ये है 90 माइनस आर टू। सॉर्टेड है भाई, हर हर एक इंसान को ये बात क्लियर है। ये है 90 माइनस आर वन, ये है 90 माइनस आर टू। अब अगर मैं तीनों को ऐड कर दूंगा तो मैं लिख दूंगा 90 minus R one plus A plus 90 minus R two. तो 90 minus R one plus A 90 minus R two is equals to 180। Yes, is equals to 180। तो 90 90 और कट कर दिया, 90 90 और वो उससे 180 कट हो गया। 90 90 180 होता है, 180 ने 180 को पहचान के मार दिया यार। <laughs> समझ गए क्या? अब यहां पे देखो, अगर मैं यहीं पे लिखूं A will be equals to R one plus R two, तो क्या कोई गलत बात बोली? ये A is equals to R one plus R two आ गया, बिल्कुल बहुत सही बात बोली। आर वन और आर टू का समेशन किसके बराबर आ गया? ए के। अब तुमको याद रखना ये आर वन और ये आर टू का समेशन हमेशा ए के बराबर होगा। जब भी तुम Prism की कैलकुलेशन कर रहे हो, आर वन आर टू का समेशन ए के बराबर होगा। ठीक चीकू भैया, यहां तक सब कुछ क्लियर हो चुका है। अब और रिश्तों की बातें करते हैं। जैसे ये वन है और ये एन है, ये वन है और ये एन है। अगर हम बाहर से अंदर की तरफ जा रहे हैं तो क्या हम ऐसा लिख सकते हैं वन साइन आई, चीकू भैया, चीकू भैया, चीकू भैया, स्नेल्स लॉ, ठीक है, क्योंकि प्लेन सरफेस है ना। One sine i is equals to N sine R one. किसी की आंखों में कोई नमी नहीं होनी चाहिए। One sine i is equals to N sine R one, sorted. दूसरी चीज लिखेंगे एन साइन आर वन या फिर एन साइन आर टू, यहां देखना इसके और इसके लिए लिख रहे हैं, तो ये एन साइन आर टू और वो बाहर वाला ई है, तो हम लिखेंगे ई वन साइन ई। बड़ा समझ में आ गया। One sine i is equal to N sine R one, one E sine i, one sine E is equal to N sine R two. क्या ये दोनों चीज सही है? ये दोनों चीज सही है, बिल्कुल लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। ये सारा के सारा तामझाम आपको या, मतलब हर बार जैसे ही आप लिखोगे तो आपको लिखते आना चाहिए बस, और कुछ खतरनाक नहीं है। एक यहां से यहां का रिश्ता लिख दिया, एक यहां से यहां का रिश्ता लिख दिया, दैट्स इट. और A is equal to R one plus R two लिख दिया। इतने में तो कोई फड़फड़ाएगा ही नहीं, इतने में कोई नहीं फड़फड़ाएगा, यही सारी बात करी थी। अब मैं आपको बताता हूं एंगल ऑफ डेविएशन, तो ध्यान से देखिएगा, मेरी बात सुनिएगा। अब अपन बात करते हैं एंगल ऑफ डेविएशन की। ओके, तो देखो ये यहां पर से ऐसे नॉर्मल है, और यहां से एक नॉर्मल है। ओके, अब देखना कि अगर इधर कहीं से एक रे आई ऐसे ऐसे, इधर कहीं से एक रे आई ऐसे, अब ये रे इस तरफ चली गई, ओके, इधर कहीं से रे आई ऐसे, अब ये रे इस तरफ चली गई, इधर कहीं से रे आई ऐसे, अब ये रे इस तरफ चली गई, और इस रे ने इस तरफ का अपना रास्ता पकड़ लिया ऐसे, विंग वुंग विंग सॉर्टेड है, विंग वुंग विंग सॉर्टेड है। ओके, अब ये रे ने इस तरफ का अपना रास्ता पकड़ लिया। मुझे बताओ, मुझे बताओ कि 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 क्या रे कुछ डेविएट हुई है? तुम खुद बताओ, क्या रे कुछ डेविएट हुई है? तुम खुद देखो। तो यहां पर देखो, एकदम पैनी नजरों से देखो, क्या ये वाला एंगल आई था? बिल्कुल था। अच्छा, तो क्या ये भी पूरा आई होना था? बिल्कुल होना था, पर रे को इतना मुड़ना पड़ा, तो रे ये एंगल सिर्फ आर वन बचा। ठीक भाई, तो ये वाला एंगल सिर्फ कितना बचा? आर वन, मतलब ये एंगल कितना होगा? आई माइनस आर वन। तो रे उधर से इधर, रे उधर से इधर आई, रे उधर से इधर आई, उधर से इधर आई, I minus R one, I minus R one से। क्या ये बात बहुत अच्छे से तुम्हें क्लियर हो गई? आई माइनस आर वन से रे उधर से इधर आई है, सॉर्टेड है। अब देखो अगली चीज, अगर ये इधर गया, अगर ये इधर गया और ऐसे चला गया, इधर गया और ये ऐसे चला गया, अब ये वाली चीज जो है, ये वाली जो चीज है, ये कितनी होगी? तो देखो ये रे एकदम मस्त ऐसे जा रही है, ठीक। ये वाला एंगल कितना है जरा देखना ध्यान से और बताना। ये वाला एंगल है, ये है आर टू, तो ये आर वन था, ये आर टू है। क्या ये एंगल, ये एंगल आर टू है? बिल्कुल, ठीक है। ये एंगल आर टू है, बिल्कुल, पर ये तो पूरा ई है, तो ये आर टू है, ये पूरा ई है, तो ये एंगल सिर्फ इतना कितना होगा? ये होगा ई माइनस आर टू। तो ये जो एंगल है ये होगा E minus R two, sorted. तो देखो दो बार डेविएशन हुआ, मतलब रे का डेविएशन दो बार हुआ, एक ऐसे रह गई तो इधर बेंड होना पड़ा, फिर रे इधर गई तो फिर इधर बेंड होना पड़ा, तो रे दो बार बेंड हुई, तो रे के अंदर डेविएशन हुआ। टोटल डेविएशन कितना हो गया? डेविएशन वन प्लस डेविएशन टू। एक बार इधर डेविएशन हुआ, एक बार इधर डेविएशन हुआ, दो बार डेविएशन हुआ। पहला डेविएशन कितना था? पहला डेविएशन था I minus R one plus दूसरा डेविएशन था E माइनस आर टू।
टोटल डेविएशन आया I plus E minus R one plus R two. क्या बात क्लियर है? I plus E, I plus E minus R one plus R two, ये पूरी की पूरी चीज आ गई I plus E minus A। बेटा delta T is equal to I plus E minus A, R one plus R two को ये बोलते हैं यार, फड़फड़ा तो नहीं गया प्राणी। आई प्लस ई भैया R plus R one plus R two को क्या बोलते हैं? A, I plus E minus A. Is it clear है भैया? सॉर्टेड है, क्लीन है क्या? ये बात बहुत ही अच्छे से क्लियर है, एकदम प्यारे तरह से आपको क्लियर है क्या? तो ये रो टी मतलब हमारा total deviation I one plus E minus A आ गया, ठीक। यही टोटल डेविएशन का फॉर्मूला है, सारे के सारे फॉर्मूले जो मैंने आपको पढ़ाए यही है। तो चीकू भैया अगर हम आई और ई को एडजस्ट करेंगे तो डेविएशन चेंज होगा क्या? हाँ, जितनी बार हम आई और ई को एडजस्ट करेंगे, मतलब हम इधर वाली लाइट को जो इधर से लाइट फेंकी है इसको हम एडजस्ट करेंगे, इसका एंगल हम चेंज करेंगे, इसको हम एडजस्ट कर रहे हैं, जितनी बार हम इसे एडजस्ट करेंगे उतनी बार इधर का ई एडजस्ट होगा, जितनी बार हम इसे एडजस्ट कर रहे हैं उतनी बार इधर का ई एडजस्ट होगा। एक समय, एक समय ऐसा आएगा जब आई और ई बराबर होंगे, एक समय ऐसा आएगा जब आई और ई दोनों ही बराबर होंगे। तो जब आई और ई दोनों ही बराबर होंगे उस वक्त जो डेविएशन होगा उसे हम मिनिमम डेविएशन बोलेंगे। तो आई और ई जब बराबर होंगे उस समय जो डेविएशन होगा उसे हम बोलेंगे मिनिमम डेविएशन। ये ग्राफ याद रखना, जरूर याद रखना, क्वेश्चन आ सकता है, कुछ भी आ सकता है। ये जो चीज है ये बहुत खास है। इधर कौन सी क्वांटिटीज है एंगल ऑफ डेविएशन, इधर कौन सी क्वांटिटीज है एंगल ऑफ इंसिडेंस। तो एक एंगल ऑफ इंसिडेंस ऐसा आएगा जिस पर डेविएशन मिनिमम होगा, एक एंगल ऑफ इंसिडेंस ऐसा आएगा जिस पर डेविएशन मिनिमम होगा। उस जगह पर हम बोलेंगे कि भैया तब angle of incidence angle of emergence के बराबर है, ठीक। तो हम थोड़ा सा बात करेंगे किस चीज के बारे में, मिनिमम डेविएशन के बारे में। डेविएशन तो हमें क्लियर है, हम बात करेंगे किस चीज के बारे में, मिनिमम डेविएशन के बारे में। समझिएगा, मैं अच्छे से बताता हूं। तो एक Prism है, इस Prism के अंदर हम चाहते हैं कि लाइट जो इंटर हुई है वो बहुत कम, एकदम मिनिमम डेविएट होके बाहर आए। हम सबकी इच्छा होती है कि यार लाइट को ज्यादा परेशानी ना हो, तो लाइट यहां से घुसी, इंटर हुई और लाइट थोड़ा सा इधर ऐसे गई और ऐसे होके डेविएट हो गई, सॉर्टेड है। अच्छा, अब जब लाइट ऐसे निकल के जा ही रही है, लाइट जब इस तरह से निकल के जा ही रही है, तो क्या हम ये बात बोल सकते हैं, जल्दी बताइए भैया, क्या हम ये बात बोल सकते हैं कि डेविएशन कितना है?
जल्दी बता दीजिए, क्या हम ये बात बोल सकते हैं कि डेविएशन कितना है? तो अगर डेविएशन मिनिमम है, मतलब डेविएशन का जो फॉर्मूला होता है वो I plus E minus A होता है। डेविएशन मिनिमम जो होता है, जो डेविएशन मिनिमम होता है उसे हम लिख देंगे I plus E, ध्यान से देखिएगा, I plus E, तो I और E तो बराबर है, तो क्या दोनों को बराबर टू आई लिख दें, two I minus A. Deviation minimum is equals to two I minus A, deviation minimum is equals to two I minus A. Is it clear, is it clean, is it sorted? तो डेविएशन मिनिमम पर एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना होना चाहिए? डेविएशन मिनिमम पर एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना होना चाहिए? एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है deviation minimum plus A upon two, ठीक है, deviation minimum plus A upon two, तो deviation minimum plus A upon two, तो आई जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होना चाहिए, जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होना चाहिए, ये आ गया deviation minimum plus A upon two. Clear है, सॉर्टेड है, क्लीन है। I is equal to deviation minimum plus A upon two. अब चीकू भैया इससे मेरा क्या फायदा? ये आपने पढ़ा दिया डेविएशन मिनिमम पर आई इतना होना चाहिए, इससे मेरा क्या फायदा? अच्छा मैं बताता हूं क्या फायदा। इससे तुम, इससे तुम क्या करोगे, किसी भी Prism का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल सकते हो। जैसे अगर तुम्हारे पास एक Prism है, ठीक है, मतलब ये एक्सपेरिमेंटल चीज है, तुम्हें करना नहीं है, पर यहां पर तुम्हारे पास एक Prism है, तुमने इस पे अलग-अलग एंगल पे लाइट मार मार के मार मार के मार मार के चेक करा, तो एक एंगल ऐसा मिला, एक एंगल तुम्हें ऐसा मिल गया जहां पर डेविएशन क्या आ रहा है, मिनिमम आ रहा है। एक एंगल तुम्हें ऐसा मिल गया जहां पर डेविएशन क्या आ रहा है, मिनिमम आ रहा है। अब तुम क्या करोगे, तुम्हें पता करना है इस, इस, इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, इस पूरी की पूरी जो स्लैब है इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो कितना है। तो तुम लिखोगे, बेटा स्नेल्स लॉ वाला फॉर्मूला याद है जो इस सरफेस के लिए लगता था, sine I is equals to N sine R one, sine I is equals to N sine R one. क्या ये बात बहुत अच्छे से क्लियर है? Sine I is equals to N sine R one, बहुत अच्छे से बात क्लियर है, बहुत अच्छे से बात क्लियर है। साइन आई, ठीक। अब साइन आई कितना होना चाहिए, डेविएशन मिनिमम करना है तो साइन आई इतना होना चाहिए, तो हम यहां पर लिखेंगे साइन आई को, ध्यान से देखो, sine I is equal to N sine R one होना चाहिए, ये तो हमने शुरू से पढ़ रहे हैं यार, कुछ खतरनाक है ही नहीं, आई अभी हमने जस्ट निकाला। इसे लिखेंगे delta minimum plus A upon two, delta minimum plus A upon two. Are you guys understanding it? I की जगह डाल दिया, अब सामने डालना है एन। बेटा ये टी आई आर में चीकू भैया ये सब, सॉरी Prism में आप ये सब क्यों करा रहे हो? क्योंकि Prism में यही काम का है, सिर्फ ये काम का है, ये एक फॉर्मूला, और इसका डेरिवेशन के ऊपर ही क्वेश्चन आ जाएगा, जो क्वेश्चन पूछेंगे इसी के ऊपर पूछ लेंगे। सॉर्टेड। अब एन, तो एन की जगह एन डाल दिया, आर वन, क्या तुम्हें याद है R one plus R two is equals to A होता है?
If E is, if I is equals to E, I और ई बराबर है तो आर और आर दोनों भी बराबर होंगे, तो हम इसे लिख देंगे two R is equals to A, R is equals to A by two. Okay cool, तो हम यहाँ लिख देंगे sine A by two. Okay, अब एन का फॉर्मूला कितना बनेगा, ये, ये समझ नहीं आया जी को भैया। देखो मैं बताता हूँ, जब रे को ऐसे भेजा तो इनका आई और आर दोनों बराबर है। जब इनका आई और आर दोनों बराबर है, मतलब इनका आर वन और are to दोनों बराबर है, आई और सॉरी आई और ई दोनों बराबर है, ये और ये बराबर है, तो ये और ये भी बराबर होगा, सिमेट्रिकल हो जाएगा ना फिर कि इधर इधर बराबर तो बीच में भी बराबर। तो हम लिखेंगे आर और आर दोनों बराबर, दोनों को जोड़ के टू आर लिख दिया, तो R is equals to A by two लिख दिया, सॉर्टेड। तो यहाँ जो साइन आर वन था उसकी जगह ए बाई टू डाल दिया। अब यहाँ पर जो एन है, एन इज इक्वल्स टू आ जाएगा sine plus A upon two upon sine A by two. Is it clear भाई? Is it sorted भाई? Is it clean भाई? सर हर एक प्राणी को समझ में आ गया ये वाला। सेम टू सेम चीज, सेम टू सेम चीज, सारी की सारी चीज यहां पर पूछ दिया। देखो the graph of deviation shows, ये वाला क्या है, आई है, ये है डेविएशन। तो Prism का एंगल पूछ लिया तुमसे, है ना, तुमसे पूछा Prism का एंगल बताओ। अब ग्राफ देखो यहाँ पे, deviation is equals to I plus E minus A होता है, तो इसका डेविएशन कितना दिया है thirty, is equals to I कितना है थर्टी, ई कितना है सिक्सटी माइनस ए, थर्टी से थर्टी कट गया, A is equals to sixty आ गया। खिचिक। Is it clear guys? Every single one of you, are you guys understanding it? Is it clear? Very nice, very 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 nice. ठीक है भाई, तो अगली बात होने वाली है किस चीज के बारे में, Optical Instruments के बारे में। अब ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की अंदर क्या-क्या देखेंगे, देखो एक तो Microscope देखेंगे। Microscope भी दो तरह के होते हैं, सिंपल कंपाउंड, दोनों के बारे में मैं समझा दूंगा। डेरिवेशन इसका मैं नहीं कराऊंगा, लेकिन डेरिवेशन के अंदर बेटा आपको जो Microscope की अंडरस्टैंडिंग है, तो पहला जो सिंपल Microscope है ना उसका डेरिवेशन मैं समझाऊंगा कि क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, उसके ऊपर उसके आधार पे आपको ये दोनों चीजें समझ में आ जाएंगी। तो पहले मैं आपको दोनों की चीजों को अच्छे क्लियर तरह से समझा देता हूं। सबसे पहले अपन समझ लेते हैं what is the need of an optical instrument. तो जैसे एक ह्यूमन आई होता है, तो ह्यूमन आई पर ऐसे समझो कि जैसे एक ह्यूमन आई है, तो यहाँ ह्यूमन आई से अगर आप थोड़ा डिस्टेंस, पहले ना इसके अंदर ह्यूमन आई वगैरह सब कुछ काफी डिटेल से पढ़ाया जाता था, लेकिन अब सिलेबस से हटा दिया है, तो अब पढ़ने से उतना ज्यादा मतलब नहीं रहा। तो मैं काम की चीज बता रहा हूँ कि क्यों पढ़ाते हैं, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की जरूरत क्या है। तो अगर एक ह्यूमन आई है और मैंने यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट रखा, ठीक है। अब इस ऑब्जेक्ट को मैं ह्यूमन आई के पास लेकर के जा रहा हूं, जैसे इधर है, दूर से मैं इसको पास ले लेके ह्यूमन आई की तरफ ऐसे जा रहा हूं, ठीक। तो एक डिस्टेंस ऐसे आएगी जहां पर ये ऑब्जेक्ट, ध्यान से समझना, एक डिस्टेंस ऐसे आएगी जहां पर ह्यूमन आई को ये ऑब्जेक्ट क्लियर दिखेगा और उसके बाद फिर क्लियर दिखना बंद हो जाएगा। वो डिस्टेंस को हम बोलते हैं कैपिटल डी, ठीक है। इसे, इसे ये भी बोला जाता है least distance of distinctive vision, least distance of distinctive vision, sorted. तो ये जनरली 25 सेंटीमीटर होती है एक नॉर्मल इंसान के अंदर कि भाई 25 सेंटीमीटर तक बढ़िया तक दिखता है, उसके आगे आते हैं तो उतना अच्छे से 25 नहीं क्लियर दिखता है, ठीक है। काफी लोगों का कम भी होता है, काफी लोगों का ज्यादा भी होता है, एवरेज बता रहे हैं कि भैया 25 सेंटीमीटर इसका least distance of distinctive vision होता है। अच्छा चीकू भैया, तो ये मैक्सिमम हमें हमेशा जब भी हम, जब भी हम बात करेंगे कि जैसे एक ऑब्जेक्ट है एच, तो हम हमेशा यही देखेंगे कि ये आंख पर कितना एंगल सबस्टेंड कर रहा है। तो अगर ये एच ऑब्जेक्ट है जो डी डिस्टेंस पर है, सपोज इसने आंख पे कुछ एंगल सबस्टेंड करा, दैट इज अल्फा, ओके, ठीक। तो अगर मैं टेन अल्फा की बात करूं, tan alpha is going to be equals to H upon D, ठीक। तो एक ह्यूमन आई पर जो मैक्सिमम एंगल सबस्टेंड किया जा सकता है, ह्यूमन आई पर जो मैक्सिमम एंगल सबस्टेंड किया जा सकता है, मतलब ह्यूमन आई जो मैक्सिमम किस कोई ऑब्जेक्ट ह्यूमन आई पे मैक्सिमम एंगल सबस्टेंड कर सकता है, जैसे एक एच हाइट का ऑब्जेक्ट है, उसने ह्यूमन आई पे कोई एंगल सबस्टेंड करा, तो जो मैक्सिमम एंगल सबस्टेंड करेगा वो कितना होगा, tan alpha is equal to H by D. Sorted, clear है, इतनी बात समझ में आ गई। तो एक एच हाइट का ऑब्जेक्ट ह्यूमन आई पे मैक्सिमम इतना एंगल सबस्टेंड कर सकता है, ठीक। अच्छा, अल्फा, टेन अल्फा, ये इसका एक तरह से समझ लो Power हो गया कि इतना Power है ह्यूमन आई का कि वो उस मतलब जितना ज्यादा एंगल सबस्टेंड होगा उतना ज्यादा Power होगा। तो ये एच ह्यूमन आई पे सिर्फ, सिर्फ कितना H by D angle subtend कर रहा है। अगर यहीं पे सेम टू सेम इसी की इसी चीज में अगर मुझे सेम टू सेम इसी की इसी चीज में अगर मुझे और ज्यादा देखना है, मतलब मुझे, मैं चाहता हूं ये और बड़ा हो जाए, ये मेरी आंखों पे और बड़ा एंगल सबस्टेंड करे, मतलब ये काफी बड़ा मुझे दिखे, मतलब मेरी आंखों पे ज्यादा एंगल सबस्टेंड करे, तो वो नहीं हो पाएगा, क्योंकि मैं इसे और बड़ा देखना चाहता हूं और ज्यादा मेरी आंखों पर इसका एंगल सबस्टेंड करवाना चाहता हूं, वो पॉसिबल ही नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है भाई? क्योंकि, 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 क्योंकि अब ह्यूमन आई की लिमिट, ह्यूमन आई की लिमिट खत्म हो चुकी है। कैसे खत्म हो चुकी है? इसको अ, क्योंकि ज्यादा एंगल सबस्टेंड कराना है तो इसको आगे लाना है, इसको आगे लाना पड़ेगा तभी तो ज्यादा एंगल सबस्टेंड करेगा। पर जब आगे ले आएंगे तो डी से आगे ला ही नहीं सकते, क्योंकि डी से आगे तो दिखना ही बंद हो जाएगा, इससे ज्यादा क्लियर दिख ही नहीं सकता। तो वहां पर फिर हमें जरूरत पड़ती है ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की, हमें जरूरत पड़ती है चीजों को इन्हांस करने की। जैसे गाड़ी में कैसे अटैचमेंट लगाते हैं, मैं चाहता हूं ये कर दे पर वो नहीं कर रही, तो मैं सोचूंगा गाड़ी में अटैचमेंट लगा लेता हूं, है ना, यही होता है, समझ में आया? तो भैया जब भी हम इस तरह से हमें कोई चीज नहीं दिख रही, ठीक, तो मुझे कोई चीज है, काफी छोटी है, मेरे हाथ पे एंगल सबस्टेंड नहीं कर रहा, मेरी आंखों पे उतना प्रॉपर एंगल सबस्टेंड नहीं कर पा रही, तो मुझे फिर यहां तक लेकर के आके देख लिया, अभी भी नहीं दिख रहा। अब मैं क्या करूंगा, ऐसे करके ला करके रख दूंगा। अब मुझे काफी हाथ से क्लियर, काफी ज्यादा क्लियर दिखना शुरू हो गया। जैसे ही मैंने ये चीज को मेरी आंख के ऊपर रखा, this is what, this is an optical instrument. अब ये क्या करा, इसने क्या करा, इसने मेरी आंख के ऊपर आ गया। ध्यान से समझना, जैसे ये मेरी आंख के ऊपर आ गया तो इसने ना, इसने पूरी काया पलट कर दी। जैसे ये मेरी आंख के आगे आ गया, एक लेंस है, जैसे ये, अ, आई है मेरे पास यहाँ पे, और इस आई के आगे ऐसे लिखते हैं भाई, यहाँ पर एक आई है और इस आई के आगे एक लेंस आ गया। तो अब क्या हो गया इस लेंस के आने से, इस लेंस के आने से हमने लेंस को ऐसा लाया है कि भैया ये जो लेंस यहाँ आया, इसने ना यहाँ कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ था, ठीक है, यहाँ कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ था, इस ऑब्जेक्ट की थोड़ी इनलार्ज्ड इमेज, इस ऑब्जेक्ट की थोड़ी इनलार्ज्ड इमेज ऐसे करके इधर कहीं पर बना दी। बेटा समझे? तो मेरी आंखों को क्या दिख रहा है, ये ऑब्जेक्ट दिख रहा है या ये इमेज दिख रही है? तुम खुद बताओ, मैंने चश्मा क्यों उतार के रख दिया? हाँ, मेरी आ-, मेरी जो आ-, आंखें हैं उन्हें क्या दिख रहा है, ये ऑब्जेक्ट दिख रहा है, ये ऑब्जेक्ट दिख रहा है या ये इमेज दिख रही है? तो जब भी उस तरफ से आंखें देखेंगी, जब भी इस तरफ से आंखें देखेंगी उधर कुछ, तो उन्हें ऑब्जेक्ट नहीं दिखेगा, उन्हें इमेज दिखेगी। जैसे मैं चश्मा ऐसे निकाल के देख रहा हूं तो मुझे थोड़ा हल्का सा, जैसे मेरा चश्मा बहुत कम पावर का है तो मुझे हल्का हल्का एकदम धुंधला धुंधला कुछ दिखाई दे रहा है, ठीक है, मतलब बहुत ही रेयर। लेकिन जैसे ही मैंने ये लगाया सब एचडी हो गया। तो क्या दुनिया एचडी थी, है, क्या हुआ? दुनिया तो जैसी थी वैसी ही है। जब मैं ऐसे देख रहा था तो मैं रियल ऑब्जेक्ट देख रहा था, जो ऑब्जेक्ट है मेरी आई को जो दिख रहा है वो रियल है, ठीक है। तो जो ऑब्जेक्ट दिख रहा था एकदम रियल मुझे दिख रहा था, लेकिन जैसे ही मैंने ये लगाया अब मुझे इमेज दिख रही है, क्योंकि जैसे ही मैंने चश्मा लगाया अब ये पूरे दुनिया की इमेज दिख रही है, अब मुझे रियल दुनिया नहीं दिख रही। रियल तो मुझे मेरी आंखों से जो दिख रहा था वो दिख रहा था। जैसे ही मैंने चश्मा लगाया मुझे अब पूरी दुनिया रियल दिखने लगी, ठीक, मतलब मुझे पूरी दुनिया इमेज दिखने की इमेज दिखने लगी, ठीक ठीक। तो ये क्या करता है, ये एक इमेज बनाता है। हर लेंस क्या करता है, एक इमेज बनाता है और वो इमेज मेरी आंखों पे दिखती है। सॉर्टेड, कोई दिक्कत परेशानी समस्या नहीं है, ओके, क्लियर है, क्लीन है, बहुत अच्छे से समझ में आ गया है भाई। तो कोई भी लेंस अगर कुछ है, कोई भी लेंस वगैरह यहाँ पर कुछ है, आई को ये लेंस, मतलब ऐसे बोलें कि ये चीज को इस, इस छोटे से ऑब्जेक्ट से इस पे जाएगा, लेंस पे लाइट जाएगी और ये लेंस क्या करेगा, इसकी एक इमेज बना देगा। अब क्या हो गया, अब क्या हो गया जरा समझो, अब जरा समझना। ये ऑब्जेक्ट पहले पहले की जब बात थी, इधर की जब बात थी, ये ऑब्जेक्ट मैक्सिमम कितने डिस्टेंस तक जा सकता था? तुम खुद देखो, सोचो, समझो और बताओ कि जब पहले की बात थी, नॉर्मल बात नहीं थी, सब कुछ इतना इजी नहीं हुआ करता था, तब ये ऑब्जेक्ट, तब ये ऑब्जेक्ट ऐसे बैठता था, ठीक है, तब ये ऑब्जेक्ट ऐसे बैठा करता था। भाई क्या क्लियर है ये वाली बात है तुम्हें? तब ये ऑब्जेक्ट ऐसे बैठा करता था। अब हमने क्या करा, अब हमने क्या करा, यहाँ लेंस लगा दिया। अब हमने क्या करा, यहाँ पर लेंस लगा दिया। ध्यान से समझिएगा भाई, अब हमने क्या करा, यहाँ पर एक लेंस लगा दिया, ठीक। अब मैं इसको मिटा दे रहा हूँ सारी सारी चीजों को। अब तुम देखो मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, एक लेंस लगा दिया, यहाँ पे ये लेंस लग गया। जैसे ही लेंस लग गया, जैसे ही लेंस लग गया तो ये एच जगह पे जो बैठा हुआ ऑब्जेक्ट था, एच जगह पे बैठा हुआ जो ऑब्जेक्ट था, अब ये इस, ये नहीं दिख रहा मुझे, अब इसकी इमेज दिख रही है। तो भले ये यहाँ बैठा है, इसकी इमेज मुझे यहाँ दिख रही है। तो देखो जब भी कोई ऑब्जेक्ट ऐसे यहाँ पर बैठा हुआ है इधर, मेरे को उसकी इमेज यहाँ दिख रही है, इस ऑब्जेक्ट की इमेज मुझे यहाँ दिख रही है। क्या ये बात बहुत अच्छे से तुम्हें क्लियर है? इस ऑब्जेक्ट की इमेज मुझे यहाँ पर दिख रही है। तो क्या मुझे, जैसे जब ये यहाँ बैठा था तो मुझे यही दिख रहा था, आंख को यही दिख रहा था, पर लेंस लगाने के बाद जैसे ही मैंने यहाँ पर ऐसे लेंस लगाया, क्या मुझे अभी ये ऑब्जेक्ट दिख रहा है? नहीं, मुझे तो भाई ये ऑब्जेक्ट दिख रहा है, ये चीज मुझे दिख रही है। ठीक, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब मैंने क्या करा, इसको और आगे लाना शुरू करा, इसे मैंने और आगे लाना शुरू करा। तो मैंने जब इसे यहाँ लगाना शुरू करा तो ये, ये ऑब्जेक्ट, छोटा वाला जो हाइट का ऑब्जेक्ट था, ये ऑब्जेक्ट अभी इधर कहीं आ गया, ठीक है। तो देखो ये, ये object least distance of distinctive vision के आगे चला गया है। पहले ये ऑब्जेक्ट यहाँ था तो यहीं तक जा पा रहा था, इसके आगे जा रहा था तो दिख नहीं रहा था, पर अब ये ऑब्जेक्ट इसके आगे चला गया। चीकू भैया इसके आगे कैसे चला गया? चीकू भैया ये ऑब्जेक्ट, चीकू भैया इसके आगे कैसे चला गया ये ऑब्जेक्ट? क्योंकि इसके आगे कैसे चला गया ऑब्जेक्ट, इसके आगे कैसे चला गया ऑब्जेक्ट? क्योंकि ये जो ऑब्जेक्ट है ये दिख ही नहीं रहा मुझे, मुझे तो इसकी बनी हुई इमेज दिख रही है ना, मुझे तो इस ऑब्जेक्ट की बनी हुई इमेज दिख रही है, इस ऑब्जेक्ट की बनी हुई इमेज इधर कहीं बन रही होगी। बेटा समझ गए, इस ऑब्जेक्ट की बनी हुई इमेज इधर कहीं बन रही होगी, मुझे ये दिख रही है, ये ऑब्जेक्ट मुझे नहीं दिख रहा, मेरी आंखों को ये ऑब्जेक्ट नहीं दिख रहा, तो ये और आगे जा सकता है, ये और आगे जा सकता है, मुझे कौन दिख रहा है, ये इमेज दिख रही है। सॉर्टेड। तो अगर सपोज ये ऑब्जेक्ट किसी पोजीशन एक्स पर है, सपोज करो ये एच हाइट का ऑब्जेक्ट किसी पोजीशन एक्स पर है, तो अभी ऑब्जेक्ट कितना एंगल सबस्टेंड कर रहा है, अभी अभी ऑब्जेक्ट कितना एंगल सबस्टेंड कर रहा है, ध्यान से देखो, यहां पर टेन अल्फा था, यहां पर जो टेन अल्फा था, ठीक है, यहां पर जो टेन अल्फा था वो कितना था बताओ जरा, ये जो टेन अल्फा था ये कितना था, ये जो टेन अल्फा यहां पर था ये कितना था, एच बाई डी, और यहां पर ये जो होगा ये टेन बीटा होगा, ठीक। तो टेन बीटा कितना होगा, tan beta is going to be equals to h upon x.
ये है h बाई डी, ये होगा h upon x। Tan beta is going to be equals to h by x। Are you guys understanding it? बहुत अच्छे से क्लियर है, क्लीन है, सॉर्टेड है। H बाय एक्स होगा, h बाई डी था, ठीक। चीकू भैया ये x कितना होगा? चीकू भैया x के बारे में तो मुझे पता ही नहीं है। X क्या है? X वो डिस्टेंस है जिसपे ये ऑब्जेक्ट है, x वो डिस्टेंस है जिसपे ये ऑब्जेक्ट है, सॉर्टेड है। H वो डिस्टेंस है जिसपे ये ऑब्जेक्ट है। अच्छा, तो ये ऑब्जेक्ट मैक्सिमम इधर कितने तक जा सकता है? ऑब्जेक्ट मैक्सिमम इधर कितने तक जा सकता है? तो ऑब्जेक्ट का जो x होगा वो मैक्सिमम होगा फोकस के जितना। ऑब्जेक्ट का जो मैक्सिमम होगा वो होगा मैक्सिमम फोकस के जितना। तो x की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है? फोकस के जितनी। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। मैक्सिमम वैल्यू तो फोकस तक जा सकता है, ठीक, फोकस के बाहर नहीं जाएगा। पर अगर इसकी मिनिमम वैल्यू की बात कर ली, ये ऑब्जेक्ट जो है इधर, इधर तो मैक्सिमम फोकस तक जा सकता है, उधर तक तो वो भी चला जा रहा था, दूर तक चला जा रहा था, लेकिन बात दूर तक जाने की नहीं, बात पास तक जाने की है। कौन कितना पास तक? ये हमारी आंख के सिर्फ डी डिस्टेंस पास तक आ सकता था। अब हमने क्योंकि यहाँ ये लेंस लगा दिया है तो ये और पास तक आ सकता है, पर और कितना पास तक आ जाएगा? लेंस लगा लिया है तो भी और कितना पास आ सकता है? क्योंकि देखो यहाँ पे मुझे पता है यहाँ बहुत अच्छा फोकस दिख रहा है, लेकिन इस पे आगे आते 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 अब नहीं दिख रहा। ठीक है, तो जब यहाँ था तो यहाँ था तो बहुत ही अच्छा था, आंख से देख रहा हूं तो नहीं अच्छा दिख रहा, पर इससे तो बहुत ही अच्छा दिख रहा है। ठीक है, तो आगे ये मैक्सिमम कितना, मतलब x की मिनिमम वैल्यू कितनी हो सकती है? ठीक, तो ध्यान से समझते हैं, ये चीज को जरा समझो। X की मिनिमम वैल्यू कितनी हो सकती है? तो x की मिनिमम वैल्यू कब होगी? ये पास आता जा रहा है, पास आता जा रहा है, पास आता जा रहा है, मुझे तो ये दिख ही नहीं रहा ना। जरा समझो, क्या मुझे ये चीज दिख रही है? ये लेंस, ये जो ऑब्जेक्ट है, ये मेरे पास आता जा रहा है, आता जा रहा है, आता जा रहा है, मुझे ऑब्जेक्ट दिख नहीं रहा, मुझे तो कौन दिख रहा है? इमेज दिख रही है। तो ऑब्जेक्ट पास आ रहा है, इमेज भी पा, <clears throat> पास आ रही है, ऑब्जेक्ट पास आ रहा है, इमेज भी पास आ रही है, ऑब्जेक्ट पास आ रहा है, इमेज भी पास आ रही है, ऑब्जेक्ट पास आ रहा है, इमेज भी पास आ रही है। एक पॉइंट ऐसा आएगा जब इमेज डी डिस्टेंस पे आ जाएगी, least distance of distinctive vision पे आ जाएगी। तो एक पॉइंट ऐसा आएगा जिस पर इमेज जो उधर से आ रही है, समझ रहे हो क्या, समझ रहे हो क्या? मैं यहां खड़ा हो जाता हूं इस तरह से, ऐसे खड़ा हो जाऊं भाई, तो यहां देखो ये मेरी आंख है, मैं यहां खड़ा हुआ हूं, ओके, ये यहां मेरे सामने लेंस लगा हुआ है, ये ये लेंस है, और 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 ये least distance of distinctive vision है। पर मुझे क्या दिख रही है? मुझे ये इमेज दिख रही है। अब यहां पर ये जो ऑब्जेक्ट है मेरी तरफ आ रहा है, तो ये इमेज भी मेरी तरफ आ रही है, मेरी तरफ आ रही है, मेरी तरफ आ रही है, मेरी तरफ आ रही है। अब एक पॉइंट ऐसा आया जिसमें इमेज कहां पर आ गई? Least distance of distinctive vision पे। अब जैसे ही ऑब्जेक्ट इधर थोड़ा और आगे बढ़ा, ये जो इमेज यहां उसकी बन रही है ये थोड़ा और मेरी तरफ आ गई।
जैसे ही इसकी इमेज मेरी तरफ थोड़ा और आई, ये वैल्यू डी से कम हो गई। अब मुझे वो जो इमेज है वो धुंधली दिख रही है, क्योंकि आंख तो देख सकती है सिर्फ डी तक, आंख तो देख सकती है सिर्फ डी तक। क्या बात क्लियर है? आंख तो देख सकती है सिर्फ डी तक। सॉर्टेड, यहां तक क्लियर था, इसके आगे धुंधला हो गया। तो जब मैंने लेंस लगा दिया तो ये ऑब्जेक्ट तो यहीं, इसकी इमेज उधर पीछे बन गई। कोई भी ऑब्जेक्ट यहीं रह गया, उसकी इमेज पीछे बन गई, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। ऑब्जेक्ट और आगे आ रहा है, और आगे आ रहा है, मुझे दिख रहा है, मुझे दिख रहा है, मुझे दिख रहा है। क्यों दिख रहा है? क्योंकि इसकी जो इमेज बन रही है वो मुझे दिख रही है, दिख रही है, दिख रही है, दिख रही है, इमेज दिख रही है, इमेज दिख रही है, इमेज दिख रही है, इमेज दिख रही है। पर ये जगह पर जैसे इमेज आई, ये ऑब्जेक्ट आगे है, इमेज ये जगह पर जैसे आई, अब least distance of distinctive vision पे आ गई है। अब ऑब्जेक्ट थोड़ा और आगे जाएगा तो इमेज थोड़ा और आगे आएगी, अब इमेज दिखना बंद हो जाएगी। तो जो भी चीज मेरी आंख देख सकती है वो least distance of distinctive vision तक ही देख सकती है। तुम कोई भी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट लगा लो, अगर मेरी आंख को least distance of distinctive vision पर के उस पार इमेज बन रही है तो ही दिखेगी। मतलब इसके यहां पर या इसके इस पार इमेज होनी चाहिए, ऑब्जेक्ट भले आगे चला जाए। तो हमने यही तो देखा, ऑब्जेक्ट यहां आगे चला गया, ठीक है, यहां इस जगह पर ऑब्जेक्ट आगे चला गया। अब ऑब्जेक्ट के आगे जाने की वजह से जो हमारा टेन बीटा बना, हमने बात करना शुरू करी, हमने सोचना शुरू करा कि ये टेन बीटा क्या होगा। तो हमने देखा भैया, हमने देखा कि tan beta is equals to h by x upon tan alpha is equals to, ध्यान से देखना, tan beta is equals to h by x is equals to tan upon tan alpha is equals to, अब ये टेन अल्फा किसके बराबर आ जाएगा भैया, जल्दी बता दो, टेन अल्फा किसके बराबर होगा? टेन अल्फा होगा एच बाय डी के बराबर। टेन अल्फा बराबर होगा h by D, h h, तो यहां पर आ गया beta upon alpha is equals to capital D upon x. बड़ा समझ गए, beta upon alpha is equals to capital D upon x. ये हमारा आ गया मैग्नीफाइंग Power. चीकू भैया इसका क्या मतलब हुआ कि पहले ये इतना एंगल सबस्टेंड कर रहा था आंख पे, अब ये इतना ज्यादा एंगल, क्योंकि ये और पास आ गया ना, पहले ये अल्फा कर रहा था जब यह डी डिस्टेंस पे था, अब ये थोड़ा पास आ गया, पास आ गया है तो ये एंगल बीटा सबस्टेंड कर रहा है जो कि इससे तो ज्यादा है, क्योंकि पहले ये कम था अब ज्यादा हो गया ना एंगल, ऐसे देखना पड़ेगा आंख को, तो ये बीटा जो एंगल है ज्यादा है, तो beta upon alpha capital D upon x के बराबर आ गया। ये है मैग्नीफाइंग Power किसकी, सिंपल Microscope की। अब व्हाट इज Microscope, ये तो आपको पता ही है, सब कुछ पता चल गया है यहाँ पर। अब भैया सिंपल Microscope की जो मैग्नीफाइंग Power थी, अभी जो हमने जिसका फॉर्मूला डिराइव करा, ये आ गई मैग्नीफाइंग Power जो थी वो आ गई, ध्यान से देखना भैया, जो मैग्नीफाइंग Power थी आ गई डी अपॉन एक्स, ठीक है। अब भाई एक्स क्या है, याद करो मैंने अभी जस्ट बताया था एक्स क्या है, position of, position of object when image is, position of object when image is somewhere around, ठीक है। तो x is position of object, x is position of object, ठीक। तो x कहां से कहां तक हो सकता है भैया, x, x is position of object, x की वैल्यू निकालो भैया, पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट u निकालना है, तो हम लिखते हैं one by v minus one by u is equals to one by f. तो क्या हम इस u के लिए one by u is equals to one by v minus one by f लिख सकते हैं? वन बाई यू के लिए one by f, one by v minus one by f, क्या ऐसा लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो वन बाई यू ही तो वन बाई एक्स है, सॉर्टेड। अब ये वाला जो वन बाई एक्स है इसको यहां डाल दिया, तो d upon x is equals to, ध्यान से देखो भैया, d अपॉन एक्स आ गया, d अपॉन एक्स आ गया, d upon x is equals to, तो हम लिख देंगे d upon one by v minus one by f, ठीक है, one by v minus one by f. Okay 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 okay. अब, अब देखना, दो चीज समझना, इस x की अलग-अलग चीजें हो सकती हैं, ठीक, इस x की अलग-अलग वैल्यूज हो सकती है, इस x की अलग-अलग वैल्यूज हो सकती है। एक वैल्यू, एक वैल्यू x की क्या होगी हम समझते हैं, एक वैल्यू x की वो होगी, ठीक है। तो जब हम मैग्नीफाइंग Power पता करना चाह रहे हैं तो जो d बाई एक्स है, अब x की हमें मैक्सिमम वैल्यू पता करनी है कि मैक्सिमम कितनी हो सकती है, तो वो हो सकती है फोकस पर। एक ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट की मैक्सिमम वैल्यू, मैक्सिमम वैल्यू वो कितना दूर जा सकता है फोकस तक, तो मैक्सिमम वैल्यू इसकी फोकस है, ठीक है। अब अगर यही इसकी मैक्सिमम वैल्यू है तो magnifying power minimum, magnifying power जब x की वैल्यू मैक्सिमम डालेंगे तो मिनिमम मैग्नीफाइंग Power कितनी आ जाएगी, d अपॉन एफ, सॉर्टेड। ये मिनिमम मैग्नीफाइंग Power है। अगर मैं यहीं पर, यहीं सेम जगह पर अगर मैं मैग्नीफाइंग Power पता करने की कोशिश करूं, ध्यान से देखिएगा, सेम जगह पर अगर मैं मैग्नीफाइंग Power पता करने की कोशिश करूं तो ये होगा d upon x minimum, minimum value, x की मिनिमम वैल्यू मतलब जब x आंख के बहुत पास आ गया, मुझे x तो दिख ही नहीं रहा, लेंस लगा रखा है मैंने, x बहुत दूर है तो बहुत दूर मैक्सिमम कितना जा सकता है फोकस तक, और अगर ये पास आ रहा है, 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 मस्त इमेज दिख रही है, मस्त, मिनिमम यहाँ पे आ गया, बहुत ही मस्त दिख रही है। अब ये पास आ रहा है, पास आ रहा है, पास आ रहा है, तो मैक्सिमम तो नहीं है, मिनिमम कितना डिस्टेंस है, अब बिल्कुल पास आ गया, मिनिमम कितने डिस्टेंस पास तक आ सकता है कि क्लियर इमेज दिखे। तो जब x मिनिमम कब होगा, x मिनिमम तब होगा, x मिनिमम जब होगा एक्स मिनिमम जब होगा तब, ध्यान से देखो भाई, एक्स मिनिमम जब होगा तब, <laughs> एक्स मिनिमम जब होगा तब, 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 तब क्या होगा, तब इसका वी डी पर होगा, ठीक है। एक्स मिनिमम हमें एक्स पास आता जा रहा, आता जा रहा, आता जा रहा, तो एक्स मिनिमम तब दिखेगा जब हमारा डी, हमारा, हमारा जो इमेज है वो least distance of distinctive vision पे आ गया। ये ऑब्जेक्ट है हमारी आंखों के पास आता जा रहा है, इमेज भी पास आता जा रही है, ऑब्जेक्ट बहुत पास आ गया, इमेज भी बहुत पास आ गई, पर ऑब्जेक्ट एक ऐसे डिस्टेंस पे आ गया कि अब ऑब्जेक्ट थोड़ा भी और पास आएगा तो इमेज ब्लर हो जाएगी, मतलब image least distance of distinctive vision के पास आ जाएगी। मतलब एक्स जब होगा तब v will be equals to d होगा। तो हमको x का फॉर्मूला पता है, वन बाय एक्स वॉज, अभी अपन ने पिछले पेज पे निकाला था, वन बाय एक्स वॉज, जल्दी बताओ, one upon v minus one upon f. तो हम लिखेंगे इसे one upon d minus one upon f. Are you guys understanding this भाई? बहुत अच्छे से क्लियर है। अब देखो जरा मैग्नीफाइंग Power का जो फॉर्मूला होगा, तो इस केस में हम निकालेंगे मैग्नीफाइंग Power मैक्सिमम। बड़ा समझ रहे हो कैसी मैग्नीफाइंग Power है, मैक्सिमम मैग्नीफाइंग Power की मैक्सिमम कितना मैग्नीफाई कर सकता है जब ऑब्जेक्ट एकदम पास आ गया आंख के और image least distance of distinctive vision पे आ गई है, <clears throat> क्योंकि हमें ऑब्जेक्ट तो दिख नहीं रहा। अब देखो d upon d upon one, d into one by x, तो वन बाय एक्स को लिख दिया d into one by v, sorry one by d minus d into one by d minus one upon f. Yup everyone super duper clear. अच्छा ये माइनस नहीं आएगा, यहाँ प्लस आएगा, ओके माइनस नहीं आएगा, यहाँ प्लस आएगा। अब यहाँ पे देखो डी वन बाय एफ, जैसे ही डी को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे ये आ जाएगा d upon d plus d upon f, one one आ गया ये, तो आ जाएगा one plus d upon f. भाई समझ में आया? तो दो तरह की मैग्नीफाइंग Power है जो हमें समझ में आई Microscope के अंदर। एक Microscope क्या करता है, जो चीजों को जूम करके दिखाता है। तो इसकी मैग्नीफाइंग Power कितने तरह की होती है, एक होती है d by f, this is minimum when object कहां पर है, फोकस पे, ऑब्जेक्ट बहुत दूर बैठा है, फोकस पे बैठा है, इमेज कहां बन रही है, इंफिनिटी पे बन रही है, कहीं भी ऐसे। अब दूसरे तरह की मैग्नीफाइंग Power होगी मैक्सिमम। मैक्सिमम मैग्नीफाइंग Power क्या होगी, वो होगी one plus d by f. Cool. अब इसी चीज में जो ऑब्जेक्ट होगा वो कहां होगा, वो होगा ऐसी जगह पर, ऑब्जेक्ट होगा कहीं ऐसी जगह पर one upon u is equals to one upon x या फिर one upon d plus one upon f, ये इस जगह पर, ठीक है। या फिर मैं इसे ऐसा लिख दूं, या फिर इसी चीज को मैं थोड़ा अच्छे से सुधार के लिख दूं, तो मैं लिख दूं जब ऑब्जेक्ट में इमेज होगी least distance of distinctive vision पर।
ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे फोकस पे है और इमेज जब least distance of distinctive vision पे आ जाएगी तब ऑब्जेक्ट की मिनिमम वैल्यू आ जाएगी। यही दो बात है। सिंपल Microscope आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा। यही सारी बातें यहाँ पर लिख लिख के बार बार बताइए, ठीक है, वही सारी की सारी सेम बातें। अब simple microscope has a convex lens of focal length 10। The magnifying power of, uh, this at normal adjustment will be, तो नॉर्मल एडजस्टमेंट पर इसकी मैग्नीफाइंग Power कितनी होगी, ठीक है। नॉर्मल एडजस्टमेंट क्या हो गया, नॉर्मल एडजस्टमेंट क्या हो गया, जिसमें हमें मतलब ऑब्जेक्ट को फोकस पे रखना है, बहुत पास नहीं ले जा रहे, ऑब्जेक्ट को बस कहाँ पे रखना है, फोकस पे। तो नॉर्मल एडजस्टमेंट देखो भैया, नॉर्मल एडजस्टमेंट के लिए हमने दो फॉर्म, मतलब हमने ले देके दो ही फॉर्मूले तो पढ़े मैग्नीफाइंग Power के। एक फॉर्मूला है डी बाय एफ, एक फॉर्मूला है डी बाय एफ, तो डी हमने डाला कितना 25, एफ हमने डाला कितना 10, ये आ गया 2.5, सॉर्टेड है, ओके क्लियर है। This is this everyone. Magnifying power of a simple microscope क्या होगा इसके साथ, जल्दी बताओ, चारों ऑप्शन पढ़ लें जल्दी से। इट विल बी भाई सिंपल सी बात, increase with the decrease in focal length. Magnifying power is equals to D by F, magnifying power is equals to 1 plus D by F. तो जैसे जैसे एफ बढ़ेगा वैसे वैसे मैग्नीफाइंग Power घटेगा। कूल है। अब बात करते हैं कंपाउंड Microscope की। तो चीकू भैया कंपाउंड Microscope में क्या होता है, तुमको पहला वाला अगर समझ में आ गया होगा तो अब तुम्हें बाकी भी समझ में आ जाएगा। कंपाउंड Microscope का क्या होता है कि भैया अब ना मेरे फोन में 15x जूम है, तो मैं क्या करूंगा, मैंने कोई ऑब्जेक्ट को ऐसे करा, ठीक, मैंने कोई ऑब्जेक्ट के सामने ऐसे करा और मेरे को जूम होके दिखा, मैंने यहां पर उस चीज को और जूम कर लिया, समझ गए। तो इसने कोई ऑब्जेक्ट को जूम करा और मैंने इस चीज को और जूम करके देख लिया, मैं इस ऑब्जेक्ट ने तुम्हें जूम करा, मैंने तुम्हें ही और जूम करके देख लिया, ठीक है, तुम्हारे अंदर के एक्वामैन दिख गया मुझे, सॉरी एक्वामैन नहीं एंटमैन, ठीक। तो यहां पर देखो कि जैसे ही ये ऑब्जेक्ट ऐसा है, मैंने तुम्हारी तरफ इस ऑब्जेक्ट को ऐसे रखा, इसमें मेरे को ऑब्जेक्ट बहुत अच्छे से दिखा कि अच्छा वाह क्या तो क्लियर ऑब्जेक्ट है। अब मैंने इसको और जूम करके यहाँ पर देखा, तो पहले वाले ने इसकी एक इमेज बनाई थोड़ी मैग्नीफाइड और दूसरे वाले ने और मैग्नीफाई कर दिया। दिस इज कंपाउंड Microscope, ठीक है। कंपाउंड Microscope की एक ने तो मैग्नीफाई कर दिया, दूसरे ने और मैग्नीफाई कर दिया। क्लियर? क्या मैंने अभी जस्ट आपको कंपाउंड Microscope बना के बताया? यस, एकदम सही। तो यहां पर जो फॉर्मूला होगा, यहां पर भी क्या होगा, मैग्नीफाइंग Power होगी। मैग्नीफाइंग Power पहले कितनी थी, D by F, D by F plus one, ठीक है, sorted. Magnifying power d by f, magnifying power d by f plus one. क्या आपको ये बात बहुत अच्छे से क्लियर हो गई है? बहुत ही ज्यादा अच्छे से क्लियर हो गई है। अब मुझे एक बात बताओ कि भैया डी बाय एफ को मल्टीप्लाई करेगा, मल्टीप्लाई करेगा, डी बाय एफ को मल्टीप्लाई करेगा कौन? क्योंकि इस बार कंपाउंड Microscope है, तो इसको एक एक्स्ट्रा जूम मिला हुआ है। वो एक्स्ट्रा जूम किसने दिया है? वो एक्स्ट्रा जूम दिया है V naught upon U naught ने। इसको एक्स्ट्रा जूम दिया है V naught upon U naught ने। V naught upon U naught, V naught upon U naught. Yes और नो? पहला दूसरा, पहला दूसरा। Are you guys understanding this? तो ये V naught upon U naught क्यों आ गया? क्योंकि यहाँ पे समझो, ये बड़ा ग्लास था, ये वही है जो पहले कर रहा था, उसको जूम करके देख रहा था। ये दूसरे वाले ने क्या करा, इस इमेज को ऑलरेडी जूम करके यहाँ बना दिया। यहाँ मैं दिखाता हूँ, इसने क्या करा, इस इमेज को यहाँ पे जूम करके बनाया, इस इमेज को यहाँ पर जूम करके बनाया। अब ये इमेज को इसने वापस जूम कर लिया, इसने इसको इमेज को जूम करा, इसने इस इमेज को वापस जूम कर लिया। ठीक, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो मैग्नीफाइंग Power का जो फॉर्मूला है वो V naught upon U naught आता है। तो हमने ये हमारा जो फॉर्मूला नॉर्मल था इसी के सामने V naught upon U naught चिपका दिया। तो हमारा फॉर्मूला क्या हो गया, V naught upon U naught one plus D by F, और दूसरा फॉर्मूला हो गया V naught upon U naught D by F. Sorted है, <coughs> सॉर्टेड है भैया। तो final image produced by compound Microscope कैसी है वो इमेज? फाइनल इमेज जो यहाँ पर प्रोड्यूस की जा रही है कंपाउंड Microscope के द्वारा, ऑब्वियसली वो वर्चुअल इमेज है, ठीक है, नकली इमेज है भाई, नकली इमेज ऑब्वियसली वर्चुअल इमेज है। क्यों चीकू भैया वर्चुअल इमेज क्यों है? क्योंकि भाई असली अगर तुम कोई कीटाणु को देख रहे हो तो असली थोड़ी कीटाणु की इमेज बन रही है, वो तो वर्चुअल इमेज बन रही है, तुम्हारे सामने बन रही है, ठीक है। तुम उसे ऐसे प्रिंट स्क्रीन पे थोड़ी बना सकते हो, नहीं बना सकते, it is a virtual image. तो हमने देखो इतना सब कर लिया है, Microscope वाला पार्ट कवर कर लिया है। अब हम जाते हैं टेलीस्कोप वाले पार्ट पे कि क्या होता है भाई ये टेलीस्कोप। तो अब देखो टेलीस्कोप के लिए सबसे पहली बात तो टेलीस्कोप के लिए छोटा मोटा ऑब्जेक्ट नहीं ढूंढ रहे, ऐसा ऑब्जेक्ट नहीं ढूंढ रहे जो आसपास हो जाए, वो तो वो, वो वाला ऑब्जेक्ट है। अब वो ऑब्जेक्ट के ऊपर से कोई रे आ रही है, ठीक, जैसे कोई भी ऑब्जेक्ट के ऊपर ऐसे रे आ रही है, ये रे, तो ये तुम्हारे ऊपर यहाँ आई और यहाँ पर आकर के इसने कितना एंगल सबस्टेंड करा, ये रे आ गई यहाँ तक, और इस रे ने आके कुछ एंगल अल्फा सबस्टेंड करा तुम्हारी आंखों पे। ये रे ऊपर से आई है, इसने कुछ एंगल अल्फा सबस्टेंड करा है तुम्हारी आंखों पे, कोई दिक्कत परेशानी समस्या तो नहीं है, ठीक है। देखना अब ये अल्फा, ये रे जब यहाँ पर आई तो इसकी वजह से यहाँ फोकल लेंथ पर एक ऑब्जेक्ट पैदा हुआ, दिस इज एच और ये है F naught, O is objective piece.
बेटा ये बात समझ में आ गई, इधर से आया इधर से, तो इस जगह पर कितनी पावर सबस्टेंड हो रही है, मैं बोल रहा हूँ tan alpha is equals to H upon F naught. याद है वहां पे एच बाय कैपिटल डी था, एच, तो यहाँ पे एच अपॉन एफ नॉट है, बस कोई दिक्कत नहीं है, एच अपॉन एफ नॉट है। अब क्या करेंगे, अब कुछ नहीं, इसके आगे हम क्या लगाएंगे, सिंपल Microscope लगा देंगे। जो ये लगा हुआ था इसके आगे same to same simple microscope लगा देंगे, जो इसकी इमेज को क्या करेगा, जूम करके इधर बना देगा। तो हमने यहां से चांद की छोटी इमेज या कोई भी एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल या फिर टेरेस्ट्रियल ऑब्जेक्ट है उसकी यहां से यहां तक एक इमेज बनाई। अब वो इमेज जो बनी उसको हम इस सिंपल Microscope से जूम करके देख रहे हैं, पहले वाले जैसा ही बिल्कुल सेम टू सेम वैसा कि वैसे ही। अब इसे हम जूम करके इस तरफ देख रहे हैं, ठीक। अब जब जूम करके देख रहे हैं तो ये यहां पर से कुछ एक्स डिस्टेंस पे हमने रख लिया इस ऑब्जेक्ट को, ठीक। तो अब क्या होगा, अब अपन इसकी मैग्नीफाइंग पावर निकालेंगे। तो मैग्नीफाइंग पावर में दो चीजें आएंगी, बीटा अपॉन अल्फा। बीटा आ जाएगा, ध्यान से देखना, बीटा आ जाएगा एच अपॉन एक्स, अल्फा आ जाएगा एच अपॉन एफ नॉट। पहले एच अपॉन डी आता था, जब क्या होता था, जब क्या होता था, Microscope आता था। अब ये टेलीस्कोप है तो यहाँ एच अपॉन एफ नॉट आ रहा है, एच से एच कट गया, ये आ गया एफ नॉट अपॉन एक्स, ठीक। तो ये ओ है और ये ई है। Eye piece, E is eye piece, eye piece वही है जो हम आंख के ऊपर रख रहे हैं, ये वाला, ठीक है, ई इज आई पीस। तो हमारे पास जो फॉर्मूला बन के आया, हमारे पास जो फॉर्मूला बन के आया वो फॉर्मूला कितना बन गया भाई, हमारे पास जो एकदम सिंपल सरल सा फॉर्मूला बन के आया वो फॉर्मूला बन के आया कि आपकी मैग्नीफाइंग पावर का फॉर्मूला है एफ नॉट अपॉन एक्स। अब एक्स की फिर से दो वैल्यू हो सकती है, एक्स की एक तो मैक्सिमम वैल्यू हो सकती है और एक एक्स की मिनिमम वैल्यू हो सकती है। मिनिमम वैल्यू वो होगी, मिनिमम वैल्यू वो होगी, मिनिमम वैल्यू वो होगी जब v is equals to d हो जाएगा। सॉर्टेड है भाई, सेम टू सेम चीज है। चलो यहां पर x की मैक्सिमम वैल्यू कब होगी, जब x is equals to F E हो जाएगा, focal length of eye piece. Eye piece क्यों लिख रहे हो, क्योंकि ये वाला इसकी फोकल लेंथ की बात कर रहे हैं, ई के बराबर हो जाएगा। हाँ भाई सॉर्टेड है, फोकल लेंथ ऑफ ई के बराबर हो जाएगा। अब यहां पे हम लिखेंगे x maximum, x will be equals to F E. तो हम यहां पर मैग्नीफाइंग पावर, ठीक है, x मैक्सिमम होगा, मैग्नीफाइंग पावर मिनिमम होगी, normal adjustment, magnifying power minimum होगी। इस केस में हम लिखेंगे magnifying power is equals to F naught upon F E. क्या बहुत अच्छे से क्लियर है, F naught upon F E. अब इसके बाद, इसके बाद हमारे पास x के लिए x, v को d के बराबर पुट करेंगे। ध्यान से देखना भाई, v को किस चीज के बराबर पुट करेंगे, d के बराबर। X Maximum is equals to V is equals to D. X maximum is equals to V is equals to D. Everyone is super duper clear, clean, sorted यहाँ तक। इतनी बात तो आई गेस आपको समझ में आ गई होगी। अब x जब d के बराबर, v जब d के बराबर है तो x कितना होगा? हम लिखेंगे 1 by x is equals to 1 by d, sorry 1 by, uh, 1 by x is equals to 1 by d plus 1 by f. Sorted है, 1 by x is equals to 1 by d plus 1 by f, हाँ या ना? अब यही चीज को मैं वहां डाल दूंगा तो यह हो जाएगा, अच्छा ये f कौन सा आएगा, एफ ई, ठीक है। जैसे ही मैंने इस चीज को वहां डाला ये आ गया एफ नॉट अपॉन एक्स की जगह F naught upon 1 by D plus 1 by F E, that is F naught upon D plus F naught upon F E. Yup, क्या ये बात समझ में आ गई? This is the magnifying power, हाँ या ना? ओके ओके, तो ये कैसी मैग्नीफाइंग Power है भाई? मिनिमम। ये कैसी मैग्नीफाइंग Power है भाई? मैक्सिमम। क्लियर है, क्लीन है, सॉर्टेड है, ठीक। यही है वो टेलीस्कोप जो हमारा हर बार काम आता है, यही वो मैग्नीफाइंग Power है। एक और चीज, F naught plus F E को तुम ट्यूब लेंथ के बराबर लिखते हो, तो अगर इसी सेम सवाल में मैं प्लस वन कर दूं, ठीक है, या फिर ऐसे लिख दूं, ये वाले सवाल में same to same, same to same F naught plus F E के टर्म में कुछ भी लिख दूं, मेरे को लेंथ इंक्लूड करना है, ठीक है, तो मैं लेंथ को भी किसी ना किसी तरह से इंक्लूड कर सकता हूं इसी सवाल में। मतलब इसका लेंथ वाला फॉर्मूला भी बनता है, अपन वो फॉर्मूला भी देखेंगे। यहाँ पर देखो, to see the star we use which, अरे यार कैसा सवाल पूछा है यार, टेलीस्कोप ऑब्वियसली, ठीक। एक और तरह का टेलीस्कोप होता है, इसका तुम्हें सिर्फ अंदाजा होना है कि चांद को ऐसे करके बॉटल वॉटल से लोग ऐसे देखने की कोशिश करते हैं, तो वो क्या करते हैं, ये मिरर से बना हुआ टेलीस्कोप होता है, <clears throat> क्योंकि लेंस महंगे पड़ जाते हैं, मिरर आसान होते हैं। तो यहाँ पर से लेंस आता है, यहाँ पर से रेज आती है, ये रेज आके टकराती हैं, टकरा के इस पे आती हैं, रिफ्लेक्ट होती हैं और इधर आ जाती है, यहाँ पर से दिखता है फिर, ओ अच्छा ऐसा दिख रहा है, बड़ा समझे। तो ये आया, इसकी इस तरफ एक इमेज बनी, ये वर्चुअल इमेज बनी, और ये वर्चुअल इमेज यहाँ पर दिखी। क्या प्राणियों क्लियर है? क्या प्राणियों क्लियर है? सब कुछ सॉर्टेड है? तो बस यहीं तक था जो था। इसी के साथ आपका Ray Optics का ये जो लेक्चर है ये समाप्त होता है। मैंने सारी की सारी चीजें कवर कर दी हैं, जितने भी एनसीईआरटी के टॉपिक हैं वो कवर कर दिए, ठीक है। डेरिवेशन बचे हैं तो वो अब हम कवर करेंगे जब आपका एग्जाम आएगा डेरिवेशन की सीरीज में। चले, तब तक के लिए this is me Chiku भैया signing off, bye bye, good night, tata.